हलो बच्चों, तो मेरा नाम निशान्त है और आज हम डिस्कस करने वाले हैं हमारा जो मेजर 3 हुआ है हमारी एक online DTS test series चल रही थी, उसमें मेजर 3 हम डिस्कस करेंगे पेपर में complete slivers को cover किया गया है, ठीक है, 11th का और 12th का जेस तरह से J-Man का पेपर आता है कुछ उसी तरह से इसका पूरा pattern रखा गया है, ठीक है, तो डिस्कसने स्टार्ट करते हैं, तो पेपर में ना बता दूँ, दो section है हमारे पास, बिल्कुल J-Man pattern पे जैसे आता है 20 questions single choice है, और last 5 questions जो है हमारे पास, वो integer type question है, ठीक है, तो डिस्कसने स्टार्ट करते है, question number 1 में क्या बोला है, if A and B are non-zero vectors, then which of the following may be null vector, कि A और B जो है, दोनों ही हमारे पास non-zero है, मतलब दोनों का ही magnitude जो है, वो zero नहीं है, कि अबल इतनी information है हमारे पास, कि A और B जो है, वो दोनों non-zero vector है, दोनों का ही magnitude जो है, वो zero के equal नहीं है, clear है क्या, इसके अलबा कुछ भी हो सकता है, हो सकता है, दोनों का same हो, या different हो, A का ज़्यादा, B का कम, या B का ज़्यादा, A का कम, कुछ भी हो सकता है, इनके बीच का angle कुछ भी हो सकता है, direction कुछ भी हो सकती है, इनकी, कुछ नहीं पता हमें, बस इतना information given है, कि दोनों के दोनों क्या हैं हमारे पास non zero हैं तो बोलाए कि null vector achieve करने के लिए इनमें से कौन सा relation जो है वो possible है देखते हैं फिर तो first में क्या बोलाए कि a plus b null हो सकता है क्या तो भई हमें a plus b null vector चाहिए तो यहां से a की value किया जाएगी minus b मतलब अगर a और b just opposite vectors हुए तब इन दोनों का vector sum क्या आ जाएगा 0 आ जाएगा clear है क्या तो यह तो possible है a minus b भी check करते हैं कि हमें a vector minus b vector जो है बो 0 चाहिए तो यह कब हो जाएगा जब a equal to v आ जाए मतलब a और b अगर just equal vector हुए तो उनका vector subtraction क्या आ जाएगा 0 आ जाएगा तो यह भी हमें null vector दे सकता है थर्ड चेक करते हैं a cross b तो देखो a cross b हमें क्या चाहिए null vector a cross b को कैसे लिख सकता हूं में a का magnitude b का magnitude sin theta साथ में कोई direction इसकी equal to null vector अब a तो 0 है नहीं ना ही b 0 है बट sin theta की value 0 हो सकती है क्या बिलकुल हो सकती है अगर a और b same direction में हुए तो theta 0 हो जाएगा sin 0 की value 0 आ जाएगी अगर यह just opposite direction में हुए तो इनके बीच का angle हो जाएगा 180 और sin 180 की value भी क्या होती है 0 होती है तो हम कह सकते हैं कि अगर a और b same directions में हुए मतलब parallel vectors हुए या opposite direction में हुए मतलब anti parallel vector हुए तो उनका cross product भी 0 आ सकता है मतलब ये भी null vector हो सकता है तो correct answer हो जाएगा हमारे पास fourth all of these ये चारों के चारों जो हैं हमें सरी तीनों के तीनों जो हैं हमें वो null vector दे सकते हैं clear है क्या next question की तरब बढ़ते हैं next question देखें जरा क्या बोला है अब particle is moving with constant acceleration from a to b in a straight line a b ठीक है particle जो है वो a से b की तरफ move कर रहा है constant acceleration से अब constant acceleration का क्या फाइदा कि भी constant acceleration है तो equation of motions वहां पर हम वारे पास valid होती है हमने apply कर सकते है if u and v are the velocities at a and v respectively then its velocity at the midpoint c will be ठीक है भी midpoint पर velocity पूछिए देखना भी जरा solution देखना क्या बोला देखो कि ये हो गई हमारे पास एक a b line particle जो है वो इस पर move कर रहा है a पर इसकी velocity बोली है u b पर velocity बोली गई है b और बोला है इनके ठीक बीच में यहां जो midpoint है वो है c इसकी इस पी velocity find करनी है जिसको मैं मान लेता हूं videos clear और इस पूरे motion में acceleration जो है वो constant है ठीक है अब videos find करना है कोई दिक्कत नहीं है कैसे बहुत जेखो ये midpoint है ये distance मान लो x ये भी कितनी हो जाएगी x equation of motion अपलाई कर दू सीधा third equation of motion अपलाई करते हैं तो पहले a से c के लिए अपलाई करूं तो u हो जाएगी initial velocity v dash हो जाएगी final velocity तो हम लिखेंगे v dash square equal to u square plus 2 ax फिर अगर cb के लिए अपलाई करूं तो cb वाले motion में v dash initial हो जाएगा v final velocity हो जाएगा तो यहां third equation लिखी जाएगी v square equal to v dash square plus 2 ax अब हमें v dash find करना है तो equation 2 में से equation 1 को मैं subtract कर देता हूं तो 2 minus 1 तो यह आएगा v square minus v dash square equal to v dash square plus u square 2 ax में से 2x subtract हो जाएगा तो value आगई हमारे पास v square plus u square equal to 2 v dash square तो यहां से v dash की value आगई v square plus u square y2 का under root clear है क्या तो mid point पर हमारे पास इतनी velocity होगी चेक करते हैं जरा answer ठीक है क्या हो जाएगा answer हमारे पास answer हो जाएगा हमारे पास third option ठीक है third option दे रखा हमें u square plus v square y2 यही हमारा answer आया था तो यह correct answer हो जाएगा ठीक है next question की तरब बढ़ते हैं question number 3 देखें जरा क्या बोला है the maximum value of the block m2 for which the system will remain in equilibrium coefficient of friction between block m1 and plane surface is given mu ठीक है समय नजरा question में क्या बोला है की बढ़ी यहां friction coefficient दे दिया mu ओके और m2 की value find करनी है ताकि system में रह जाए equilibrium में और m2 की भी कौन सी value find करनी है maximum value ठीक है अब देखो m2 पर नीचे लगेगा gravity m2g अलग से बनाये तो में m2 पर नीचे लगेगी gravity m2g और string की वहे से tension लगेगा उपर की तरफ t अगर ये equilibrium में है तो tension की value m2g के equal होनी चाहिए ठीक है अब देखो इस pulley पर देखो तो नीचे लगेगा tension t यहां पर भी लगेगा नीचे tension t तो उपर की तरफ जो tension होगा दोनों के equal हो जाएगा दोनों के sum के equal तो 2t तो m1 के लिए driving force होगया 2t अब ये 2t force जो है m1 को आगे के तरफ drive करने की कोशिस करेगा तो इसको रोकने के लिए पीछे आएगा यहां static friction ठीक है अगर ये equilibrium में है तो इस static friction की value 2t के equal होनी चाहिए राइट static friction की value कितनी होनी चाहिए 2t के equal ठीक है बई और हमें पता है static friction की जो value होती है वो maximum value limiting friction की equal होती है clear मतलब ये static friction या तो limiting friction की equal होगा या उससे कम होगा ठीक है अब रग दो value n sun की value m2g static friction यहां पर limiting friction कितना आ जाएगा तो देखो normal उपर लगेगा n नीचे लगेगा m1g तो यहां पर static limiting friction आ सकता है वो आ सकता है mu m1g तो mu m1g तो यहां से अगर देखें तो m2 की value आगी less than equal to mu m1 by 2 के लिए रहे क्या मतलब system को equilibrium रखने के लिए m2 की जो value है वो mu m1 by 2 के equal या इससे कम होनी चाहिए तो maximum value आ जाएगी mu m1 by 2 मतलब first answer ओके next question की तरह बढ़ते है question number 4 देखें क्या बोला है इसमें two statements हमें दे रखें first बोल रहा है if the linear momentum of a system of particle एक particle की बात नहीं की रहा है यहां system of particle की बात की गई यह और भी particles हो सकते हैं is zero second बोलना है kinetic energy of the system of particle is zero तो बोला गया है कि फर्स्ट जो है वो second को explain कर पा रहा है second जो है उसके बारे में हमें बात कर दिए तो देखें नहीं देखें तो अगर मैं suppose किसी system में बहुत सारे particle है तो उसके लिए अगर मैं momentum लिखूँगा तो क्या लिखूँगा momentum आएगा m1 v1 plus m2 v2 and so on कि लिए रहे किया मैं हर एक particle के momentum का vector addition कर दूँगा तो total momentum मिल जाएगा हमारे पास यह लेकिन अगर system की मेरे को kinetic energy लिखनी है तो क्या लिखूँगा पहले particle की kinetic energy plus दूसरे particle की kinetic energy plus इसी तरह से सभी की kinetic energy को मैं add कर दूँगा यह हो गई system की total kinetic energy अब देखो अगर मैं कह रहा हूँ कि यह ps0 है system का net momentum 0 है system का net momentum 0 होने का मतलब क्या है कि इन सब का sum 0 है के लिए अब यह sum 0 कैसे आ सकता है अगर V1, V2, V3, V4 सारे 0 हो जाएं तो भी 0 आ सकता है या फिर ऐसे भी हो सकता है कि मानलो कि एक particle का momentum है 10 kg meter per second plus में दूसरे का minus में हुआ तो भी 0 आ सकता है क्या है क्या तो net momentum 0 होने के लिए क्या क्या हो सकता है कि B1, B2, V3 जो है या तो सारे के सारे 0 हो जाएं या फिर sub-resultant 0 आ जाएं क्या है यह हो सकता है possibility है लेकिन मैं यह नहीं कह सकता कि momentum 0 है तो हमेसा सारे 0 होंगे क्या है क्या हो सकते हैं तुम साब सब बोल सकते कि अगर momentum 0 है तो kyanetic energy system की B1, B2 सारे 0 होंगे तो kyanetic energy भी 0 हो जाएगी तो अगर momentum 0 है तो kyanetic energy 0 हो भी सकती है और kyanetic energy 0 नहीं भी हो सकती क्यार? कोई जरूरी नहीं है लेकिन अगर kyanetic energy 0 हो तो देखते हैं अगर kyanetic energy ही 0 है तो देखो यह सब히 square forms add हो रही है और squares का sum तभी 0 आ सकता है जब सब 0 हो और अभी 1 का square या minus 1 का square भी मैं add करूँ न तो भी 0 नहीं आ सकता अगर मेरे को चाहिए तो 0 का square प्लस 0 का square ही करना पड़ेगा तभी जाएगी 0 मिलेगा तो मैं definitely कह सकता हूँ कि काइनेटेक एनर्जी अगर 0 है तो इसके लिए V1 भी 0 होना पड़ेगा V2 भी 0 होना पड़ेगा सारे के सारे ये 0 होने पड़ेंगे केलियर और ये V1, V2, V3 सारे 0 है तो यहां से सिस्टम का मुमेंटम भी 0 होगा केलियर है क्या समय ना, conclusion क्या निकला conclusion ये निकला कि सिस्टम का मुमेंटम 0 है तो काइनेटेक एनर्जी का 0 होना कोई कंपलसर ही नहीं है लिकिन अगर काइनेटेक एनर्जी 0 है सिस्टम की, तो मुमेंटम 0 होगा ही होगा, ठीक है तो देखें जरा हमारे पास options क्या है option क्या बोल रहा है कि first implies second and second implies first, no first जो है वो second को implies नहीं कर रहा है लेकिन second first को implies कर रहा है हमारे पास, ठीक है तो correct answer क्या हो जाएगा हमारे पास fourth option हो जाएगा, first does not implies second, but second implies first next question की तरफ बढ़ते है question number 5 देखें क्या बोला है इसमें a sonometer wire of length 1.5 meter is made of steel the tensor in it produced an elastic strand of 1% what is the fundamental frequency of steel if density and elasticity are given as low ठीक है बई, कि देखो ये एक sonometer wire हो गया ठीक है ये pulley लगाएते है सब को जिसमें किसी mass m को लटका के हम tension लेके आ गए ओके, ठीक है भी अब देखो तो अगर इसके लिए fundamental frequency में लखूं तो वो क्या आएगी fundamental frequency आएगी मेरे पास by2l by2l क्यों? क्योंकि ये हमारे पास two points पर fixed string की तरह behave करेगा अब देखो v को हम क्या लख सकते है v यह यहाँ पर speed of the wave तो string के लिए यह हम लख सकते है under root ty mu mu होता है mass per unit length तो इसको further लिखा जा सकता है mu को लिख सकते है myl ठीक है अब देखो mass को मैं क्या लिख सकता हूँ? mass को लिख सकता हूँ row into volume और volume को लिखा जा सकता है area into cross sectional length area into L L से L गया यह value आगई हमारे पास 1y2L under root ty row A तो यह आगई fundamental frequency है अब हमें L दे रखा है row दे रखा बद ty A नहीं दे रखा ty A निकालने के लिए हम elasticity को काम में ले लेते हैं ठीक है? elasticity को काम में लेते हैं क्या बोला है? कि इस tension की वैए से इसमें 1% का strength आया तो हम बोल सकते हैं कि elasticity से कि जो stress होता है वो होता है y delta L upon L तो यहां से ty A की value आ गई ठीक है? यह value वहाँ पूट कर दो तो frequency की value आ जाएगी 1y2L under root 1y row ty A की value यह रही y delta L upon L अब सब कुछ हमें पता है बस इसमें value पूट करनी है आंसर मिल जाएगा हमें तो देखो 1y2L length of string हमें दे रखी है 1.5 meter under root y young small loss की value दे रखी हमें 2.2 into 10 to the power 11 अब सब करोगे तो frequency आ जाएगी हाँ से हमारे पास 178.2 hertz अब सब करोगे तो frequency आ जाएगी हाँ से हमारे पास 178.2 hertz second option clear उमेज़ा सब को समझ में आ गया हुआ next question बढ़ते है basically इसमें किया क्या है इस question में उसने एक तो wave theory का concept काम में ले लिया frequency का साथ में tension हमें चाहिए था तो उसको निकालने के लिए उसने elasticity काम में ले लिया बस दुनों को mix किया next question देखते है question नमर 6 देखें बढ़ी है question कैपलरी राइज के उपर question है देखो यह हमारे पास एक कैपलरी हो गई जिसको हमने किसी फ्लूड में डबो दिया जैसे मालो वाटर में डबो दिया तो उसकी वैसे उसमें कैपलरी राइज आ जाता है उपर की तरह अगर इस surface का इस कावड surface का यह कहीं center हो तो यह हो जाएगी इसकी radius of curvature ठीक है तो यह जो कैपलर राइज आता है H इसकी value आती है हमारे पास 2T upon rho ZR ठीक है 2T upon rho ZR एक बार हम drive कर लेते हैं जर्ण कैसे आता है देखें जर्ण किये हमने एक कैपलरी ली यह इसको liquid में sink कर दिया जिसकी वज़े से यह ash shape बन गई अब देखो यहाँ air है तो यहाँ का pressure में माल लेता हूँ P note ओके यहाँ भी air है तो इस point का pressure भी क्या हो जाएगा P note liquid aesthetic है तो इस point का pressure भी क्या हो जाएगा P note यह जो covered surface है basically इसको हम कहते है capillary का minusus इसकी कुछ ना कुछ radius of curvature होगी कि यह जो curve है इसका center यहाँ कहीं है माल लो तो यह इसकी radius of curvature आर हो गई अब देखो इस point पर अगर मैं pressure difference देखो तो concave surface की तरफ pressure जादा होता है और यहाँ का अंदर का pressure मैं P dash माल लो तो हमारे पास P note minus P dash की value आएगी 2 T Y R ठीक है बढ़ा हुआ है कि कौन के surface की तरफ pressure जादा होता कौन विक्स तरफ कम होता इतना जादा होता 2 T Y R हम माल लेते हैं कि हमें H height का rise हुआ तो यहाँ का pressure P dash है तो इस point का pressure अगर capillary से लिखूँ तो क्या लिखूँगा P dash plus rho G H यहाँ का और अगर मैं बाहर से देखूँ तो इसका P note होना चाहिए मतलब इसकी value P note के equal आगई तो यहाँ से value की आई यह value आई P note minus P dash equal to rho G H अब दोनों ही equation P note minus P dash दे रही हैं मतलब rho G H बरावर आगया 2 T Y R तो capillary rise की value आगई 2 T Y rho G R clear अब दियान देना यह R जो है यह tube का radius नहीं है यह इस surface का radius अब करवे चल लिया गया clear अब देखो इतना rise तो हमें तब मिलेगा जब हमने जो tube जो ली है capillary जो ली है वो sufficient length के लिए clear मालो इसकी value जो है इस rise की value है 5 cm और हमने tube ली 10 cm की तो definitely 5 rise हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं है लेकिन अगर capillary जो है वो मैं 5 की बजाय थोड़ी कम ले लू कि मालो capillary की size कितनी है 4 cm और उसमें liquid कितना चड़ना चाहिए था 5 cm तो अब क्या होगा क्या फवारे की तरह भार निकलने लग जाएगा liquid नहीं ऐसा नहीं होता clear है क्या जब भी हम insufficient length की capillary लेते हैं तो उस case में क्या हो जाता है liquid जो है न ये इसकी top point तक फुर हो जाएगा एक दम पूरा पूरा जैसे मैं लो 5 cm तक चड़ सकता था अब मैं 4.9 का ले लू ना तो 4.9 तक चड़के रह जाएगा 4 cm का लू तो 4 cm तक चड़के रह जाएगा 1 cm का लूँगा तो 1 cm तक ही चड़के रह जाएगा clear रह क्या मतलब H reduce हो गया जितनी tube की लें तो उतने तक ही भरा रह जाएगा बाहर नहीं फैलेगा तो कुछ ना कुछ तो arrange होगा कि अगर हम देखें जब हमने 4 का लिया तो 4 तक ही चड़के रह गया मतलब हाइड जो है वो पहले के comparison में decrease हो गई capillary rise की value कम हो गई अब capillary rise कम होगा है तो कुछ ना कुछ साथ में adjust होगा तो basically होता है कि है H जब decrease होगा है तो surface tension rho और G surface tension liquid पे depend करेगा जो की change नहीं किया rho भी liquid पे G की value constant तो H को reduce कराने के लिए R increase हो जाता है तो जब भी हम insufficient length की capillary लेते हैं तो क्या होता है height तो जितनी length की हमने capillary लिए उतने तक भढ़ जाएगी but manuses का radius of curvature increase हो जाएगा मतलब manuses जो ever more flat हो जाएगा flatness भढ़ जाएगी उसकी clear rate क्या ठीक है तो हम क्या सकते हैं कि जब भी तुम insufficient length की क्या लोगे capillary लोगे तो उसमें क्या होगा एक तो top तक भरेगा liquid और दूसरा अगर पहले surface हमें इस तरह की मिल रही थी covered तो अब थोड़ी सी flat हो जाएगी clear है क्या flat हो जाएगा top तक भरेगा साथ में पहले contact angle अगर हम देखें तो contact angle क्या होता है liquid की free surface और इसकी boundary यह contact point आप free surface के अलोग एक tangent ड्रो करो तो container की boundary के साथ यह जो angle theta बनता है इसको contact angle क्याते है यह थीटा मिला यह अगर मैं देखू तो यह flat हो गया तो यह angle क्या हो गया increase हो गया मतलब contact angle भी क्या हो जाएगा increase तो यह है हमारा conclusion कि अगर आप insufficient length की क्या लोगे insufficient length की capillary लोगे तो उसकी height जो होगी वो top तक भरेगी free surface का radius of curvature इसका increase होगा flat हो जाएगी और theta उसका increase हो जाएगा तो देखते हैं ज़रह इसमें हमारे पास options क्या क्या है क्या बोला है कि in the capillary experiment the water level rise up to 5 cm if the capillary tube is placed in water such that the only 3 cm of the tube projects outside the water level then insufficient का case होगे तो क्या होगा water will begin to overflow through the capillary नहीं बाहर नहीं फैलेगा angle of content decrease नहीं अब यह भी बोला है increase होगा तो थर्ड अप्सन जो हमारे पास correct answer हो जाएगा फूर्थ में क्या बोला है the menaces completely venaces नहीं menaces completely खतम नहीं होगा clear है क्या radius of curvature जो उसकी हलाकी बढ़ जाएगी बढ़ जाएगी बढ़ गढ़ जाएगी बढ़ गढ़ जाएगा correct answer हो जाएगा हमारे पास third next question की तरफ बढ़ते question number 7 क्या बोला है a mass of a mass small m sorry a disk of mass m and radius r it's attached with the spring of force constant k ये disk है k force कौन की spring से इसको attached किया गया है x equal to 0 पर शुरुआत में जहां पर इसमें कोई भी expansion या compression नहीं है natural length पर the disk is moved to x equal to a and then release अब इस disk को क्या किया इस mean position से एक हेचा और यहां से release कर दिया तो ये वही वाला केस हो गया भई कि particle spring से बना है इसको खीचा और छोड़ दिया तो ये s-trem करेगा mean position के about और कितने amplitude से जितनी length तक इसको खीच के छोड़ा है there is no slipping between the disk and ground कि वही जो है हमारे पास disk इसमें आपर कोई भी slipping नहीं हो रही है let f with the force of friction on the disk और force का friction का time के साथ कर पूछा है कौन सा होगा ठीक है भई देखना ज़रा क्या है क्या बोला है यह spring spring constant के की यह disc यह है हमारे पास कोई expensive नहीं होने वाली condition अब यहां से इसको एक हिच दिया यहां तक लेके आ गए तो अभी यह अपनी extreme position पे है x equal to a पर ठीक है यहां से release किया लिया है इसको तो पहले तो htm की equation लिख लेता हूँ किसी भी general बीच में किसी भी बीच वाली situation की बात करूँ जब यह अपनी mean position से x distance पर है तो x की value क्या लिखेंगे हम a sin omega t plus initial phase अब देखो यह already plus a में है तो initial phase हम ले लेते हैं किया इसका pi y 2 तो x की general position आ गई a sin omega t plus pi y 2 मतलब a sin cos omega t यह तो आ गया हमारे पास किसी भी time पर x और friction की बात करते हैं तो देखो जब इसको यहां किसी भी general position x तक खीचा हुआ है तो spring cut attach this center पे center पे यह force लगेगा इदर की तरफ left में kx clear अब kx force तो लग रहा है यह इसके center of mass पे left की तरफ लग रहा है तो इस disk को left में velocity मिलेगी तो left में velocity मिलेगी मानलो कोई भी velocity मिल गई तो वो velocity इस bottom point को भी मिलेगी clear है क्या और इस bottom point को अगर मिलेगी तो यह ground के respect में slip होना चाहेगा इस slipping को रोकने के लिए opposite में आएगा यहां friction जो इसके slipping को रोकेगा clear है क्या अब देखो किसी भी general position पे अगर हम देखें तो KX और F इनके resultant की बएसे मानलो left में आगया acceleration A ओके A acceleration मिल गया साथ में अगर तुम देखो center of mass के respect में friction का torque भी आएगा तो angular acceleration आगया alpha इस bottom point की अगर मैं बात करूँ तो इसका acceleration लिखा जाए तो translatory motion से आ गया A और rotation motion से आ जाएगा पीछे की तरफ alpha R अगर इस point की slipping नहीं हो रही है तो इसका net acceleration जो है वो उतना ही होना चाहिए जितना नीचे हमारे पास ground का है अब ground का 0 है तो इसका भी 0 होना चाहिए मतलब A equal to alpha R alpha की value A YR basically caution जो है उसमे SHM translatory motion और हमारे पास rolling के लिए SHM और rolling का mixed caution और शांदर caution देखना ज़रा तो alpha की value आ गई A YR अब मुझे friction निकालना है तो मैं एक बार translatory motion और एक बार rotation motion दोनों की बात कर लेता हूँ तो जब मैं translatory की बात करूँगा तो देखना हूँ के एकस लेफ्ट में लग रहा है F राइट में तो के एकस माइनस F एक्वल टू आ गया A में यह तो आ गई translatory equation अब rotation से देखूँ तो friction का torque F R equal to I alpha और I की value this के लिए center of mass के about MR square Y to alpha तो यह आ गया हमारे पास MR square Y to alpha की value यहां से ले लो A YR तो यहां से A की value कितनी आ गई A की value आ गई हमारे पास R तो गया 2F by M यह A की value first equation में रख दो A की value first equation में रखते हैं तो KX minus F equal to 2F by M यहां रखोगे तो यह बन गया 2F तो finally 3F equal to KX friction की value आ गई KX by 3 तो किसी भी general position X पर इतना friction लग रहा होगा और X हमने already find कर रखा A sin A cos omega T मतलब friction time के साथ vary करेगा KY3 A cos omega T से साफ साफ दिखाई दे रहा है कि spring constant A जो है हमारे पास वो amplitude वो constant 3 constant तो friction जो है हमारे पास कुछ constant cos omega T का graph दे रहा है मतलब friction का time के साथ जो graph आएगा वो cost का graph आएगा तो हमारे पास friction का time के साथ variation देखेगा कुछ ऐसा clear? यहां से ही हो आगे भी बढ़ता जाएगा ठीक है? यह correct answer हो जाएगा तो देखते ज़रा option क्या दे रखा है? फर्स्ट option को देखे तो linear relation है second sign का graph है तो दोनों नहीं होंगे third जो है हमारे पास वो cost का graph दे रखा है तो correct answer हो जाएगा हमारे पास third ओके? देखते ज़रा आगे देखे next question एक तो देखो कोई चीज अगर अच्छी मिले हमें कि भी लगे हमें किसी question से हमें ठीक है? अगे बहते हैं क्या वोला question number 8 में two thermally insulated vessels 1 and 2 are filled with air at temperature T1 T2 volume V1 V2 and pressure P1 P2 if the valve joining the two vessels is opened the temperature inside the vessel is equal to ठीक है में देखना ज़रा क्या है basically ये mixer problem है कि ये एक हमारे पास whistle हो गया जो कि एक valve से connected है शुरू आतमे valve 1 ये दूसरा valve इसका pressure P1 इसका P2 दे रखा है volume V1 इसका B2 इसका temperature T1 इसका T2 मैं मान लेता हूँ इसमें mole से N1 इसमें रहे होंगे N2 air भरी हुई है दोनों में तो दोनों के degree of freedom FF मान लेता हूँ साथ में इसकी जो ये वाल्स बोली है वो बोली है हमें ठीक है ये बोली है हमें क्या है heat को isolated insulating walls है अब अगर ये insulating नहीं बोलता तो उससे क्या फरक पड़ता कि अगर ये insulating नहीं बोलता मतलब containers के अंदर की जो heat है वो बाहर जा सकती है लेकिन caution में बोल दिया कि दोनों की walls जो है वो insulating है मतलब अंदर की heat अंदर रहेगी heat बाहर नहीं निकलने वाली मैं energy conservation अपलाई कर सकता हूँ ठीक है gas flow होगी अब हमें पता है gas का जो gas इक तरह का fluid है gas का जो flow होता always higher pressure to lower pressure होता है तो gas जो है इनमें से जिसका भी pressure ज़्यादा होगा उससे low वाली की तरह flow होती रहेगी और तब तक होती रहेगी जब तक दोनों का pressure सेम नहीं हो जाता और finally वो हमारे पास equilibrium अचीब कर लेंगे fluid equilibrium अचीब कर लेंगे तो मैं एक चीज तो clearly कह सकता हूँ कि दोनों का final pressure सेम होगा तो यह हो गया P ये भी P clear इसी तरह से heat का flow higher temperature से lower temperature की तरह होगा और तब तक होता रहेगा जब तक दोनों जो हैं हमारे पास thermal equilibrium अचीब नहीं कर लेते हैं मतलब finally in the steady state दोनों के temperature भी सेम हो जाएंगे clear है क्या बाकी container का volume तो change हुआ नहीं है साथ में moles भी जितनी gas है उतनी है ना बहार निकली है ना अंदर आई है clear तो यह हो गया अब यह दोनों चीज़े पूछी जाती है अब यह दोनों चीज़े पूछी जाती है एकजाम में कि final temperature बता हो प्रेसर बता हो यहां आला की question में हमसे final temperature पूछा है बढ़ हम दोनों की बात करें तो देखो पहल तो ideal gas equation लिख लेते हैं तो first में अगर यहां लेखे तो बोलेंगे p1 b1 equal to N1 r t1 यहां बोलेंगे p2 v2 equal to N2 r t2 यहां बोलेंगे तो यह हो जाएगा पी वी टी वीवन equal to N1 r t1 और यहां हो जाएगा p v2 equal to n r t अब देखो पहले तो हम टेमपरचर की बात कर लेते हैं तो जितनी टोटल एनरजी यहां थी उतनी ही टोटल एनरजी यहां होने चाहिए तो एक तो मैं इसमें एनरजी कंजरवेशन लगा सकता हूं तो एनरजी कंजरवेशन से तो टेमपराचर आजाएगा दूसरा जितनी गैस पहले अंदर यहां थी उतनी यहां हैं तो मोल एनरजी लगा जा सकता है उससे प्रेशर भी आ जाएगा तो डुनों फाइन कर सकते हैं तो energy conservation से हम बोल सकते हैं कि 1 और 2 की total energy जो है initial उतनी ही total energy होगी final ठीक है अब देखो energy लिखते हैं fy2 nrt तो पहले इसकी energy लिखी जाएगी fy2 n1 r t1 इसकी हो जाएगी fy2 n2 r t2 finally देखें तो बन की हो जाएगी fy2 n1 r final temperature प्लस fy2 n2 r final temperature ठीक है तो fy2 और r तो यहां से गए तो यह बच गया है यहाँ पर fy2 दो देखो सम्में से गया n1 r t1 n2 r t2 n1 r t2 n1 r t और n2 r t बच गया answers हमें सारे option p और b की terms में दे रखी हैं तो इसको मैं pv में convert कर लेता हूँ nr t1 की जगह हम लग सकते हैं p1 v1 इसकी जगह p2 v2 equal to t common लिलो bracket में बच जाएगा n1 r plus n2 r n1 r की जगह क्या लिखा जा सकता है p1 v1 upon t1 n2 r की जगह p2 v2 upon t2 ठीक है solve कर लो LCM लेकि temperature की यहां से value आ जाएगी solve करते हैं बही t1 t2 LCM उदो जाके multiple होगा तो t1 t2 bracket p1 v1 plus p2 v2 upon p1 v1 t2 plus p2 v2 t1 तो यह आ गया हमारे पास final temperature यह तो हो गया हमारे पास correct answer ओके ठीक है तो हमारे पास correct answer क्या हो जाएगा इसका यह हो जाएगा हमारे पास third ठीक है third option हो जाएगा अब यहीं पर इसी question में बोलते हैं कि sir अगर हमें final pressure भी निकलना तो वो कैसे निकालेंगे तो वो भी यहीं बतायता हूं final pressure कैसे निकालेंगे तो देखो जितने mole total है initially उतने ही total mole final होने चाहिए initial mole को क्या लेख सकता हूं मैं P1 V1 upon RT1 प्लस P2 V2 upon RT2 यह उसी KTG की question से लगाया है मैं पी इकल टू NRT से final mole लिखने तो N1 की value के लिख सकता हूं P final V upon RT final plus P final V upon RT final अब तुम T final अलेड़ी calculate कर चुके हो P final बचा है यहां से solve हो जाए रहा है कि नेक्स्ट कोशन देखते हैं कि कोश्चन अब एंड देखो कि बुला है अब पॉइंट ऑब्जेक्ट ओ इस प्लेच्ट इन फ्रंट ऑफ और कॉन के मिरर गिवन है हमें जिसकी फोकल लेंदे रहे है 20 cm on the principal axis of the कॉन के मिरर अट दिसंस ऑफ इस कॉन के मिरर के सामने हैं 5 cm पे पॉइंट ऑब्जेक्ट रखा हुआ है a glass slab is placed in front of the mirror perpendicular to the principal axis the image formed by the system for first reflection and then reflection ठीक है क्या वोला समाझना है ठीक है कि यह हमें दे रखा है यहाँ मैं इसी को काम में लेता हूँ ठीक है यह हमें दे रखा है यहाँ f equal to 20 cm का एक mirror ठीक है और बोला है कि देखो यहाँ से पहले यहाँ reflection होगा और reflection के बाद रेज इस लेप पड़ जाएंगी reflection होगा reflection के बाद में final image की हमें positions बतानी है कि क्या होगा real होगी virtual होगी इसके अलावा कहां होगी तो देखो यह हो गया mirror focal length 20 cm principal axis यहाँ slab रख दी 30 cm mu की value 3y2 यहाँ point object रखा हुआ है 5 cm पर और यह भी यह 5 cm दे रखा है इसकी image बनानी है अब देखो पहले बोला है कि reflection को consider करना है तो यहाँ से रह आएगी ठीक फोकल length 20 यह radius of curvature 40 होगा मतलब center of curvature इसका यहाँ कहीं होगा तो normal ऐसे कहीं पास हो रहा होगा तो i equal to r से यह reflect हो जाएगी रह इस तरह से यह रह आई यह normal हो गया और यह रह यूँ reflect हो गया ठीक है यह i equal to r से reflect हो गया ठीक है एक रह यहाँ आएगी यह और इस तरह से reflect हो जाएगी तो हम साफ साफ देख सकते हैं कि यह ले डोनों के दोनों रह आगे की तरफ कहीं converge नहीं कर रही है तो हम माले थे हैं कि पीछे यह यह यहां कहीं converge कर रही होगी तो यहां हमें मिल जाएगी reflection की वजह से image आई वन जिसके बारे में हम साफ साफ कह सकते हैं कि यह behind the mirror होगी और virtual होगी ठीक है इसकी position भी find कर लेते हैं तो mirror formula 1 upon v plus 1 upon u equal to 1 by f तो यहां से आएगा यह 1 upon v equal to uf upon u minus f तो यहां से 1 upon v value रखते जाओ तो यहां से v की value आगई है uf upon u minus f u, u कितना हो गया तो देखो ray आ रही है इधर से तो इसके opposite में हम लेंगे minus और इधर लेंगे plus ठीक, अब देखो u की value कितनी है, minus 5 f की value minus 20 तो minus 5 into minus 20 upon minus 5 minus of minus 20 तो यह value आगई 100 by 15 मतलब 20 by 3 के लिए मतलब plus का 6.67 cm plus का 6.6 cm मतलब image जो है यहां से incident की direction में यहां बनी है तो हम वैसे भी बोल सकते थे कि वे mirror के लिए positive आगी है देखो virtual image है तो यह यह अगर नेगेटव आता तो रियल इमेज होती है रागि री डियाग्राम से भी देख लिए हमने आई बन जो है वो वर्ट्वॉल है अब रिफ्रेक्षन देखते हैं तो अब यह जो रे आई हैं यहां पर यह रे जो है फर्दर यहां पर रिफ्रेक्ट होंगी तो ये रे जो है वो रेलर से डेंसर की तरफ आ रही है तो तो तुवार्श दर नॉर्मल बैंड होगी और फाइनली आने वाली रे के ही पैरलल इमर्ज होती जाएगी ये रे बिलकुल सीधी पास हो जाएगी तो ये है अभी भी यहां कहीं भी आगे कंवर्ज नहीं करने वाली तो इनको पीछे एक्सपेंड कराते हैं तो ये पीछे यहां कहीं इंट्रसेट करेंगी तो हमें देख रहा है इमेड जो है वो दोनों के बीच में बनेगी इसको मैस्टमेटिकली भी एक बार हम प्रूफ कर लेते हैं तो देखो आईवन जो है वो इस स्लैव की बज़े से यह सिफ्ट हुआ कितना डेल्टा.. इस डेल्टा की वेल्यू जो है वो होती है -, टी वन माइनस वन अपॉन मिमू है movements तो यह आ गया 10 cm, मतलब slav की बज़े से, reflection की बज़े से, image जो है, वो incident ray की direction में ही 10 cm आगे shift हो जाएगी, plus में आया है, minus में होता तो incident की opposite, ठीक है, तो हम कह सकते देखो यह I1 यहाँ था, अब 10 cm shift हो, मतलब 6.67 तो यहाँ, बाकि 3.33 यहाँ, तो 0 से यह 3.33 यहाँ कहीं image होगी, तो final answer क्या होगी है, हमारे पास, कि final image जो है, वो mirror और slab के बीच में होगी और virtual होगी, क्योंकि actual में intersect नहीं कर रहे हैं, ठीक है, देखें ज़रा option, तो कहाँ image बनेगी, virtual behind the mirror, no, real between the mirror and slab, between तो बनेगी, बट रियल नहीं होगी, virtual between the mirror and slab, तो correct answer होजाएगा, हमारे पास third answer, okay, next question देखने में, question number 10, क्या बोला है, a parallel beam of light consisting of two wavelength, 14,000 angstrom and 26,000 angstrom, current in them salvage falls on a double slit expiry apparatus, the separation between the two slits is 2 cm, and then of between, plane of the slit and screen is 1 meter, ठीक है, location where the minimum of two waves coincide for the first time after, ठीक है, okay, 14 and 26, देखना जरा है, हम से क्या बोला है, कि एक YDSC का setup, ये screen, दोनों slits के बीच की distance 2 cm, मतलब 2 into 10 to the power minus 2 meter, ठीक है, slits और screen के बीच का separation capital T दे रखा है, 1 meter, ये small d है, अब जो हमें, हमने interference के लिए, यहाँ पर fringe pattern अचीव करने के लिए, जो light काम में लिए वो Y chromatic है, उसमें two wavelengths available है, एक तो है, हमारे पास 2,6,000 angstrom, और एक है, हमारे पास 14,000 angstrom, ये lambda 1, ये lambda 2, अब देखो, होगा क्या, कि यहाँ से अगर हम देखें, तो first lambda चाए second lambda, दोनों के लिए, center तक पहुँशने के लिए, same path चलना पड़ेगा, तो दोनों का central maxima तो एक ही जगे बनेगा, लेकिन, other maxima और minima जो है, उनकी height center से, अगर कोई y मान ली जाए, तो y की value आती है, minima के लिए, अगर मैं nth minima की बात करूँ, तो 2n-1, lambda y2, dy, d, और अगर maxima की बात करूँ, तो n lambda dy, d हो जाता है, वहाँ, ठीक है, यह हो गए minima की, अब तुम साफ साफ देख सकते हो, कि यह जो minima की height है, वो lambda पे depend कर रही है, जिसका lambda जादा होगा, उसका maxima या minima जो है, वो center से, ज्यादा distance पे बिलेगा, clear, ठीक है, लेकिन अब caution में बोला है, caution में बोला है, कि हमें, कि यहाँ से, center से, वो minimum height बता नहीं है, जहां दोनों के minima, जो हैं, वो coincide कर रहे हैं, अब minimum coincide कर रहे हैं, यह नहीं बोला कि दोनों के first first है, दोनों के second second, मैं माल लेता हूँ, पहले वाली lambda 1 का n1 minima, और lambda 2 का n2 a minima coincide कर रहा है, तो lambda 1 के लिए, मैं nth minima की position लिखूंगा, 2n1-1, lambda 1y2, dy, d, और lambda 2 के लिए, n2 a minima हो जाएगा, हमारे पास यह, यह अगर coincide कर रहे हैं, तो दोनों के लिए y की value, क्या हो जाएगी, सेम हो जाएगी, तो यहाँ, n1 तो हो गया lambda 1 वाला, और n2 हो गया lambda 2 वाला, हमें यही वाला y find करना है, minimum, minimum y यह कितना होगा, तो देखो, यह तो cancel हो गया, 2 से 2 गया, तो 2n-1, 2n2-1 की value आगई, lambda 2y, lambda 1, lambda 2 की value है, हमारे पास 26,000, lambda 1 की 14,000, तो यह हो जाएगा, हमारे पास 13,7 के लिए, मतलब 2n1-2n2 का ratio 13,7 होगा, minimum ratio होगा, यह, इस से ज़्यादा भी हो सकता है, कैसे, यह ratio हमारे पास 26,000, भाई 14 भी हो सकता है, यह value हमारे पास 39,000, भाई 21 भी हो सकता है, clear, हमें यह minimum value find करना है, तो minimum value के लिए हम minimum ratio ले लेते हैं, मतलब 2n1-1 की value 13 ले लो, यह 2n2-1 की value 7 ले लो, इस से भी answer निकल, तो same ही आएगा, clear, रेक्या, तो मैं lambda 1 वाला relation ले ले लेता हूँ, ठीक है, तो y की जो भी minimum value होगी, वो कितनी आएगी, हमारे पास, 2n1-2 की value 7 ले ले लेते हैं, तो 7 lambda 2 dy 2d, ठीक है, तो कि यह lambda, स्वरी, यह उल्टा कर दिया है मैं थोड़ा, देखो, n1 के साथ में, नहीं सही है, 2n1-1, lambda, बिल्कुल correct है, देखो, तो n2 के corresponding की आया है, n2 के corresponding आया है, हमारे पास, 7, तो यह value आएगी, 7 lambda 2, y2, dy, yd, तो 7, lambda 2 की जो value है, हमारे पास वो है, 26,000, y2, d की value 1 meter, small d की value 2 centimeter, ठीक है, तो यह हमारे पास हो गया, y minimum, यह हो जाएगा, हमारे पास 13, इससे गया 13 times, 91 by 2 into, यह एंग स्ट्रंग में था तो 10 to the power minus 10, into 10 to the power minus 5 meter, तो value आएगी, 45.5 into 10 to the power minus 5 meter, यह S.E. को मैं बोल सकता हूँ, 4.55 into 10 to the power minus 4 meter, तो minimum value आजाएगी, हमारे पास 4.55 into 10 to the power minus 4, clear, देखते हैं जरा, options, तो answer first हो गया, सीधा हमारे पास साब सब देखाए जरा है, 4.55 into 10 to the power minus 4, next question देख, question number 11, क्या बोल रखा है, कि array of light is incident on a thin flame, यह thin flame दे रखी है बहुत, as on the figure MN, R2 reflected rays, P and Q are to transmitted, where N and Q undergoes a phase difference of pi, correct order of the reflective indices, ठीक है बही, समय नजरा किया कहान लिए, कि बोला है बही, कि N और Q में हमें pi का phase difference चाहिए, तो कौन सा N1, N2 में relation correct हो सकता है, तो यहां इस question को बढ़ने से पहले, हम एक चीज़ किलिए कर लेते हैं, कि जब भी light ray, एक rarer से denser medium की तरफ आ रही होती है, या बोल तो denser से reflect हो, reflection देख रहा हूँ मैं, तो जब यह ray, rarer से denser surface पर strike करती है, और reflection होता है, तो reflection में कभी phase change नहीं आता, कि लिए रे क्या, ray जो है, वो rarer से denser में जाए, तो dancer से rarer में जाए, reflection में कभी phase difference नहीं आता, कि लिए ray क्या, reflection में आएगा, और वो भी कब आएगा, अगर ray denser से reflect हो रही है, तो यहाँ pie का change आएगा, और अगर ray, rarer से reflect हो रही है, तो यहाँ pie का change नहीं आएगा, यहाँ pie का change नहीं आएगा, तो दिमाग में क्या रखना है, कि वह reflection से, तो pie का change, कोई change नहीं आता phase में, और reflection में πाई का चिंद तब ही आएगा जब denser से reflection हो रहा हूँ clear? अब option देखो हमसे बोला है कि n और q में πाई का phase difference चाहिए अब n और q मिली कहाँ इस बाली ray से यह तो split हुई है तो यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं थी यहां अगर मैं देखूँ तो यहां पर दोनों split हुई है तो दोनों के दोनों में phase difference आ सकता है मैं माल लेता हूं चलो कि n1 की value जो है वो कम है n2 से n1 कम है n2 से तो यह rarer हो गया और यह denser हो गया तो देखो यह rarer से यह तो reflection हुआ तो यहां तो कोई phase difference नहीं मिला और यह rarer से reflection हुआ है यह वाला जो है वो rarer से reflection हुआ है तो यहां भी phase difference नहीं मिलेगा इसके बाद यह जो है यह further n3 में move की है और n3 में move करने के लिए भी reflection के थूँ गई है तो यहां भी phase difference नहीं मिलेगा मतलब n और q में कोई phase difference नहीं आएगा इस condition के लिए तो उल्टा कर लेती है मैं माल तो n1 जो है वो ज़्यादा है n2 से तो अब क्या होगा तो देखो यह जो हुआ है यह तो हुआ है reflection तो कोई phase difference नहीं यह reflection हुआ और reflection भी अब कहा हुआ है n1 ज़्यादा है तो हम साब साब कह सकते है कि इन दोनों में पाई का phase difference होने के लिए n1 की value n2 से ज़्यादा होनी चाहिए यहां तो reflection हो रहा है तो n3 की value को फरक नहीं पड़ेगा तो आप वो option देखो जिसमें n1 greater than n2 हो तो ऐसा option हमारे पास केवल third है तो correct answer हो जाएगा हमारे पास third next question की तरह बढ़ते है question number 11 क्या बोला है a hemispherical surface half of a spherical surface of radius capital R is located in a uniform electric field E that is parallel to the axis of the hemispheres center से ही जो access pass होगा उसके parallel है what is the magnitude of electric flux through the hemisphere of the hemispherical surface ठीक है भई flux find करना हमें hemispherical surfaces तो इससे पहले हम देख लेते हैं किसी भी surface के लिए flux हम find कैसे करते है देखें जरा तो यह मान लो कोई भी cross-sectional area है यह इदर uniform electric field है area vector जो होता है वो surface के perpendicular इदर होगा इनके बीच का angle theta clear तो इससे पास होने वाला flux हम लिखेंगे e.a या बोल दो e.a cos theta clear तो इस दिख कर नहीं देखें अब अगर इस दिख चीज को मैं ध्यान से देखूँ तो इस area के अगर component लें तो area का इदर component आएगा a cos theta और इस area का इदर component आएगा a sin theta यह तो vector component है area के plane की बात करूँ तो plane जो होता है vector के perpendicular मतलब इस component का plane यह होगा और इस component का plane यह होगा तो अगर ध्यान से देखो इसमें मैं थोड़ा सा लग बनायता हूँ यह तो है a cos theta वाला और यह है a sin theta वाला electric field यह है तुम साब साब देख सकते हूँ flux जो पास हो रहा है उसमें a sin theta का कोई रॉल नहीं है क्योंकि lines इसी से चिपक के साइड से निकल जाएगी flux जो पास हो रहा पुजी तरह से a cos theta से हो रहा है तो इसमें area में a cos theta है यह है तुमारा effective area जिसका flux में रॉल है इसको हम क्या बोल सकते हैं इसको आप दो तरह से बोल सकते हो या तो आप बोल दो कि electric field के perpendicular में जो effective area है वो ठीक है मैं plane की बात कर रहा हूँ या area के plane की vector के नहीं कि यह electric field इसके perpendicular जितना plane है area का या तो वो area ले लो या इसको बोल सकते हैं projected area कि भई यहां अगर मैं torch जला दूँ तो यहां जितना projection बनेगा न इस पूरे के पूरे area का वो जितनी च्छाया बनेगी वो area ले लेना है ठीक है तो जैसे अगर हम देखें कि मानलो यह पूरा का पूरा sphere होता इदर से electric field आ रहा होता clear है क्या तो इसका projected area की अगर बात करनी है तो इदर से अगर मैं torch जला हूँ तो यहां जो shadow बनेगी न वो केवल इसके pi r square की बनेगी ना कि पूरे का पूरा 4 pi r square की तो इस sphere के लिए जो हमारे पास projected area वो हो जाएगा pi r square अगर यह hemispherical भी ले लिया जाए तो भी projected area क्या हो जाएगा pi r square हो जाएगा clear है क्या तो दिमाग में यह रखना है कि e dot a में जो हमें area लिखना है किसी भी open surface के लिए वो हमें क्या लिखना है उसका projected area लिखना है clear है क्या open surface याद रखना है क्योंकि यह open surface के लिए flux लिखा गया है अब आप्सन देखो उपकर हाँ भी तो हमें फ्लक्स लिखना है तो देखो इसका प्रोजेटरी पाई और स्कॉर हो जाएगा तो फ्लक्स आएगा E इंटू पाई और स्कॉर करेक्ट आंसर अब तो दिक्कत नहीं रही पोड़ तो जाएगा नेक्स्ट कॉशन देखते हैं तो बुला है इन दब पोटेंशियोमेटर सरकेट ये एक पोटेंशियोमेटर का सरकेट दे रखा है तो इन दब गैलबनोमेटर इन दब दिफलेक्शन नो दिफलेक्शन 480 एक्वल तो 35 सेंटेमेटर बैसिकली जो है अमारे पास पोटेंशियोमेटर का एक्सपरीमेंट जिसमें अन्यून सैल का हमें E-MF फाइंड करना होता है उसके ऊपर ये कॉशन देखना जारो हाँ ये एडी टोटेमेटर का पोटेंशियोमेटर का वांता आरते है देखना जारो यह 80 टोटल दे रखा है 50 cm और इसका रजिस्टेंस है 89 तो पहले तो एक बार यह सोचो कि यह ही नहीं चलो यह सेल इसमें ही नहीं किये वल मैं इसके मैं प्राइमेरी सर्केट की बात करता हूँ तो प्राइमेरी सर्केट को अगर मैं देखू तो यहां है 2 ohm यह 20 वोल्ट का से लगा हुआ है इस पर बैटरी लगी हुई है यह पूरा AB हमारे पास AB वायर हो गया जिसका टोटल रजिस्टेंस है 18 ohm और लैंट है 50 cm अब देखो इस सर्केट को देखो तो टोटल रजिस्टेंस हो गया 20 वोल्टेज भी 20 है तो करेंट फ्लो होगा इसमें 1 amp तो AB वायर पे कितना potential drop आया AB वायर पे potential drop आयेगा I into R मतलब 18 वोल्ट तो इसके पर cm पे जो potential drop आयेगा वो उसे हम बोल देंगे potential gradient कि वह टोटल लैंथ पे आया 18 वोल्ट का drop ठीक है टोटल लैंथ है 50 तो 50 cm तो वोल्ट पर cm इतना आ गया हमारे पास potential gradient अब बात करते हैं cell के यह अब देख null deflection मिलाए कितने पर 35 पर तो पहली बात तो null deflection मिलेगा कैसे null deflection मिलेगा कैसे देखना तो अगर हम देखें तो यह high terminal वाला point है तो A वाला point high terminal पे होगा और D वाला point low terminal पे होगा मतलब इन नोनों की बीच में जितना भी potential difference है ना उसकी अगर मैं battery बनाऊं तो कुछ ऐसी बनेगी के लियर इस circuit को अगर तुम ध्यान से देखें के लियर इसमें अगर मुझे null deflection चाहिए तो वो कब मिलेगा कि जब जितना EMF इसका है उतना ही EMF इसका हो तो उसमें क्या को अपोच कर देंगे और current नहीं आएगा मतलब मैं कह सकता हूं finally null deflection पर E का value उतना ही होगा जितना AD पर potential drop आया है clear है क्या अब हमें per centimeter drop पता है तो 35 centimeter का drop निकालना है EMF हो जाएगा तो E की value आ जाएगी per centimeter drop into length 35 centimeter तो यह value आएगी हमारे पास 5 से यह 10 times यह 7 times तो यह हो गया हमारे पास 126 by 10 तो 12.6 वोल्ट जो है उसका EMF होगा correct answer हो जाएगा हमारे पास third next question की तरफ बढ़ते हैं question number 14 देखें तो like calculate the net resistance between A and B net resistance calculate करना है पहली बात तो अगर मैं circuit को देखू तो पूरी तरह से symmetric circuit है symmetric circuit है A और B के along देखा जाए तो इसमे mirror symmetry हमें मिल रही है अब mirror symmetry से फाइदा क्या होगा देखना मिलर symmetry से क्या फाइदा होगा कि अगर A और B को A और B को अगर मान लो किसी external supply से जोड़ दिया जाए B वोल्ट तो यहां से current आएगा कुछ जो जाएगा इसमें मान लो इसमें गया I1 इसमें गया I2 तो नीचे इसमें कुछ I3 चला जाएगा मैं उपर वाले symmetric section को देख रहा हूँ I1 आया इसमें गया I1 डेस इसमें गया I1 डवल डेस इज़र से I1 आया उपर जाएगा I1 डवल डेस इज़र जाएगा I1 डेस तुम अगर ध्यान से देखो तो symmetry से मैं बोल सकता हूँ कि देखो इसमें I1 आया आगई इसमें I1 डेस आया सब कुछ symmetric है तो यह पूरा I1 डेस आगए लोटेगा इजर से 1 डवल डेस आया तो यह भी इसमें से लोट जाएगा के लिए रह क्या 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 क्योंकि सब कुछ symmetric कर जितना current आया वो बोपर से flow होते जाएगा नीचे इधर से जितना current आया वो इधर flow हो मतलब बेसिकली इस बीच वाले junction के होने का कोई मतलब ही नहीं है इस पूरे circuit को मैं ऐसे भी बना सकता हूँ कि आर, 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 ठीक है बीच वाले junction के होने और ना होने का कोई फरक नहीं पड़ेगा यह साथ में एक आर और चलोगा के लिए रहे कि अब इसका आर एकोड़ निकालना है जो कि हम easily find कर सकते हैं तो क्या आएगा आर और आर, टू आर हो गए, टू आर और आर क्या हो जाएगा, टू आर वाई थ्र टू आर वाई थ्री के साथ में यह आर और आर सीरिज में आ गए, तो इनका टोटल आएगा हमारे पास, टू आर वाई थ्री प्लस टू आर, एट आर वाई थ्री, यह एट आर वाई थ्री, नीचे वाली इस ब्रांच का भी एट आर वाई थ्री, तो पूरी इन दोनों ब्र सांचिस का हो जाएगा 4RY3 ठीक है इस 4RY3 के साथ में नीचे R पैरलल में लग रहा है तो resultant आएगा 4RY3 into R upon 4RY3 plus R यह R equivalent आगया जिसकी value आगी 4RY7 correct answer हो जाएगा next question देखें question number 15 बोला है for the circuit zone in the figure the direction of magnitude of the force direction and magnitude of the force on PQR loop यह current carrying loop रखी हुई है जो की एक uniform magnetic field में रखी है इस पे बोला है कि बताओ net magnetic force कितना होगा और उसको direction क्या होगी तो किसी भी uniform magnetic field में रखे current carrying wire पर अगर मैं magnetic field निकालूँ तो वो कैसे निकाला जाता देख रहा है कि यह एक uniform magnetic field है सपोज अंदर की तरफ ठीक है यह current carrying wire है जिसमें I current flow हो रहा है तो इस पे जो force आएगा B uniform magnetic field में वो आएगा हमारे पास force equal to I L cross B basically यह किसी element में लिखा जाता है छोटा सा force D F जो आता है I D L cross B ठीक है अगर magnetic field uniform है तो मैं इसको net force को लिख सकता हूँ I L cross B जहां पर L जो है वो इस wire के initial point और final point को मिलाने वाला displacement vector है clear है क्या है तो जब भी uniform magnetic field में रखे किसी current carrying wire पर magnetic force find करना है तो आप direct लिख सकते हो I L cross B या L है initial final point को मिलाने वाला displacement vector clear है क्या तो अगर मान लो यह हमारे पास ऐसा होता कि wire एक semi circular होता R radius का तो उसके लिए effective length आप सीधी की सीधी ये 2R ले सकते थे force find करने के लिए clear अगर मान लो यह हमारे पास कोई close loop हो जाए किसी भी shape की close loop हो जाए तो initial and final point same हो जाएंगे तो displacement vector L zero vector हो जाएगा और force आएगा वहाँ zero तो हम बोल सकते हैं किसी भी uniform magnetic field में रखे current carrying loop पर net force कितना होगा zero हो जाएगा loop पर loop के लिए L vector zero vector तो force भी क्या आएगा zero लेकिन curve जब भी क्या हो uniform हो non uniform में ऐसा होना कोई जरूरी नहीं है clear इसी चीज़ पर हमारा caution है तो देखें जरा आगे देखो question एक close current carrying loop दे रखा है uniform magnetic field में पुला है force कितना हो जाएगा तो calculate करने की जरूरती नहीं है no resultant force on the loop loop पर कोई परणाविवल कार है नहीं करेगा clear आगे देखते हैं question number 16 बोला है इस्थाई चुमक बनाने के लिए उसके क्या-क्या properties होनी शही है पूरा permanent magnet है permanent magnets they should have higher or low retentivity and higher or low coarsivity तो इसको समझने से पहले से जरा हम BH curve समझ लेते हैं कि कि किसी भी magnetic material के लिए अगर BH curve बनाए हम किसी material के लिए BH curve बनाते हैं ते कोई यह बना लिए यह तो है B जो कि magnet के खुद की वज़े से आ रहा है यह magnetic strength H जो कि externally apply की जा रही है अब इसमें दो points है एक तो है यह point यह O नाम देता हूँ इसको नाम देता हूँ मैं OA और इसको नाम देता हूँ C OA length और OC length की बात कर रहा हूँ इस OA length को हम बोलते है retentivity और OC length को बोलते हैं coarsivity अब देखो retentivity basically है क्या कि जब H 0 हो तो B की value clear B की value मतलब हमने बहार से कोई magnetic field लगाया ही नहीं matter के खुद की वज़े से जो magnetic field है वो है B अब देखो अगर retentivity की value बहुत ज़दा high है retentivity की value high है तो उसका क्या मतलब है retentivity की value high होने का मतलब है हमारे पास की बिना external field के magnet का खुद का अच्छा खासा magnetic field है मतलब magnet का B क्या हो गया high हो गया magnetic strength उसकी high हो गया clear है क्या courseivity की high होने का क्या मतलब है courseivity basically है क्या कि H की वो negative में value है जिस पर B zero हो जाए clear है मतलब अगर हमें magnet के खुद के B को zero करना है तो कितना opposite में magnetic field लगाए अब सीधी सी बात है जितना ज़्यादा opposite में लगाना पड़ रहा है मतलब magnet की strength उतनी ही ज़्यादा है तो यहाँ पर भी strength ज़्यादा मिलेगी मतलब अगर हमें कोई ऐसा magnet बनाना जिसकी magnetic strength शांदार वाली हो काफी ज़्यादा हो तो उसके लिए retentivity भी ज़्यादा होनी चाहिए ताकि बिना external के ही वो magnetic field देते और courseivity भी ज़्यादा होनी चाहिए ताकि उसको zero करने के लिए opposite में ज़्यादा magnet लगाना पड़े तो हम बहुत सकते हैं permanent magnet के लिए permanent magnet के पास क्या property होती है उनकी magnetic strength अच्छी खासी होती है ज़्यादा होती है तो इसलिए उनके लिए retentivity भी ज़्यादा होनी पड़ेगी और courseivity भी ज़्यादा होनी पड़ेगी next question की तरह बढ़ते है question number 17 देखे बलाए a particle of mass m and charge q moves with a constant velocity v along the positive x-axis it enters in a region containing a uniform magnetic field अगे ध्याँ सुनना ये बड़ बहुत important है uniform magnetic field के लिए रहे क्या जब भी caution में हो तो इस वर्ड को ध्यान से पढ़ लेना है बनना अर्थ का अनर्थ हो सकता है ठीक है directly along the negative z direction extending from x equal to a to x equal to b the minimum value of v required so that the particle can just enter in design x greater than b समय ना कि क्या बोला है कि ये x-axis इदर एक particle है यहां कहीं मालो q charge m mass का और constant velocity v से move कर रहा एक magnetic field है जो केवल इन boundaries के बीच में ये है x equal to a और ये हो जाएगी x equal to b मतलब इस region में केवल b minus e में इस region में magnetic field है अंदर की तरफ negative z में अब जब ये positive charge यहां से enter करेगा यहां तो क्या होगा v इदर magnetic field नीचे तो v cross v force लगेगा इस पर force लगेगा moving charge पर q v cross v clear जिसकी वये से यह हलका सा उपर debit होगा और हर जगा जब यह उपर debit होगा थोड़े में इसकी velocity इदर हो जाएगी फिर इदर इदर velocity हो जाएगी तो इदर force लगेगा फिर इदर velocity हो जाएगी तो इदर force लगेगा कुल मला के velocity के perpendicular force लगता रहेगा और यह circular motion यहां complete करने वाला है यह basically यह circular motion complete करेगा जिसका center यहां कहीं होगा क्योंकि v cross v से force उपर लगेगा positive charge ठीक है बाई अब यह circular motion करेगा तो force q v cross v की value mb square y r के equal कर देते हैं तो force v cross v तो force आगे हमारे पास q v b क्योंकि velocity और magnetic field यहां perpendicular plane में तो यहां से radius की value आगई mby qt मतलब यह जो charge particle जो है यह जो circular motion कर रहा है इसकी radius इतनी है अब देखते हैं अगर यह radius इस b minus a से कम हुई क्योंकि यह radius तो है अगर यह radius b minus a से कम हुई तो इसी के अंदर घूम जाएगा कभी भी यह इस वाले reason में इंटर नहीं हो पाएगा अगर यह radius b minus a से ज़्यादा हुई तो particle अब कैसे जाएगा तो यह u जाना चाहेगा और यहां तक तो radius b minus a से ज़्यादा है तो यह particle जो हो second वाले में इंटर कर जाएगा अब यहां magnetic field ना होने की वज़े से यह bend नहीं होगा और सीधा चला जाएगा clear है क्या तो सीधी सी बात है अगर इसको इस reason में इंटर करवाना है तो इसकी radius जो है वो greater than b minus a होनी चाहिए तो mb greater than v minus a upon qb तो यहां से v की value b minus a एक मिनट radius mby qb तो उपर आए गए तो qv b minus a y m यह आगई velocity clear है क्या तो इसको जहां इस b के आगे वल रिजन में इंटर कराने के लिए speed की यह velocity की minimum value qv b minus a y m होनी चाहिए clear है क्या तो देखते हैं जराब option तो radius की minimum value क्या हो जाएगे qb b minus a second answer हो जाएगा हमारे पास 17 का correct answer second next question की तरफ बढ़ते हैं question number 18 क्या बोला है photo electric effect पर question है तो पहले तो हम थोड़ी सी photo electric effect की बात कर लेते हैं कि यह भई कोई metal इस पर अगर कोई frequency f जो की threshold से ज़्यादा है का photon आ रहा है तो वो इससे electron निकालेगा clear है क्या कोई photo electron निकालेगा जिसके लिए k max जो होगा maximum kinetic energy possible वो हो जाएगी हमारे पास hf minus work function clear है ठीक है भई ठीक है अब देखो stopping potential क्या होता है stopping potential होता है opposite में वो potential जो की k max को वाले particle को भी rest पे लेके आ जाए तो k max की value हम e into vs भी लिख सकते हैं तुम अगर ध्यान से देखो तो stopping potential पूरी तरह depend करता है एक तो frequency पर और work function करता है कितने photon आ रहे हैं कितनी intensity आ रही हैं इन चीजों से उसका कोई लेना देना नहीं है तो stopping potential f पे और 5 पे depend करेगा clear है क्या i से उसका कोई लेना देना नहीं है intensity से लेकिन अगर मैं बात करूँ कितने number of electrons निकलेंगे photo electrons कितने निकलेंगे तो ये depend किस पे करेगा देखना कि यहां से जितने ज़्यादा photons आएंगे वो उतने ही ज़्यादा electrons से टकराएंगे और जितने ज़्यादा electrons से टकरा के उनको energy देंगे तो उतने ही ज़्यादा electrons बाहर निकल सकते हैं मतलब number of photo electrons की value पूरी तरह से depend करेगी number of photons पर clear है क्या ? number of photo electrons पूरी तरह से depend करेंगे photons पर और number of photons जितने ज़्यादा आ रहे हैं intensity भी उतने ज़्यादा मतलब मैं बोल सकता हूँ ये i पर depend करेगा clear तो number of photo electronics intensity पर depend करेंगे stopping potential frequency of statistics memorize तो इस सोर्स से चारो तरफ लाइट निकल रही है कि लिए रही है और इसके चारो तरफ अगर मैं D-redease का स्फेर माल लूँ तो इस पूरे स्फेर पर लाइट गिर रही है तो ये पी पावर पूरे 4π D-Sqare पे गिर रही है तो पर यूनिट एरिया पर कितनी हो जाएगी पी अपॉन 4π D-Sqare मतलब मैं बोख सकता हूं intensity जो है इन्वर्सली proportional है d square अब बोला है इसने d को half कर दिया अगर d को half कर दूँगा तो intensity four times हो जाएगी मतलब d को half करने से intensity four times हो गई है लेकिन उससे photon की frequency पर कोई फरकने पड़ेगा intensity दिक्री जाएगी है मतलब overall caution में intensity को four times किया गया और बोला गया है कि बाकी चीजों फेफेक्ट बताओ तो जिखो intensity four times होगी तो number of photons भी proportional है four times हो जाएगी but stopping potential का intensity से कोई लेना देना नहीं है तो वो सेम रहेगी तो number of photons four times and stopping potential will remain same तो correct answer हो जाएगा हमारे पास fourth option होके उम्मीदा सबको अच्छे से clear हो गया हो गया है next बढ़ते हैं हम question number 18 की तरफ 19 की तरफ 19 में क्या बोला है a conducting square loop of side L and resistance R moves in its plane with a uniform velocity be perpendicular to the one of its sides ठीक है a magnetic induction be constant in time magnetic field देखना constant बोला है time varying नहीं है pointing perpendicular into the plane of the loop then the current induced in the loop current की value पूछिए इसमें कितनी हैं और है तो वो किदर direction क्या होगी उसकी okay देखो ज़रा तो जैसे ये magnetic field है हमारे पास ये है सुरुआत में यहाँ loop जो की V velocity से आ रहा है अभी इसमें कोई flux pass नहीं हो रहा तो flux pass नहीं हो रहा तो flux change नहीं हो रहा flux change नहीं हो रहा तो current की value 0 क्यों क्यों क्योंकि current आता है induced current magnetic field में magnetic flux में change होने की वज़े से ठीक है तो जैसे यह flux change नहीं हो रहा current की value 0 जैसे यह इसमें इंटर होने लगेगा जैसे यह इसमें इंटर होने लगेगा जब यह इसमें इंटर हो रहा होगा तो इस वाले region से यह area इसमें इंटर हो चुका है तो flux बढ़ा अब जैसे अंदर जाएगा तो flux बढ़ा अंदर पास होने वाला flux बढ़ा है तो lens loss से ये बढ़ने का approach करेगा तो बढ़ने का अंदर की तरब बढ़ने का approach करने के लिए current इसमें anti-clockwise flow होने लग जाएगा clear है क्या अब जब ये पूरा का पूरा अंदर enter कर गया अब इसमें flux अगर लिखूंगा तो be into area ये हो जाएगा अब ये आगे move कर रहा है अंदर है पूरा का पूरा flux change नहीं हो रहा तो flux change नहीं हो रहा तो EMF नहीं आएगा current की value 0 अब जब ये फिर से बहार निकलने लगेगा इस region से तो यहां देखो अंदर जाने वाला flux घट रहा है तो land law से ये घटने का support करेगा तो current ये flow कराएगा clockwise clear है क्या तो हम बहुत सकते हैं जब ये enter कर रहा होगा एक तो तब यहां पर current आएगा anti-clockwise में जब ये अंदर है तो कोई current नहीं आएगा क्योंकि flux change नहीं हो रहा जब ये emerge करेगा तो फिर से current आएगा इसमें high clockwise में क्योंकि current बेसिकली जो है वो flux का oppose नहीं करता है वो flux में change का oppose करता है अब option देखें हमसे यहां पर जो caution बोला है उसमें बात की गई है उस instant की जब ये loop magnetic field के बीच में मतलब ये वो region है जब इसमें flux change हो ही नहीं रहा तो flux change नहीं रहा तो current आएगा ये नहीं answer आजाएगा इसमें फूर्थ option no current will flow ओके next question देखें question number 20 बोला है for the pivoted a cylindrical rod of length L as shown in the figure the angular velocity as the wire reaches the vertical position after being released in the horizontal position ठीक है कि ये अभी horizontal position में rod रखी हुई है और ये यहा LY4 से pivoted है ठीक है ये इसका center of mass यहाँ कहीं होगा इधर से LY4 पर clear अब इसको release कर दिया तो omega initial कितना है 0 अब release करोगा तो gravity की वे से नीचे आए अगर ये vertical हो गई तो finally center of mass यहाँ से यहाँ पहुच गया नीचे LY4 पर तो इसको कुछ ना कुछ rotating kinetic energy मिल जाएगी अब ये rotational kinetic energy आएगी कहाँ से तो basically अगर हम देखे तो center of mass यहाँ नीचे आगया तो हम कह सकते हैं कि potential energy में जितना भी loss हुआ वही kinetic energy में convert हुआ है मतलब loss in potential energy equal to gain in rotational kinetic energy rotational ही क्यों क्योंकि rods हिंज पॉइंट के अबाउट pure rotation कर रही है किसी तरह का translatory motion नहीं है तो देखते हैं बई potential energy में loss कितना हुआ mgly4 नीचे आया है तो mgly4 clear rotational energy क्या लखी जाएगी half i omega square अब i क्या ले i हम उस point के about लेते हैं जिसके about rotation हो रहा है यह rotation जो हो रहा है वो इस point के about हो रहा है clear तो इस point के about i find करना पड़ेगा तो देखो यह i find करना है यह i c um पता है हमें ml square by 12 यह distance d भी पता है तो i की value हम लिख सकते हैं i आएगा यहां से i c um plus m d का square तो l square by 16 यह value यहां रख दो mgly4 equal to half i की value हो जाएगी ml square by 12 plus ml square by 16 into omega square solve करते हैं m सब में से गया एक l गया तो gyl 4 से यह जाएगा हमारे पास 1 by 2 4 से यह जाएगा हमारे पास 3 times यह 4 times omega square तो यह बन गया हमारे पास omega square equal to 24 gy7l तो omega की value आजाएगी under root 24 gy7l correct answer हो जाएगा हमारे पास third answer next question की तरह बढ़ते हैं section D integer types question है हमारे पास देखते हैं question number 1 बलाए two blocks of mass 3 kg and 6 kg respectively are placed on a smooth horizontal surface they are connected by a light spring of force constant k equal to 200 newton per meter initially the spring is unstressed initially कोई भी expansion compression नहीं है the indicated velocity are imported on the blocks ठीक है भी velocity बता दिये इसने maximum extension of the spring की maximum extension जो भी इतना होगा ठीक है भी देखना तो इस तरह की caution के basically standard तरीका standard result आते हैं जो हमें यादी भी रखने होते हैं क्योंकि मिल जाते हैं question देखना जरह क्या है कि देखो अभी इसकी velocity मान लो इधर B2 इसकी इधर V1 ठीक है center of mass होगा बीच में कहीं उसकी velocity मान लेते हैं VCUA मैं with respect to center of mass बात कर लेता center of mass अगर मैं बात करूँ तो M1 की velocity आ जाएगी इधर V1 minus VCUA और M2 की velocity आ जाएगी V2 minus VCUA और यहां में खड़ाओ अभी इसमें कोई भी compression या expansion नहीं है अब अगर center of mass के respect में मैं देखोँगा तो होगा क्या कि यह दोनों particle अभी अपनी mean position पे clear है क्या और mean position पे तो यहां पर velocity दी इसको भी mean position पे velocity दी तो यह अपनी mean position के about यह क्या करेंगे SHM करेंगे clear है क्या SHM करेंगे same frequency से ठीक है भई SHM करेंगे अब मैं चाहता हूँ इसमें maximum expansion आए तो maximum expansion कब आएगा जब दोनों अपनी extreme position पे दूर चले जाएगे clear है क्या कि यह वाला भी इदर अपनी mean position से अपने maximum amplitude पे आजाए यह natural length यह वाला भी अपनी mean position से maximum position पे चला जाए clear है क्या यह तो हो जाएगा maximum expansion की condition तो maximum expansion में यह भी भी 0 यह भी 0 अब अगर मैं बात करूँ maximum compression की तो maximum compression में क्या होगा यह इदर अपनी mean पे एक्स्ट्रीम पे आजाएगा यह इदर अपनी एक्स्ट्रीम पर आजाएगा और यहां पर भी V0 हो जाएगा क्लिए रखे ठीक है भी यह तो expansion और maximum compression की बात होगए अब मैं energy contribution लगा हूँ तो maximum expansion में क्या लेकूँगा initial total energy क्या होगी initially अगर हम देखे तो total energy की वल kinetic form में कोई potency energy नहीं है तो initial energy हो जाएगी half M1 B1 square plus half M2 V2 square माल लेते हैं इसको V1 dash नाम देते हैं चलो center of mass के respect में तो V1 dash square plus V2 dash square ठीक है final energy की बात करूँ तो finally तो दोनों ही रुख गए जब maximum expansion में देखूँगा तो energy लिखी जाएगी half K maximum expansion का square clear और जब maximum compression में लिखी जाएगी तो भी energy लिखी जाएगी half K maximum compression का square तो मगार ध्यान से देखो तो equation में जब expansion के लिए भी same expression आ रहा है और compression के लिए भी same expression आ रहा है मतलब एक चीज तो clear है कि दोनों में या तो मैं maximum expansion निकालू चाहे maximum compression निकालू मे तीज है clear है क्या तो ऐसे question में maximum expansion या maximum compression दोनों की value सेम आती है और वो कब आती है वो जब आती है जब दोनों की velocity center of mass के respect में 0 हो जाए अब center of mass के respect में 0 है तो ground respect में देखें तो ground respect में क्या हो जाएगी देखो ground के respect में बात करें तो center of mass के respect में 0 है तो ground के respect में क्या हो जाएगी देखो तो one का center of mass के respect में लिखा जाएगा v1 minus vc तो v1 की value हा जाएगी v1c plus vc clear यह first particle की हो गई second particle की क्या हो जाएगी V2C प्लस BC maximum expansion of compression तब मिला जब center of mass के respect में 0 हो गई, मतलब ये भी 0 और ये भी 0 तो ground के respect में अगर देखें तो V1, V2 की value VC, VC के equal हो जाएगे मतलब in the end conclusion ये निकलता है कि ऐसे cautions में maximum expansion and compression same आते हैं और वो उस समय मिलते हैं जब दोनों particle की velocity ground के respect में center of mass की velocity के equal हो जाती है या बोल दो दोनों की velocity सेम हो जाती है clear है क्या, अब कोशन देखते है देखो हमसे पूछा है maximum expansion तो मैं compression नकालो, expansion नकालो एक ही बात है अभी ये instant है, हमें पता है maximum expansion तब मिलेगा जब दोनों की velocity सेम हो जाएगी ये maximum expansion x हो गया इसकी velocity भी इदर v हो गई momentum conservation लगा सकते है क्योंकि friction नहीं है, spring force internal force है, system के लिए तो देखो, initial momentum इसका कितना हो जाएगा, minus 3 इसका कितना हो जाएगा, plus का 12 equal to, final momentum 3 into v, 6 into v, 9 v तो v की value आगई, 1 meter पर सेके मतलब maximum expansion compression के time पे दोनों की velocity 1 meter पर सेकेंड अब energy conservation लगा दो, initial total energy, half m v square plus half m v square ये तो kinetic energy हो गई, initially कोई compression, expansion है नहीं, तो potential 0 finally बात करें तो kinetic energy ground frame में देखें तो ground में कितनी हो गई, half m1 b1 square, half m2 b2 square तो half 9 into 1 का square plus potential energy आजाएगी, half के x square आपकी मर्जी है, आप center of mass frame में solve करो, तो भी same answer आते हैं आप चाहे, ground frame में solve करो, तो भी same answer आते हैं बस अंतर यतना है, center of mass में देखोगे, तो center of mass frame में दोनों particle maximum expansion या compression पर zero velocity अचीव करेंगे, ground frame में दोनों same velocity अचीव करेंगे solve करो अब इसे, तो यह हो गया, हमारे पास half तो सब में से गया, यह हो गया 3, 27 में से 9 जाएगा तो 18 equal to k की value 200 दे रखी x square, तो यहां से x की value आगई 9y, 10, 3, x square की value आगई 9y, 100, meter, तो x की value आगई 3y, 10 meter, यह centimeter में देखे, तो 100 से multiply कर दो 30 centimeter, तो maximum compression या expansion आएगा इसका 30 centimeter, correct answer is the 30, okay, next question देखते है, question number 2, a ray of light is incident on a right angle prism of refractive index root 3, as on the figure, the ray of light is reflected and reflected at the surface AC, ठीक है भाई, the angle between deflected and deflected रे पूछा, ठीक है भाई, देखना जड़ा question, कि यहां से ray आई, अब यह रही जो आई है, A, B के perpendicular आई है, तो angle of incidence होगे, इसके लिए, इसके लिए जीरो, तो यह angle of reflection भी हो जाएगा, जीरो, बिना deviate वे सीधी पास हो जाएगा, इस surface भी यह normal हो गया, अब यह देखो, यहां से यह ray आई, कुछ partial reflection हो जाएगा, कुछ इसका reflection हो जाएगा, और बोला, इस reflected और reflected के बीच का यह angle calculate करना है, अब देखो, यह 30, यह 90, तो यह 60, तो यह 30, तो i equal to r से यह भी 30, clear, यह 30, यह normal, तो यह 60 हो जाएगा, यह वाला angle, ठीक है, अब देखो, अब reflection की बात करते हैं, तो reflection के लिए angle of incidence 30, angle of reflection r मान लेते हैं, refractive index root 3, smell so लगाते हैं, तो root 3, sin 30, equal to 1 sin r, तो यह sin 30 की value 1y2, तो root 3y2 equal to sin r, r की value आगी 60, तो यह angle आगया 60, यह पूरा का पूरा 90 है, तो यह हो जाएगा 30, तुम अगर ध्यान से देखो, तो reflected और reflected के बीच का total angle 90 आगया, तो correct answer हो जाएगा, हमारे पास 90 degree, ओके, next question देखते हैं, question number 3, question number 3, basically पागल बना रहा है, conceptual question है, शांदर question है, बिना pen चलाए, free के marks दे सकता है, अगर हमें basic point पता है, क्या point देखना है, कि basically इसमें बोला है, कि इबदार electrical potential of inner and outer cells are, कि इसका inner point देरका 10 volt और आउट कर देरका 5 volt, बोला है, center पे potential बताओ, अब potential होता है, क्या है, potential होता है, किसी reference point या जनरली उसे हम infinity लेते हैं, कि infinity से one कुलाम charge को लाने में, जितना work करना पड़ेगा, वो potential होता है, तो हमें center का potential नकालना है, तो मैं infinity से अगर मैं one कुलाम को surface तक लेके आऊँगा, तो यहा potential कितना है, 5 volt, मतलब यहां तक लाने में work करना पड़ेगा, 5 volt, clear, अगर यहां तक लाना है, inner surface तक, तो यहां का voltage कतना है, 10 volt, तो यहां तक लाने में 10 volt हो गया, मतलब infinitive से अगर मैं इस point तक लेके आजाओ, inner cell की surface तक, तो यहां तक लाने में 10 volt work हो चुका है, clear है क्या है, अब हमें यहां से और अंदर लेके जाना है, तो यहां जितना भी डवलू work extra होगा, वो और add हो जाएगा, तो टोटल potential हो जाएगा, लेकिन यह cell है, और cell के अंदर electric field कितना होता है, 0, अब electric field 0 है, तो कोई work करना ही नहीं पड़ेगा, तो यहां से surface से अंदर center तक लाने में कोई work नहीं करना पड़ा, extra w 0 है, तो टोटल work कितना हो जाएगा, infinity से b तक लाने में 10 volt प्लस 0, correct answer is 10 volt, next question देखे, second last question paper का, बुला है, the wavelength of first line of Lyman series of hydrogen atom is equal to the second line of the bomber series for an unknown iron that is hydrogen-like, और Z की value पूछ लिया है, कि बही, अगर हम cells की बात करें, यह 1, 2, 3, 4, यह रख बना रहा हूं है, जनरली यह gap जो होता है, उपर जाने पर decrease होता है, Lyman series की first line यह हो जाएगी हमारे पास, first line of Lyman series, तो यह हो गई हमारे पास first line of Lyman, hydrogen के लिए, के लिए, बामर सीरीज जो है, उसकी second line, तो बामर की second line यह हो जाएगी force 2, अब देखो, hydrogen के लिए, इसका lambda और बामर किसी unknown के लिए, इसका lambda कोशनदा गोला है same, इस वेवलेंड जो है, दोनों के लिए same है, तो Z की value पूछी है, कोई दिकत नहीं है, तो जब hydrogen के लिए लिए लिकेंगे, 1 by lambda equal to R, 1 का square, 1 upon law N, N का value 1, 1 upon NL square minus 1 upon NH square, यह तो hydrogen के लिए लिए, जब unknown Z के लिए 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 1 upon lambda R, Z square, उसके लिए 1 upon NL square, जो कि यह lower state तो है 2 और higher 4 तो 1 upon nl square minus 1 upon nh square solve करते हैं इसको दोनों equal and same है पराबर कर दो तो यह आ जाएगा हमारे पास 1 minus 1y4 3y4 equal to यहां से यह बनेगा z square into 16 1y4 minus 16 यह हो जाएगा 12 by 4 into 16 तो 4 से 4 गया यह हो गया 48 equal to 12 z square z square की value आ गई 4 मतलब z की value 2 आ गई मतलब वो जो unknown iron जो है न बिसिकली वो helium iron ओके परेक्ट आंसर हो जाएगा 2 last question देखते है paper का जीनर डायोड का question दे रखा है basically यह voltage regulator का question है कि जब जीनर डायोड को हम as a voltage regulator काम में लेते हैं तो उस तरह का circuit दे रखा है अब ध्यान दें जीनर डायोड जो है वो always केवल जीनर वोल्टेज पर ही operate करता है अगर voltage जीनर वोल्टेज से कम है तो वो open circuit भेव करेगा उसमें कोई current flow नहीं होगा उसका circuit में होने या ना होने का कोई फाइदा मतलब कोई रोल नहीं है फिर लेकिन अगर जीनर वोल्टेज आ गया तो उस ताइम पर वो operate करने लग जाएगा और जो भी लोड उसके parallel में connected है उस पर constant voltage देगा के लिए कौशन में बोला है हमसे वाज़ता होए जीनर डायोड में से current कितना गया तो हमें यह नहीं पता कि operate कर रहा है तो एक बार मैं माल लेता हम यह operate नहीं कर रहा है operate नहीं कर रहा तो यह तो हो गया open circuit तो circuit कुछ ऐसा बचा 500 ohm 1000 ohm यह 10 volt ठीक है बाई जीनर voltage का voltage देखा 5 volt मतलब इस terminal के across यह 5 volt constant रखेगा अगर operate करेगा के लिए रहे क्या इधर से अगर मैं voltage बढ़ात रहा हूं कि इस पे अगर voltage इसका लोड का voltage है वह है VL अब VL की value 1 volt यह operate नहीं करेगा यह 5 volt अपेट करने लग जायगार, जैसके 5 volt से ज्यादा बढ़नी नहीं देगा, मतलब VL कभी भी 5 volt से ज्यादा नहीं हो सकता था जिनर वल्ड से ज्यादा नहीं हो सकता, अगर यहां calculate करने पर यह 5 volt से कम आ रहा है मतलब जीनर डैोडämänेर नहीं कर रहा है अगर इस पे वोल्टेज 5 बोल्ट से ज्यादा आ गया जो कि पॉसिवल नहीं है मतलब डेफिनिटली उपरेट कर रहा होगा तो पहले तो यह चेक कर लेते उपरेट करें गया तो बोल्टेज जबाइड रूल से अगर मैं यह वील निकालू तो वो आएगा 1000 upon 1500 into 10 बोल्ट तो यह आगे बेसिकली 5 से 3 टाइंज यह 2 टाइंज 25 3 बोल्ट 6.67 बोल्ट जो कि पॉसिवल नहीं है क्योंकि यह जीनर बोल्ट डायोड इस पे 5 बोल्ट से जदा आने ही नहीं देगा बट जब हमने माना की ऑपरेट नहीं कर रहा है तो उस पे 6.6 आ गया ज़्यादा आ गया मतलब डेफिनिटली जीनर डायोड ऑपरेट करेगा इस पे ज्यादा बोल्ट हो नहीं नहीं देगा तो एक चीज तो पता लग गई वही कि सरकिट में जीनर डायोड ऑपरेट कर रह ही जिност आ गया हो जagar है तो इसमें करण डायेगा 10 i.e जिस मेंसे इसमें कितना गया 5 x 1 km है इसर गया तो डेफिनिटली जीनर डायोड में भी 5 तो यह हमारा पेपर डिसकर्शन कंप्लेट हुआ, उम्मिदा सही बच्चों को अच्छे से क्लियर हुआ होगा, सभी बच्चे अच्छे से पढ़ते रहें, मेनत करते रहें, सभी को गुड़ लग, थेंक यू. Good morning students, मैं Dr. Ravi Jangar, यहाँ पर आप लगों को केमेश्ट्री का पीपर सॉल कराऊंगा, कैसे हो आप सब लोग बढ़िया हो, हम लोग यहाँ पर online DTS जो हमारे पीपर चल रहें, उसका major paper number 3, full syllabus paper है, उसे हम लोग डिसकर्स करेंगे, तो स्टार्ट करें, चलो देखो, क्या है, हमें, consider the following set of hydrogen bonds, हमें hydrogen bond के कुछ order, कुछ groups दे रखें, उनको देखके हमें क्या बताना है, correct order of hydrogen bond strength, hydrogen bond strength का correct order हमें इन में discuss करना है, तो देखो, जब भी hydrogen bonding का इस तरीके से order दिया हुआ हो, हमें यह चेक करना है, कि hydrogen कितने electro negative atom के साथ में जुड़ा हुआ है, hydrogen कितने जादा electro negative atom के साथ में जुड़ा हुआ है, जितना जादा होगा, वो hydrogen उतना ही electron deficient होगा, ठीक है, और जितना electron deficient है, वो hydrogen bonding की strength जो होगी, उसके उतनी ही जादा होगी, यह चेक करने के बाद में हम लोग यह देखते हैं, कि जो भी atom, अपनी electron density, उस hydrogen atom के साथ में hydrogen bonding में लगा रहा है, ठीक है, वो कितना जादा, कितना जादा अपनी density donate कर सकता है, ठीक है, तो अगर हम लोग देखें यहां पर, तो oxygen and nitrogen, आप लगों को पता है कि electron negativity oxygen की कित्ती होती है, 3.5 होती है, nitrogen की कित्ती होती है, 3.0 होती है, तो जो hydrogen जितना जादा electron negative atom के साथ में जोड़ेगा, वो क्या होगा, उतना ही जादा electron deficient होगा, क्योंकि oxygen है, nitrogen है, तो वो क्या करेंग होगे, तो hydrogen क्या हो जाएगा, electron deficient, कौन सा hydrogen जादा electron deficient होगा, जो oxygen से जुड़ा हुआ है, जो oxygen से attach है, ठीक है, तो यहां पर हमारे पास में oxygen है, इसकी electron negativity 3.5, यहां पर nitrogen से attach hydrogen है, इसकी electron negativity 3.0, यहां पर again oxygen है, 3.5, यहां पर nitrogen है, इसकी electron negativity 3.0, ठीक है, तो सब पहले हम लोगों ने क्या चेक किया जतनी ज्यादा एलेक्ट्रो नेगेटिविटी उतना ज्यादा हाइडोजन ऐसे तो हाल पिलाल मेरे पास में आडर आ गया कि P & Q जो होंगे वो ज्यादा होंगे R & S से ठीक है अब P Q में कौन ज्यादा होगा र्स में कौन ज्यादा होगा वो हमें डिसाइड करना है माचां हम हाल पिलाल हम यह डिसाइड कर चुके हैं कि P Q र्स दो अगर कैटेकली बना लो तो यह पो चुका अब मुझे जो डूसरा एक्टम जो अपनी इलेक्ट्रो डेंसिटी शेयर कर रहा है उसको देखना है तो यहां पर अगर मैं देखूँ तो यह जर्ण एलेक्ट्रो नेटिविट्टी किति है 3.0 इस नएट्रोजन के एलेक्ट्रो नेटिविट्weald 3.नी और चिर्णए अ right the argon इदर attach है, जिससे covenant bond बना रख्था है, उसने वहाँ पे electron negativity ज्यादा देखनी है ताकि hydrogen electron deficient हो, और दूसरी करद जो donating वाला है, वहाँ पे electron negativity क्या देखनी है, मुझे कम से कम देखनी है तो देखो, जादा इदर 3.5, 3.5, ये 3 है, तो ये बार में, अब इन में, ये 3.0, ये 3.5, सबसे पहले किस को लूँगा मैं, बिलकुल, मैं सबसे पहले लूँगा, P को, P के बार में, Q आएगा, Q के बार में, अब RS में, ये इदर 3.0, 3.0 है, इदर कम किसका है, कम R का है, उस उसके बार में कौन आएगा एस आएगा तो समझ गए होंगे hydrogen bonding का सेधा सा concept strength of hydrogen bonding में जब भी देखनी हो तो पहले क्या देखेंगे hydrogen जिससे covalently bonded है उसकी electro negativity ज्यादा से ज्यादा और जिदर से electron density जिदर से hydrogen bonding बन रही है उधर मैं क्या देखूँगा कि उनकी electronegativity कम से कब जो electron density दे रहा है उनके electronegativity क्या होनी चाहिए कम से कम होनी चाहिए ठीक है तो यह हमारा strength आगया चले आगे next question क्या दे रहा है हमें which of the following is correct चाहर options हमें दे रहा है और उनमें से पूछा है कि कौन सा correct होगा सबसे पहले कहा है s309 contain SS linkage h206-2 contain oxygen oxygen linkage फिर हमें कहा है कि hpo3 whole price में contain phosphorus phosphorus linkage और h208-2 contain sulfur sulfur linkage तो भाईया हम simple सा क्या कहता है हम इनका structure बनाके देख लेए ठीक है पी ब्रॉक में जन्रली केशन है तो s309 क्या कहते हैं हम लोग s309 को यह sulfur trioxide का cyclic primer है sulfur oxide का cyclic primer है इस तरीके से इसका structure बनाता है हम लोग sulfur से attach oxygen oxygen then sulfur है oxygen है इधर sulfur है यह oxygen है double bond O double bond O यह क्या बन गया हमारा S309 S3 sulfur trioxide का cyclic primer क्या यहां पे यहां पे कोई sulfur sulfur linkage प्रेजेंट बेले पास नहीं है भीया कोई sulfur sulfur linkage नहीं है तो कितने हैं भीया एक यहां पे यह दो तीन चार पार छे है टोटल सिक्स SOS linkages मेरे पास प्रेजेंट है ठीक है नेक्स्ट हम लोग देखें S2O6-2 S2O6-2 कैसे मनाते हैं इसका हम लोग structure यह sulfur है sulfur है double bond oxygen double bond oxygen यह O- इसे हम लोग dithionate कहते हैं dithionate ion कहते हैं तो इस structure में क्या कहीं पे भी oxygen oxygen का linkage present है नहीं कोई oxygen oxygen linkage present नहीं है तो यह statement क्या हो गया wrong हो गया अगला HPO3 whole thrice contain phosphorus phosphorus linkage HPO3 का whole thrice structure अगैन हम लोग दिखते हैं यह phosphorus oxygen है phosphorus oxygen है phosphorus oxygen है हर एक phosphorus जो है उस पे double bond O है and OH present है double bond O है and OH present है इधर भी double bond O है and OH present है ठीक है तो यह हमारा trimer बन गया cyclic trimer बन गया meta phosphate का तो क्या इसमें कहीं पे phosphorus phosphorus linkage present है नहीं कहीं phosphorus phosphorus linkage present नहीं है अगला S2O8-2 इसको इसका structure देखते है हम लोग sulfur oxygen oxygen sulfur 8 oxygen मुझे दे रखे है यह structure जो है कुछ इस तरीके से उगर इसे क्या कहते है हम लोग इसे हम लोग कहते है पर-oxy-peroxy-dysulfate आयन लगा देंगे तो क्या इस structure में इस structure में में पास कहीं भी sulfur sulfur bond present है नहीं कोई भी sulfur sulfur bond present लिए बलकि oxygen oxygen per oxide bond present है तो यह statement भी क्या हो गया हमारा रांग हो गया ठीक है समझ में आ गया होगा चले हम लोग आगे next question पर मुख करें बिलकुल बिलकुल next देखो इस certain first order reaction has a rate constant k equals to 2.1 into 10-5 हमें rate constant दे रखा है उसकी value दे रखी है temperature कितना दे रखा है 355 Kelvin दे रखा है 355 Kelvin if the activation energy for this reaction is 135 kilojoule activation energy की value दे दी calculate the value of rate constant in second inverse at 550 Kelvin एक temperature पे मुझे rate constant की value दे दी दूसरे rate दूसरे temperature पे मुझे rate constant की value पूची है क्या यूज करेंगे Wendorf equation क्या क्याता ही है कि ln k2 by k1 is equals to activation energy निक्नो और divided by r यह हो जाएगा नीचे 1 upon t1 minus 1 by t2 ठीक है solve करें इससे हम लोग आगे देखें हम लोग तो ln k2 natural log ने रखा है हम लोग ने आरनेस equation से हम लोग इससे solve कर रहें यह लिख सकता हूं मैं log of k2 by k1 is equals to ea जो भी मुझे activation energy दे रखें divided by 2.303 into r इधर मैं लिख दूँगा t2 minus t1 upon t1 into t2 ठीक है और यहां पर values देखें हम लोग हमें k2 जो दे रखा है k2 की value क्या है हमारे लिए calculator value of rate concept यह हमसे पूछा गया है यह हमसे पूछा गया है k1 की value k1 की value हमें दे रखी है 2.1 into 10 is the power minus 5 second inverse मुझे इसके बाद में temperature बिलकुल t2 जो temperature है वो मुझे दे रखा है 550 Kelvin 550 Kelvin मुझे T1 temperature दे रखा है कितना दे रखा है 355 Kelvin 355 Kelvin इसके लाबा activation energy की भी value दे रखी है ea की value दे रखी है कितनी 135 kilo joule मतलब into 10 की power 3 joules लिख रहता है हम लोग और r की value बिलकुल कितनी है 8.314 यह हम लोग काम में लगे तो यह सारी values हम लोग k2 calculate करना है k1 की value 2.1 into 10 to the power minus 5 2 into 10 to the power minus 5 बिलकुल यही दे रखा है हमें and it is equals to ea ea की value हमारे पास में है 135 kilo joule 135 into 10 is the power 3 यह kilo joules upon 2.303 into 8.314 multiply by T2 T2 की value है कितनी दे रखी हमें 55 kilo Kelvin और यह 355 550 minus 355 multiply by adder 550 into 355 यह सारी calculations जब हम लोग करेंगे कि log k2 by k1 की value जब हम लोग देखेंगे तो हमारे पास में यह सब होने के बाद में आएगा 7.04 और यहां पे हम लोग k2 divided by 2.1 into 10 की power minus 5 it is equal to anti log anti log किसका 7.04 का यह हम लोग solve करेंगे तो k2 की value मेरे पास में 231 कितनी आ जाएगी 231 तो देखें हम लोग यहां पे कौन सा option यह रखा है 231 मतलब 230 approximately बोल सकते हैं हम लोग बिल्कुल third option आ जाएगे तो कुछ नहीं हम लोगोंने RNS equation को use करते हुए दो different temperatures के उपर दो different temperatures के उपर k2 k1 की values रखी यह की value निकाले और solve कर दिया चले next बिल्कुल यह next question है which of the following will have highest freezing point at one atmosphere one atmosphere पे highest freezing point उचाया बुक से क्या क्या देखा मुझे 0.10 molar NACL 0.1 molar BACL2 0.1 molar sugar solution 0.1 molar FECL2 देखो depression in freezing point की बात करें delta Tf depression in freezing point delta Tf किसके इकवल होता है kf into molarity into venta factor iota यहाँ पे kf की values जो भी मेरा solution होगा water रगान है तो obviously इसने चारों के लिए kf क्या होगा constant होगा यह constant है molarity देख लो वो सबकी मुझे same दे रखी है मतलब यह factor भी क्या है constant है मुझे क्या करना है मुझे i की value देख ले है तो NaCl के लिए i की value NaCl के लिए i की value कितनी हो जाएगी 2 क्यों क्योंकि वो 2 ions में dissociate होगा Na plus में Cl minus में इसी रखी के से 0.1 super solution क्या वो कोई ions बनाएगा नहीं बनाएगा तो i की value कितनी होगी 1 होगी 0.1 molar BaCl2 BaCl2 ions कितने होगे इसमें totally 3 ions होगे ApCl2 उसमें totally 3 ions होगे तो अगर मैं इन सब values को देखूँ तो मेरे लिए delta tf की value है delta tf की value वो सबसे minimum किसमें आएगी मतलब depression जो हो रहा है phasing point मेरा वो सबसे कम किसमें होगा सबसे कम भाया सुगर solution में होगा जिसमें iota की value किती है only 1 है 0.1 molar सुगर solution इसमें depression हो रहा है जो वो सबसे कम होगा और सबसे ज्यादा इनमें depression मतलब मेरा freezing point सबसे नीचे चला जाएगा लेकिन मुझसे क्या पूछ है freezing point के highest value तो highest value delta tf जिसके लिए सबसे कम होगा freezing point उसका क्या होगा सबसे ज्यादा होगा 0.1 molar sugar solution मतलब इसको अब लोग एक और example के रूपे भी कर सकते है मान लोग water ले रहते है हमने जूभी हमारा solution ले रहते है और water का freezing point किता होता है 0 degree centigrade 0 degree centigrade इसका freezing point होता है तो जब depression होगा 1 की वज़े से जब i की value 1 है तो जो भी depression आ रहा है मेरी पास में kfm जो second है उसके लिए जो मेरा delta tf आएगा delta tf वो कितना आएगा only kfm bhcl2 इसके लिए delta tf कितना आएगा मेरे पास में 3 kfm fourth वाला delta tf कितना आएगा यहां पर मेरे पास fecl2 दे रखा है तो यह भी आएगा मेरे पास 3 kfm यह values मुझे दे रखी है अभी delta tf क्या होता है delta tf depression in freezing point क्या होता है कि जो भी मेरा solvent था freezing point of solvent minus freezing point यह temperature of freezing point of solution ठीक है यह solvent का है यह solution का है delta tf यहां से साफसा पता चलना है delta tf की value जितनी कम होती है freezing point क्या होगा इतना ही जादा होगा जो कि मेरा यह वाला है second option ठीक है चले हम लोग आगे next दीक है consider the following redox reaction occurring in acidic medium acidic medium में यह कोई reaction हो यह redox reaction हो रही है वो उसके लिए हमसे पूछा unknown standard reduction potential unknown मतला इसकी value पूछी है इसकी value पूछी है बहुत simple है भाया हम लोग S law पढ़ते है धर्मों में S law जो कि यह कहता है कि कोई भी process अगर मैं एक ही step में करूँ या फिर मैं उसको various different steps में करूँ एक step में कर सकता हूँ या भी different steps में कर सकता हूँ तो जो total energy होगी जो भी energy होगी वो equal होगी किसमें अगर एक step में करूँगा तो जो भी energy लग रही है it would be equal to अगर मैं उसको different different steps में करूँ तो उन सारे steps का sum वो equal होगा तो देंको हम लोग कुछ ऐसा ही करने जा रहा है हाँ पर है हम लोग यह लिख लग है हम लोग अलग से BRO3- यह किसमें change हो रहा है वो further change हो रहा है BR2 में और एक बार हम लोग इसको directly ही किसमें change कर रहा है BR2 में change कर रहा है तो मैं इसको मान लेका हूँ मैं यह process मेरा delta G क्या मान लिया ? delta G1 इससे क्या मान लिया ? delta G2 तो obviously delta G जो होगा it would be equal to delta G1 plus delta G2 delta G1 plus delta G2 के equal होगा अब delta G की values देखो क्या लिख सकता होगा यहाँ पर minus NFE E0 लिख देता है इसको हम लोग delta G1 क्या होगा ? minus N1 बोल देता है इसको F2 constant है हमारा upon E01 1 ऐसे ही जो delta G2 होगा इसकी value क्या होगी मेरे पास ? minus N2 F E02 N2F E02 अब N की values यह भी देख लोगा है हम लोग कैसे देखेंगे ? यहाँ पर देखो BR का Oxidation State BR का Oxidation State calculate करोगे तो यह 3 oxygen present है minus 1 charge है तुमारे पास में यह आएगा plus 5 यहाँ पर BR का Oxidation State कितना है अपने पास में ? plus 5 BR O minus यहाँ पर Oxidation State कितना है BR का ? plus 1 BR 2 में BR 2 में जो Oxidation State of Bromine का वह कितना है ? 0 तो जब मैं 5 से 0 लेकर जा रहा हूँ 5 से 0 लेकर जा रहा हूँ तो मेरे पास में N की value क्या हो जाएगी ? 5 F तो है ही और इसका E0 होजे calculate करना है 5 F E0 ठीक है न ? N की value हमारे पास में यहाँ पर 5 है E0 हमें calculate करना है जब मैं किवल BR O 3 minus से BR O minus BR O 3 minus से BR O minus तो यहाँ पर Oxidation State Oxidation State में चेंज कितने का हुआ है ? 5 से plus 1 में जा रहा है तो चेंज हुआ 4 का तो N की value के आगे मेरे पास यहाँ पर minus 4 into F और E0 E0 की value दे रखे मुझे 1.5 ठीक है ? यहाँ पर आजाओ यहाँ पर आजाओ प्लस 1 से प्लस 1 से कहाँ पर जा रहा है ? हम लोग 0 पर प्लस 1 से 0 पर जा रहा है तो N की value कितनी हो गई ? 1 1 minus 1 into F into E0 की value दे रहे कि मुझे 1.6 1.6 दे रहे कि यह सारी values हम लोग वहाँ पर फोट करता है हमारी equation में क्या बोल देंगे ? minus minus 5 into F into E0 it is equals to delta G1 की value कितनी रहे पर देंगे ? minus 4 into F into 1.6 1.5 देंगे ? 1.6 नहीं 1.5 plus delta G2 के लिए value किती दे रहे रहे है यहाँ पर है अपने पास में minus 1 into F into 1.6 जो faraday constant है उसको हम लोग हटा देते हैं तो मेरे पास में आ गया यह minus भी हम लोग हटा देते हैं तो यह आ गया 5 E0 it is equal to 4 into 1.5 4 into 1.5 plus 1 into 1.6 भाया 4 into 1.5 किता होगया ? 6 6 plus 1.6 6 E0 की value आ गही मेरे पास 6 plus 1.6 यह होगया 7.6 6 divided by 5 1.5 1.5 1.5 2 1.5 1.5 1.5 2.5 इसमें एनने सी एल टाइप जुनिट सेल है इफ एक्टम्स फ्रॉम दे एज सेंटर अलॉंग एक्सिस कनेक्टिंग दो पॉसित एज सेंटर और प्रिस और रिमोग एक्टिंट अपरिकल फॉर्म पर रिमेंटि इस अधूर भी ठीक है देखो भया करने से पहले हम लोग पहले ऐने सील का जो स्ेक्टिर होता है उसे दीख लीतक है हम लोग क्या होता है यह हमारा एक तो इनिट अल हम लोगों ने बनायि अूर इस इनिट सेल में इस उनिट सेल में सारे के सारे जो कॉषई है सारे के सारे corners कितने corners होता है 8 होता है उन 8 corners पे chlorine atom प्रेजन धैम मताब chlorine atom और sodium atom और यही जो chlorine है A B टाइब गोर्ण रखा तो A किस के लिए है अपने पास sodium के लिए है B किस के लिए है में पास chlorine के लिए है तो सब्से पहले chlorine atoms की बात कर रहा हूं वो सारे के सारे corners पर प्रेजेंटे तो 8 into 1 by 8 सारे के सारे फेस सेंटर पे कितने होता है सिक्स होता है हर एका कॉंटरीशन कितना होता है 1 by 2, so 6 into 1 by 2, total कितना हो जाएगा ये, 1 plus 3 मतलब 4 आ गया, कितना आ गया, 4, एने प्लस की अगर में बात करूं, कहां कहां पे प्रेजेंट होता है, तो एने प्लस के होता है, वो अक्ता हेड्रल वाइड्स में होता है, और अक्ता हेड्रल वाइड्स मतलब हर एक जो मेरी एज है, ये जितनी भी एज है, उन एजेज के सेंटर पे, मेरे पास सोडियम आयन प्रेजेंट है, प्लस एक जो सोडियमाइल होगा वो बीच में बॉडी के जहां पे सेंटर होता है जो भी मेरे इसका सेंटर होगा वहां पे प्रेजेंट होगा प्लस एक जो है वो मेरे पास सेंटर में प्रजेंट है तो इस तरीके से इसको भी सॉल करता है यह तो यह तो नॉर्वल बात है जो भी नॉर्वल था लेकिन अब क्या बोल रहा हो अब हम लोग आगे दिखते है ओपर पर ना फंग एक्सरा अर्टल शान इंट आखुम नगा यहां से ज्गया मैं इस एज के संटर पर उसकी इकदम उप्वोजिट एज सेंटर जो है इसकी एक्दम ओप्वोजिट एज सेंटर यह तो इस पे परेजन जो एकम्स थे उस प्रेजेद के प्रेज़ने में लिखे राते हैं। केवल सोडियम आ रहा है हमारे पास में। मतलब कि यह मेरा सोडियम जैसा है, यह मेरा क्लोरीन जैसा है। अभी 10 atoms present है into 1 by 4, edges के center पे हैं, plus 1 into 1, एक जो भी मेरा body का center है, वहाँ पे present होगा, और जो B है, बी कहाँ पे present होगा, वो सारे के सारे वैसे ही हैं, जैसे पहले है, उन पे कोई disturbance नहीं हुआ, तो यह कितना आगया मेरे पास, यह आजाएगा मेरे पास A, जो है वो 7 by 2, A, 7 by 2 है, और B जो होगे, वो 4 होगे, calculate करूँगा, A, 7 by 2 और B, 4, इसको एक simplest ratio में, empirical formula पूछा है, मतलब simplest ratio, पूछा है मुझसे, simplest formula अगर हम लोग देखेंगे, तो यह आएगा A, 7, B, 8, क्या आएगा, A, 7, B, 8 आएगा, जो कि मुझे second option दे रख रहा है, ठीक है, सामझ में आगे होगा, NACL का structure देखा हम लोगों ने, NACL में AV solid दे रखा है, तो उसमें कहां कहां से atom रिमूब किया है, उनको देखकर हमने नया formula बनाया, और उसके simplest ratio में देखेंगे, हम लोगों ने answer ने बनाया, बहुत ही simple question है, चले हम लोग आगे, चलो, next देखते है, what is not true about APCO whole 5, कुछ statements दे रखा है, APCO whole 5 के बारे में, क्या क्या दे रखा है, iron pentacarbonal कहते हैं, oxidation state of AP is 0, AP के oxidation state 0 है, it is trigonal by pyramidal geometry, it is an inner orbital complex, it is paramagnetic, खीक है बहिया, एक एक करके देख लेता है, उससे पहले तो मैं बता दू कि जो भी ligands होते हैं, उनको हम लोग दो categories में देखते हैं, कुछ weak field ligand, कुछ strong field ligand, और जो CO होता है मेरा, carbonil, वो एक strong field ligand होता है, कैसा होता है, strong field ligand, तो देखो, सबसे पहले यहाँ पे मैं FE, FE, CO whole 5, मैं FE की oxidation state देखो, तो क्या carbonil पे कोई charge होता है, नहीं, carbonil पे कोई charge नहीं होता है, 0 charge होता है, तो FE यहाँ पे oxidation state जो है, FE की वो क्या है, 0 है, बिल्कुल, तो यह बिल्कुल correct है, oxidation state of FE is 0, आगे, अगर हम लोग इसका configuration देखें, तो क्या लिख सकते हैं, हम लोग यहाँ देखें, इसका configuration की AR, उसके बाद में, कितने atoms, कितने atoms present हैं, मेरे पास D में, 3D6, 4S2, ER, 3D6, 4S2, यह इतने electrons मेरे पास है, इनको हम लोग अब देखते हैं, यह मेरा D orbital, क्या है मेरे पास यह D orbital है, तो D orbital मेरे मेरे पास में पाच इसके बाद में मेरे पास में क्या है एक पी आर्बिटल इसे मैं इसे मैं 3D कह रहा हूं इसे मैं 4S कह रहा हूं और इसे मैं 4P कह रहा हूं तो यहां पे जब इनिशिली इलेक्रोंस प्रेजाट है मेरे पास केवल कोखे टोखे लेकिन अब जब इसको अप्रोच करेगा तो क्या होगा भाया Sijok एक strong field ligand है वो सारे के सारे electrons को क्या कर देगा pairing कर देगा pairing करेगा तो हम लोग जब ligand इसको approach हुआ है तब क्या condition है उसको भी देखलेगे जो condition मेरे पास में ये है कि अब सारे के सारे electrons pair हुई चुछे Repeat total eight electrons है मेरे पास तो यहांगे हम लोगों नहीं यह बना दिया यह मेरा वही एस और्बिटल यह मेरा पी और्बिटल है तो अब जो भी कार्बोनिल अपने इलेक्रोंस देगा शेरिंग के लिए जो कॉर्डिनेट बॉंट बनाएगा वो हम कहां कहां पे रखेंगे यह कंगे वो हम लोग यहांपर रखेंगे किसमें एक आडि यहांपर और्बिटल फिर एक एस औरृबिटल काम मेरे लेंगे कैसा? DSP3 DSP3 का मतनब DSP3 का मतनब जो structure होती है वो trigonal trigonal bi mm pyramidal केते है frightened by pyramidal और ये in a orbital है कि outer orbital है ति हम लोगोंने कभिलिया हमने in a वालगी के बार मिल दिक Chief में इनर वाला जो शेल है उसमें से दी ओर्बिटल कि लिए तो इसन इनर आर्बिटल कॉम्प्लेक्स कैसा है इनर ओर्बिटल और क्या ये पैरा मेगेनिक है नहीं सारे कैसा या है तो इसकी फिर फिर दपिर उट्रक में को दिखते हैं नहीं है यह तो क्या है मेरी पास डाइमगनेटिक है चले हम लोग आगे, समझ भी आगया होगा, चलो, बोट करता है हम लोग, next way, in the reaction sequence, ओके, ये बुझे दे रखता है, ठीक है, आप लोगों को पता होगा, कि कार्बोनिल का प्रोटेक्शन करवाता है हम लोग, एलकोहल से प्रोटेक्शन करवाता है, एलकोहल ही नहीं, हम लोग थायोल भी ले सकता है, थायो एलकोहल भी ले सकता है, उनसे भी हम लोग कार्बोनिल का प्रोटेक्शन करवाते हैं, तो देखो, सबसे पहले क्या बनेगा मेरे पास, ए क्या बनेगा यहाँ पे, ए बनेगा, इस कार्बोनिल का प्रोटेक्शन करवाता है हम लोग, तो सलपर हम लोगों ने बाहर कर दिया एसरी कंडिशन के अंदर यह होता है उसके बाद में मुझे क्या दे रखा है मुझे दे रखा है है एच्टू निकल और हीटिंग कंडिशन दे रखा तो जब भी निकल दे रखाओ या फिर रैने निकल दे रखाओ मुझे और एक्टिविटेट फॉर्म है निकल की तो च्या होता है यह कार्बन सल्फर का बांड हम लोग ब्रेक कर देता है और हाइड्रोजन हाइड्रोजन प्लस क्या बन जाएगा मेरे पास वापस से जो मैंने एल्कोवल या कहतो थायो एल्कोवल दिया था मैंने वो मुझे वापस रीगें हो जाएगा भाहिया ध्यान देना थूड़ा सा तुम लोग को क्लिमेंशन रेडेक्शन पढ़ते हो तुम लोग वुल्प किष्णर ऐसेडीक मीडियु में कर वाते हो ये वि एक वैसाही तरीका है कार्भो दिल को सीयच्ट्ू में चेंजच रइने का किससे लिगक कर देह हम लोग सारफष्ण साथ के लिंग सार्फ oneselfहिया तैस्ट काल की टढ़ एक साह्साट की टबर बनाते हैं उसके बाद में हैने निकल या फिर नॉर्मल निकल एच्टू की प्रजेंट में उस बॉंड को ब्रेक करते हैं मेरे पास एच्टू बन जाएगा कार्बोनल की जगे ठीक है तो ध्यार लगना इसको इंपोर्टेंट मैंकर रही है सैके अपने पास में बन जाएगा हमसे प्रोड़क भी ही कुछ है एक तरीके से देखे तो हमने पहले स्टेप प्रोटेक्शन कर रहा है फिर हम लोग क्या करवा रहे है बट हमें कार्बोनल नम मिल के सी एच्टू मिल रहा है चलो ने चलते हैं हम लोग दप्रोड़क रफ एचेड केतलाइज हाइड्रोलाइस सवच अभ दे कंपान्ट पी क्यू पी एच्टू का हम लोग क्या करवा रहा है हाइड्रो लिसिस करवा रहे एसेग कंडीशन में बिल्कुल एसेडिक अगर मैं इसका हाइड्रोलाइस करवाओ hydrolysis करवाओं तो क्या बनाओंगा एस्टर दे रखा है मुझे ये एस्टर तो एस्टर से एक तो ये एल्पोहल बनेगा एक मेरे पास इस तरह acid बन जाएगा COOH एक बन गया मेरे पास इस तरह alcohol इधर मैंने बना दिया acid इसी तरीके से इसी तरीके से जब इसका hydrolysis करवाओंगा तो मेरे पास बना ये OH साथ में इधर भी मेरे पास एक acid बन जाएगा बिल्कुल अब इसको देखना हो ये टॉटमराइज करवा सकते हैं हम लोग बड़ी आसानी से हो जाएगा क्या बनाइए टॉटमराइज करने पर एक ketone बन गया एक ketone बन गया टॉटमराइज करवाने और इसको अगर मैं टॉटमराइज करवा हूं आगे तो क्या बन जाएगा मेरे पास ये बन गया 1,2,3 एक aldehyde बन गया एक ketone बन गया एक aldehyde बन गया जो सारे कार्बोनल होते हैं वो सारे टैस देते हैं तो 2,4 DNP के साथ में ketone भी टैस देगा aldehyde भी टैस देगा तो हम लोग 2,4 DNP को काम में नहीं ले सकते हैं दोनों को डिफ्रेंशेट करने के लिए पैलिंग सॉलूशन काम में ले सकता हूँ क्या बिलकुल पैलिंग सॉलूशन जो होता है वो ndehyde टैस देटे हैं लेकिन ketone नहीं देते हैं ketone नहीं देते तो बिलकुल हम सेकंड़ वाला काम में ले सकते हैं डिफ्रेंशेट करने के लिए यहां पैलिंग सॉलूशन और झालकुल पैलिंग सॉलूशन में आप लोगोंसे एश्टर का हाइड्रोलिस भी पूछ लिया इसी क्योशन में आप से कार्बोनल को डिफरेंशियेट करने के जो टेस्ट है उन से रेलेटिड क्योशन भी पूछ लिया ठीक है चले आगे हम लोग समझ में आया होगा आप लोगोगो नेक्स देखो क्या दे रखा है हमें कंसेडर फॉलविंग सीक्वेंस ओके ओके कुछ रीक्षियंस हमें दे रखिए तो देखते हैं सबसे पहले टॉलिविंग से स्टार्ट करता है हम लोग यहां पर लिखता हूं मैं तो नाइट्रेशन करवाना है नाइट्रेशन अगर मुझे करवाना है तो चैसा डायरेक्टिंग रूप होता है यहां पर जो प्रॉडक्ट बना दूँ यह जो मेरा बन रहा है वो मैं ने नाइट्रेशन करवा दिया चैसलों करवाना ता मुझे दे रखा है क्लोरीनेशन करवाना है हम लोग लेकिन अब अब दो प्रेजयन दे पास इसका मइनस R लगता है माइनस R लगता है और यह कैसा directing होता है यह meta directing होता है वहीं पे CH3 उसका hyperconjugation लगता है क्या लगता है hyperconjugation और वो कैसा directing होता है वो ortho and para directing होता है ortho and para तो देखो भीया अब जब influencer मैं करवाओंगा तो मैंने clinician करवा दिया यह CH3 था, यहाँ पर मैंने क्लोरीन लगा दिया और यहाँ पर मैंने NO2 अटेच कर दिया CH3, क्लोरीन और NO2 अटेच कर दिया यह मेरे पास में, स्टार्टिंग में यह मेरे पास A बना यह मेरे पास में अभी तक B बना है अब, next reaction कौन सी अपनी? SNHCl SNHCl और SNHCl क्या काम करता है? Reduction करता है, क्या करता है? Reduction, NO2 को Amine में चेंज करता है, NH2 में चेंज करता है तो हम लोग यहाँ पर बना देंगे NO2 की जगे मेरे पास NH2 आ गया इधर मेरे पास CH3 है यहाँ पर मेरे पास क्लोरीन प्रेटर यह कौन बनाया है? यह मेरे पास में C बन गया उसके बार में दाइजोटाइजेशन दें रखा है NaNo2HCl दाइजोटाइजेशन NaNo2HCl बिल्कुल दाइजोटाइज करवादेंगे इसे हम लोग यहाँ पर वही मेरे पास CH3 यह C-C-L और यहाँ पर बन गया इसका N2 positive C-L- दाइजोटाइजोटाइजोटाइजोटाइज बन गया आगे मुझे रियेक्शन दें रखी है H3PO2 HPH2O2 मतब H3PO2 ही है और यहाँ पर यह क्या आता है यह डाई अजोनियम सॉल्ट को डाई अजोनियम सॉल्ट को बेंजीन में चेंज काता है मतब यहाँ पर मेरे पास हाइड्रोजन अटैच होगा यह CX3 होगा यह Cल होगा और यह यह मेरे पास C बना था यह D बना था यह मेरे पास में E बना है तो देखें हम लोग इसको देखते है क्या option कह रहा है अच्छा हमसे B पूचा है C पूचा है और E पूचा है B क्या बना है हम लोग उने CS3 और तो पे क्लोरी होगा है तो क्या यह हो सकता है फर्श्ट और नहीं यह नहीं हो सकता क्योंकि क्लोरीन कहां पे जोड़ रखा है CS3 की रैस्पेट पे मेटा पोजिशन पे टाइज कर रखा है क्या साइकिंड वाला हो सकता है CS3 और तो पे खलोरो और E 220 क्या थर्ड वाला हो सकता है क्या थर्ड वाला हो सकता है आगे निकी बार में क्या देखना है हमें सी को लेगना यह रहा हमारा था अब अनो 2 की जगे क्या गया एने टू एनो 2 की जगे एनेच 2 आ गया अचा यह था ही नी नी हम लोगों ने कैंसल कर दिया बिल्कुल बागी सबसे में एनेच 2 दे रहा है यहां पर गड़बर कर रखी है इन्होंने कि NH2 के परोस में CS3 दे दिया महिया बल्कि यह तो कहां पर पहरा में था यहां पर इन्हों में आउस्थों पर लगा दिया नहीं यह गलत बात है ठीक है तो पूद भी नहीं होगा बचा सेकंड है और फे क्या हो रहा है दाई अजोरी हम सॉल्ट बनके महां पर है तो सेकंड मे यह मेरा बिल्कुल करेक्ट आंस्वर है यह था मेरा यह मेरा सी है यह मेरा ए हमने भी रिक्षण सीप्मेंश में वही बनाया है चले हम लोग आगे लेकिन भाइया हर पेपर में और मोस्ट हर पेपर में आयू पीसी नॉमेंट लेचा है या फिर इन से रिलेक्टेड आसपास बेसिक से एक क्वेशन जरूर आता है जरूर आता है position दÂब kis-log यहां पर मुझे सारे सारे बेंजन के ऊपर सबस्टिट स्दविशन नहीं है कोई भी फ़नक improv नहीं है सारे के साईके सबस्टिटेंट और जबसटी या फिर फ्लोरीम से सटार्ट करूं दोनों ही तरफ से क्या बुल रहा हूं बैए फ्लोरीम, फिर फिर ब्रोरीम, फिर आयोडिम गूम अधिर पर आयोडिम । दोनों ही तरफ से clockwise ङों या anticlockwise मेरे पास में loquants का जो sum है वह इक्वस आएगा तो जब symmetric position पर यहाँ पर lowest set of lookans equal आता है तो हम लोग क्या देखते हैं? हम लोग जो भी substitute है उनका alphabetical order देखते हैं क्या देखते हैं? alphabetical order तो यहाँ पर fluorine और chlorine में यही तो conclusion हो रहा है कि fluorine से start करें कि chlorine से start करें तो भया क्या देखेंगे? chlorine जो alphabetically पहले आता है तो जो मैं numbering करूँगा वो हो गई 1, यह 2, यह 3, यह 4, यह 5 और यह 6 ठीक है न? fluorine से इदर नहीं होगा, chlorine से उदर जाओगा तो अब देखो naming जो भी alphabetically पहले आरा है उसे हम लोग पहले लिखेंगे तो सबसे पहले लिखेंगे हम लोग 2 bromo क्या लिखेंगे? 2 bromo उसके बाद में 1 chloro, 1 chloro, then हम लोग लिखेंगे 3 chloro, 5 iodo, benzene जो कि क्या दे रखा है मुझे 3rd बाला, ठीक है? लोग से पहले हम लोग functional group को देखता है, functional group यहां पर है नहीं, कोई और double bond है नहीं क्योंकि benzene में हम लोग double bonds होता है, उनकी according नहीं देखते हैं कहां पर कौन सा double bond है, वो मुझे भी नहीं रखा, ठीक है? फिर हम लोग क्या देखते हैं, substituents देखते हैं, कि जो भी मुझे substituent दे रखा है, उनका lowest set of lookands देखते हैं कि उनकी जो भी उसमें मेले पास में substituents हैं, उनकी position का जो सम है, उनके lookands का जो सम है, वो minimum आना चाहिए, बट यहां भी क्या रहा था? इक्वल आ रहा है, जब इक्वल आ रहा है, तो फिर हम लोग alphabetical order देखते हैं कि जो भी alphabetical ही पहले है, हम लोग वहां से start करते हैं, तो इसलिए हम लोग ने कहां से start किया, chlorine से start किया, ना कि fluorine से, चड़े आगे, चलो, next question, which of the following is most stable, और मुझे carb anion दे रखा है, CH3 minus दे रखा है, एक मुझे 3 degree tertiary butyl carb anion दे रखा है, एक CF3 negative दे रखा है, एक CCL3 negative दे रखा है, अब बिल्कुल stability देखा है, हम लोग और carbon anion की, तो क्या देखते हैं, कि electron withdrawing group जो है, वो क्या होना चाहिए, ज्यादा से ज्यादा होना चाहिए, तभी मेरा negative charge क्या होता है, ज्यादा से ज्यादा stable होता है, क्या CH3 negative और इन सब में अधर में देखू, तो तुम लोग सोचोगे कि sir, CH3 answer आएगा, कि sir, fluorine जो होता है, वो highly electron negative होता है, सबसे ज्याद ज्यादा stable होगा, बिल्कुल मतलब तुम जहां तक सोच रहे हो, वो ठीक है कि fluorine की electronegativity ज्यादा है, तो वो खैचेगा electron, लेकिन, लेकिन भाया, fluorine जो है, fluorine और carb anion के बीच में यहाँ पर लगेगा, minus i effect, कौन सा effect लगेगा, minus i, fluorine का electronegativity ज्यादा खैचेगा, बट अगर है, carbon के पास में electron density देने के लिए, तो यहाँ पर test type की bonding होती है, d pi pi back bonding होती है, तो chlorine जो होगा, यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर एक तरीके से resonance होता है, मतलब it is back bonding का मतलब है, कि बिलकुल यहाँ पर यह negative charge है, यहाँ पर partial double bond character आएगे, क्यूंकि chlorine इस carbon से, chlorine इस carbon से electron density अपने orbital, वेकिंडी orbital में ले रहे, तो already bond था, उसके बाद में अप्या होगा, यहाँ पर partial double bond character भी आएगा, तो सबसे ज्यादा stable जो होगा, वो CCL3 negative होता है, क्यों? दूटू, एक तरीके से resonance कह सकता है, और यहाँ पर कह सकता हूँ, दूटू back bonding, बात सावज में आई होगी, अच्छा यहीं पर एक और simple सी चीज है, कई बार वो हमसे hybridization पूछ लेता है, तो यहाँ पर CF3 negative जो है, CF3 negative उसका hybridization SP3 होता है, कैसा होता है? SP3, शेप अगर कोई पूछे, शेप तो क्या कहता है? pyramidal shape होता है, trigonal, by pyramidal shape होता है, sorry, trigonal pyramidal इसका shape होता है, लेकिर एकर CC3 negative को देखे, तो back bonding की वज़े से, back bonding की वज़े से इसका जो hybridization होता है, वो SP2 होता है, कैसा? SP2, और, और, इसका जो shape होता है, hybridization SP2, shape trigonal, planar shape होता है, trigonal planar, और इसका क्या लिखा था हम लोगों ने, हम लोगों ने लिखा था, या बोला था, trigonal pyramidal, तो ध्यान देना भाईया, यह ध्यान देना, बैक bonding की वज़े से ऐसा हो रहा है, एक SP3, एक SP2, trigonal pyramidal, trigonal planar, और हाँ, obviously, due to bank bonding, highly stable, चले हम लोग आगे, next देखता है हम लोग, ओके, फिर एक creation sequence मुझे दे रखी है, सबसे पहले इसके उपर H plus H2O, क्या दे रखा है, H plus H2O, यह मुझे pipe member ring दे रखी है, इस पर H plus H2O दे रखा है, मतलब acidic medium में मुझे क्या करवाना है, hydrolisis करवाना है, तो देखो, सबसे पहले मैं एक कार्बो केटाइन बनाऊगा यहाँ पर, यह मेरे पास में कार्बो केटाइन बनेगा, यहाँ पर H को जोड़ दिया मैंने, अब इस कार्बो जहाँ भी किसी रियेक्शन में कार्बो केटाइन बनता है, रियरेंजमेंट की possibility हम लोग वहाँ पर हमीशा देखते हैं, संबल सा क्याता है, जब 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 कार्बो केटाइन बनता है, तब तब रियरेंजमेंट हम लोग देखते हैं, ठीक है, अभी बिलकुल रिंग एक्सपेंशन हो सकता है मेरे पास, और रिंग एक्सपेंशन होगा, तो एक six-membered ring बना देंगे हम लोग, हम लोगों ने ये जो L-K-I group है ना, इसको इसके उपर migrate करवा दिया, इसमें migrate करवा दिया, तो मेरे पास में ये कार्बो केटाइन बन गया, इसमें फिर से रियरेंजमेंट होगा, और ये बन जाएगा, यहाँ पर, हम बना रेंगे ओ, एक टुओ, एक टुओ, ये ओक्सिजन का लॉन पेर इसमें अटैक करेगा, हम बना रेंगे ओ, एक एक पॉजिटिव, इसमें से एक प्लस एलिमिनेट होकर, ये अलकूहल मेरे पास में यहाँ पर बन गया भूए, यहाँ पर और हम लोगों किया है, यहाँ पर हम लोगों ने तो सिम्पल क्या बना लोगे यहाँ पर बना लोगें, ओफ यहीं की जगे बी आर प्रेजेंट हो जाएगा, पहले प्रोटोडेशन होगा, इस OH पे protonation होगा HBR से, oxonium ion बनेगा, उसमें से H2O बाहर eliminate करेंगे, फिर से वहीं कार्बोकाटाइल और उसके उपर OH ही है, वी आर जो होगा, वो attack कर देगा, उसके बाद में, HBR के बाद में, मुझे, ये tertiary butyl oxide, tertiary butoxide दे रखा है, ज्यान देना भाईया, tertiary butoxide एक bulky base होता है, कैसा होता है, bulky base होता है, या इसके अलावा भी कोई और bulky base दे रखे हो, और हमें ये हमेशा elimination करते हैं, heating condition दे रखी हो, या नहीं दे रखा हो, कैसा भी halide हो, 1 degree, 2 degree, 3 degree halide, अगर इस तरीके से bulky base दे रखे है, कभी substitution नहीं होता, हमेशा क्या करवाता है, हम लो होफमान प्रोड़क्ट कह दू, या पर कह दू, मैं उस जगह से hydrogen निकालता हूँ, जहां पर steric hindrance क्या हो, कम से कम, क्योंकि बल्की base है, बल्की base है, तो hydrogen obviously वहीं से निकालेगा, जहां पर steric hindrance क्या हो, कम से कम, तो यहां पर जो hydrogen निकाल सकता हूँ, एक hydrogen इधर है, या यहां पर है, और एक इधर है, कौन से वाले hydrogen को निकालूँगा, जहां पर steric hindrance कम है, और वो कहां पर है, उफर की करफ है, तो E2 मेकनिजम करवाते हुए, हम लोग यहां पर double bond बना देंगे, आगी बात समझ पर होफमान प्रोड़क्ट बना रहे हैं हम लोग, तो देखो, कौन सा मेरे पास, मेरे पास पर आजाएगा, क्या फर्स बना है, नहीं, सब्सिट्यूशन का चांस नहीं है, अन्दर से बनेगा double bond, नहीं बनेगा, नॉर्मल अगर कोई बेस दे रखा होता मुझे, ऐसे सोडियो मिठोक्साइड, या फिर कोई मिठोक्साइड, कोई भी नॉर्मल कुछ दे रखा होता, एल्कोहलिक के वेच, इस तरीके से तब तो में ज़रूर साइकेंड वाला बना देता है, कि महां पर स्टेबल अल्की बेस दे रखा तब नहीं करते हैं, थर्ड वाला बिलकुल, यहीं बना रहा है, हम लोग थर्ड वाला बाहर की तरफ डबल बनेगा आगी बात समझ में, चले हम लोग आगे, चलो भीया, नेक्स क्यूशन, विच और पॉलवी कंपाउंड विल शो फास्टर एर एसेंटू मैकनीदम, कुछ हैलाइस दे रखे मुझे, फ्लोरील लगा रखा है, फ्लोरील लगा रखा है, ब्रोमील लगा रखा, आइडील लग अगर मुझे एलीफेटिक हैलाइस दे वे होते, कौन से एलीफेटिक, जहां पर जो भी मेरा हैलोजल है, वो किसी एसाइकलिक चेंग से जुड़े वे हो, या फिर सिंपल सा कहते हूं कि एरोमेटिक ना हो, क्या नहीं हो, अरोमेटिक नहीं हो, तो वहां पर हम लोग यह दे होता, R, C, L होता, R, BR होता, और RI होता, तो हम लोग सीधा सीधा वहां पर भाले ही SN1 हो, या SN2 हो, हमेशा ओनलर कहाता है, यह पहले बहां निकलेगा, फिर ब्रोमीन, फिर क्लोरीन, फिर क्लोरीन, फिर फिर फ्लोरीन, बट बढ़ भाया, AR, SN2, यहां पर मेकनिजम थोड़ी इसी अलग होती है इसे हम लोग इपसो सब्सिटूशन भी कहते हैं क्या कहते हैं इपसो आई पी एसो कि जिस एटम के उपर जिस कार्बन एटम पे फ्लोरीन अटेच है वहीं पे कोई नुक्लियोफाइल अटेक करता है अब नुक्लियोफाइल पे चार्ज कैसा नेगेटिव जहां पे अटेक कर रहा है वहां पे उस पोजीशन पे क्या चाहिए उसको उस पोजीशन पर उसको ज्यादा से ज्यादा पॉजिटिव चार्ज चाहिए ज्यादा से ज्यादा क्या चाहिए पॉजिटिव चार्ज चाहिए तो देखो फ्लोरीन की इलेक्ट्रो नेगेटिव बट उतना नहीं आएगा, ब्रोमीन में भी नहीं आएगा उतना, आयोडीन में उससे भी कमाएगा, सबसे ज़्यादा जहां पर positive charge है, मेरा nucleophile वहीं पर सबसे पहले attack करेगा, तो order क्या आएगा मेरे पास, first, second, third, or, इसको थोड़ा सा और detail में हम लोग लिखते हैं, अगर इसक mechanism लिखते हुए, अगर मैं बात करो, तो मैं fluorine को ही लिता हूँ, यहाँ पर नीचे NO2 मुझे दे रखा है, यह मुझे fluorine दे रखा है, और यहाँ पर circle नब बना के हम लोग इस तरीके से यही बना लेते हैं, double bond बना लेते हैं, थोड़ा सा easy रहेगा, fluorine है, कोई nucleophile attack करेगा, कौनसी position पर attack करेगा, ipso position पर, जहाँ पर already कोई atom present होता है, उससे ipso कहते हैं, तो इस position पर यह attack करेगा, यह electron density यहाँ पर move होगे, यह मैंने इस तरीके से बना दिया, negative charge, meson hemer complex बना दिया, क्या बना दिया, meson hemer complex, अब अगले step में, next step में, यह negative charge इधर होता है, fluorine बाहर निकालते हैं, और हम लोग इस तरीके से यह AR SN2 reaction complete करवाते हैं, तो इस पूरी mechanism में जो first step होता है, वही मेरा rate determining step होता है, second step past होता है, first step क्या होता है, rate determining step, तो देखो rate determining step में, मैंने किसी भी group को, भले हो fluorine, chlorine, bromine, iodine, मैंने उसे बाहर नहीं निकाला है, वो molecule में ही present है, fast वाले step में बाहर निकाल रहा है, तो इनकी living group tendency से, living group tendency पे rate कोई लेना देना नहीं है, निक्लियोफाइल कितना पासली अटेक करेगा, जितना ज्यादा ज्यादा पॉजिटिव चांज होता ज्यादा निक्लियोफाइल पासली अटेक करेगा, इसी लिए order हमारे पास ARSN2 में यह है, और यह एलिपेटिक या ख्यादू, नान अरिपेटिक वालों से different order है, पूछ है, हाइबिडिडाजेशन क्या चाहिए हमें, सेम चाहिए, बट शेप क्या चाहिए, different चाहिए, चलो, स्टाइक करता है, हम लोग, NO2+, NO2+, हाइबिडाजेशन कैसा होता है, SP, NO2 का, SP2, NO2-SP2, लेकिन भाईया, क्या बोल रहा है, क्योशन में हमसे पूछ रहा है, क्योशन मे हाइबिडाजेशन, SP3, SF4 का हाइबिडाजेशन, DSP3, और XCF4 का होता है, D2-SP3, ये भी अप्शन गया, क्योंकि सेम हाइबिडाजेशन चाहिए हमको, NH4 positive, हाइबिडाजेशन, SP3, H3O positive, SP3, OF2, SP3, बिल्कुल, ये हो सकता है, अभे बाले में भी हाइबिडाजेशन देख है, SP3 होगा, सल्पेट में, पॉस्पेट में भी SP3 होगा, क्लोरेट में भी SP3 होगा, बिल्कुल, अब दोनों ये ऑप्शन में, हाइबिडाजेशन सहीं आ रहा है, तो अब हम लोग shapes देखते हैं, हमें क्या चाहिए, different shapes चाहिए, तो यहाँ पे shape जो होगा, वो कैसा होगा, tetrahedral, यहाँ पे shape exterior positive का कैसा होगा, pyramidal, trigonal pyramidal भी कह सकता हूँ, pyramidal, और यहाँ पे कैसा होगा, V shape यहाँ पे कहता है, bent shape, V shape यहाँ फिर bent shape, यहाँ पे तीनों SP3 है, वो तीनों का ही, जो shape होगा है, वो tetrahedral होता है, क्या होता है, tetrahedral, तो कौंसा option आगया, भईया, मेरे पास ले, third option, जहाँ पे hybridization same है, but shape उनका different है, चलें आगे, simple solution था, चल, the pair of compound which cannot exist together in a solution is, कुछ compounds का pair दे रखा है मुझे, और मैं मुझे लेखना है कि कौन से वाले, जो set है, वो compound एक साथ, एक ही solution में exist नहीं कर सकते, तो देखे, सबसे पहले वाला NaHCO3 and NaOH, भईया, इस NaHCO3 में, एक acidic hydrogen है, एक H- present है, और यहाँ पर दूसरी दरफ क्या है मेरे पास, base है, acidic hydrogen and base, क्या करेगा, आपस में reaction करेगा, तो यह जो है, अगर एक साथ लिया मैंने, NaHCO3 plus NaOH, तो मेरे पास में formation हो जाएगा, Na2CO3 का, Na2CO3 plus H2O, एक acid base reaction मेरे पास हो जाएगी, सेकंड वाला, Na2CO3 and NaOH, NaOH है, base है, लेकिन क्या Na2CO3 के साथ के पास में कोई acidic hydrogen है, अभी, नहीं, कोई acidic hydrogen नहीं है, तो यह exist कर सकते हैं, NaHCO3 and Na2CO3, भाला ही NaHCO3 के बाद में acidic hydrogen हो, लेकिन क्या Na2CO3 में कोई base हो जो है, acidic hydrogen को निकाल सके, नहीं है, NaHCO3 and NaOH2, नहीं भाला है, H2 तो normal हो गया, ठीक है, यह तो से क्या होगा, इसको dissociate करेंगा, इसके ions में exist कर सकता है, यह कोई दिक करनी है, मतलब कौन सा exist नहीं कर सकता, NaHCO3 and NaOH, क्योंकि यहाँ पे acid base reaction होगी, ठीक है, बात समझ में आ गई, चले हम लोग आगे, next लेखना है, which metal halide possess maximum solubility, solubility पूछिए है हम लोगों से, और हम से value किसकी दे रखिया है, KSP की value दे रखिया है, किसकी, KSP, तो देखो हम लोग हर एक के KSP का formula लिख लेट है, वैसे तुमें general formula तो पता होगा, कि अगर मेरे पास में, मेरे पास में कोई A, B है, A, X, B, Y है, वो dissociate हो रहा है, X ions बना रहा है, A के, जिस पे कोई भी charge होगा, plus Y, minus Y, जो की तुम लिख सकते हो, और Y atoms बनेंगे, इसके पास में B के, जिसके उपर negative charge होगा, negative मान के चल रहा है, हम लोग जश्ट आइजिम करते होगा, minus X charge होगा, तो इसका, जो KSP हम लोग देते हैं, या पर इसकी solubility की X, S मान लेते हैं, इसको Y, S मान लेते हैं, ये SP की values, general equation के लिए, हम लोग देख सकते हैं, X की power X, Y की power Y, into S की power X, plus Y, X की power X, Y की power Y, into S की power X, plus Y, X plus Y, ये हमारा formula होता है, तो यही हम लोग अप्लाई करेंगे, पहले वाले में, KSP की value जो होगी, वो किसके equal होगी, किवल 1 M plus बनेगा, 1 X minus बनेगा, तो X की value 1, Y की value 1, क्या आजाएगा, ये S square की equal आजाएगा, और S की value है, वो मेरे पास में, 10 की power minus 5 के असपास है, minus 5 के असपास क्या, 10 की power minus 5 आजाएगा, अगले वाले में, अभी X की value मेरे पास 1 है, लेकिन Y की value कितनी होगी, मेरे पास 2 हो गई, तो यहाँ पे, मैं लिखूंगा, 4S cube, इस formula में रखो, X की value 1, Y की value 2, क्या आजाएगा, मेरे पास 4S cube, तो यहाँ पे, जो solubility है, वो 1 by 4, 1 by 4, या फिर मैं इसको कह दू, 4S cube है ना, 10 की power minus 5 था यह, और, यह मेरे पास में आ जाएगा, cube root of 10 की power minus 10 by 4, ठीक है, यह S की value आएगी मेरे पास, cube root है, square root है, cube root, तो approximately, approximately कह सकता हूँ, 10 की power minus 3 के असपास कोई value आ रही है, 10 की power minus 3 के असपास, इसके लिए आएगा, 27S4, 27S4, मतलब S की value जो है, वो अभी और भी कम हो जाएगी, negative में, sorry, negative में और भी कम हो जाएगी, 10 की power minus 10 upon 27, तो देखो महिए, solubility की value जो सबसे जादा आएगी, solubility की value आएगी, वो सबसे जादा किस में आएगी, mx3 में, ठीक है, चले हम लोग आगे, 10 की power minus 2 ऐसा कुछ आएगा, वो 10 की power minus 5 है, ये लगबग 10 की power minus 3 में आएगा, calculation करोगे, वाचा करने की जरॉत नहीं है, और लेटी दिख राया हम लोगों को, एप्रोक्स हम चे के exact value भी नहीं पूछी है, हम चे तो बस, exist नहीं करता, या फिर पूछ लिए, अब meaningless है, तो quantum number से question पूछा गया हम से, और quantum number में, अगर हम लोग देखे, तो क्या देखते हैं, कि L की value जो होती है, L की value, वो always less than होती है, N से, या फिर कह दूँ, कि L की value जो होती है, वो 0 से लेके, N-1 तक हो सकती है, कभी भी N के equal नहीं होती, हमेशा N से कम ही रहेगी, और N-1 तक उसकी value हो सकती है, तो हमारे पास पर कुछ और bitons होते हैं, S, P, D, L, इन सब के लिए अगर मैं L की value देखो, तो S के लिए 0, ये 1, ये 2, और ये 3, 0, 1, 2, 3, ये values होती है, तो देखो भाया, पहले बारा 6F, N की value किती है, इसके लिए, N की value है 6, और L की value किती है, इसके लिए, F ते लिए L की value 3, तो क्या ये exist कर सकता है, बिल्कुल exist कर सकता है, 7S के लिए देखो, तो N की value किती है, इसके लिए 7 है, हम लोग 3D लिए-2 रहे हैं 2D के लिए देखो तो N की ank cv2 है डिवालयक नहीं कर इसाइ सकता है 2D एक्जिस्ट नहीं नहीं कर सकता है क्यों? क्योंकि इसमें L की value जो है वो N के equal है, जो कि कभी नजी होता, चले हम लोग आगे, हाजी, next question हमें दे रखा है, given the equations, ये 3 different equations मुझे दे रखी है, और overall change in enthalpy delta H4, इस reaction के लिए मुझसे overall change in enthalpy पूछा गया है, तो देखो, हम लोग पहले इसी के लिए कैसे calculate करें, वो देखने दे, फिर हम लोग देखेंगे कि हमें उस equation में क्या-क्या requirement है, चलो, delta H reaction, क्या होगा, it would be enthalpy of product minus enthalpy of reactant, तो heat of formation of P4, किसका? P4 का heat of formation, plus 6 into heat of formation of H2, 6 into heat of formation of H2, ये तो होगया product का, minus हम लोग करेंगे, 4 into heat of formation of P3, तो ये equation लिखनी भाया हम लोग ओने, कि product जो भी है, उनके heat of formation है, उसका sum, और जो भी मेरा reactant है, उसके heat of formation का क्या करूँगा, मैं उसको minus करूँगा, अब मुझे ये हर एक value चाहिए, अच्छा, अच्छी बात ये है, कि हमें heat of formation of P3 सीदा-सीदा दे रखते है, heat of formation of P3 हमें value directly दे रखी है, उससे calculate करने की हमें चरूँगा है, इसमें हम लोग रख सकते हैं, उपर देखो, अब मुझे चाहिए heat of formation of P4, P4 का heat of formation चाहिए, लेकिन यहाँ पर जो equation दे रखी है, वो reverse दे रखी है, तो मैं सबसे पहले क्या करूँगा, मैं इस equation को reverse करूँगा, मतलब मैं इसको ऐसे लिखूँगा, कि phosphorus gas जो है, यह मुझे दे रही है, 1 by 4, P4, और इसके लिए जो delta H0 की value है, वो minus हो जाएगी, reverse हो जाएगी, minus 74.2 kilocalory, लेकिन अभी भी मुझे 1 by 4 की value नहीं चाहिए, मुझे क्या चाहिए, P4 की value चाहिए, किस की value चाहिए, P4 की, तो उस whole equation को मैं 4 से multiply कर देता हूँ, 4P gaseous gives P4, यही value चाहिए मुझे, delta H0 कितना हो जाएगा, minus 4 into 74.2, minus 4 into 74.2, यह एक phosphorus P4 जो molecule है, उसकी heat of formation मेरे पास आगी, अभी मैं देखूँगा H2 के लिए, अब H2 के लिए भी सेम मुझे यही काम करना पड़ेगा, क्या करूँगा मैं सबसे पहले, सबसे पहले मैं इस equation को, मैं reverse करता हूँ, H gaseous gives half H2, यह भी gaseous state में है, delta H0, इसके लिए minus हो जाएगा, minus 52.1 kcal, change कर दिया, हम लोगों ने reverse कर दिया, अभी मुझे half H2 की value नहीं चाहिए, मुझे value किसकी चाहिए? एक H2 molecule के लिए, फिर आगे मैं उसे 6 से multiply करूँगा, तो क्या करूँगा है, इस पूरी equation को, मैं 2 से multiply कर दू, 2H, यह gaseous form में है, gives H2, gaseous form में है, delta H0 की value, यहाँ पे मेरे पास minus 2 into 52.1 हो जाएगा, क्या हो जाएगा, minus 2 into 52.1 kcal per mole, obviously, अब भाया, इस equation में हम लोगों हर एक की values रखते हैं, सबसे पहले P4, P4 के लिए value हम लगोंने निकाली, कितनी, minus 4 into 74.2, यह बात होएग किसकी, P4 की, अभी next आजाओ, किसके लिए रखना है, H2 के लिए रखना है, और H2 की जो भी value है, उसको मुझे 6 से multiply भी करना, क्योंकि 6 H2 है मिर पास, हम लोगोंने क्या निकाली, minus 2 into 52.1, और साथ में इसको मुझे 6 से multiply भी करना है, क्योंकि 6 H2 की value वहाँ पे लिखनी है, next, अभी क्या निकला है, pH 3 के लिए, और pH 3 के value को 4 से multiply भाना है, अच्छी बात है, तो क्या रखेंगे हम लोग 4 into minus, minus पे value है ये, 229.3, सारी values kilo calorie में है, या solve करो इनको, solve करोगे, तो ये value negative में, ये value negative में, ये value positive में, overall solve करने पे तुम्हारे पास में value आजाएगा, इस equation को solve करते ही, तुम्हारे पास में आंसर आजाएगा, minus 4.8 kilo calorie, कितना आजाएगा, minus 4.8 kilo calorie, thermochemistry का question जाएगे, बहुत ही simple, लेकिन हाँ, हमें directly values ना देखे, हमसे कुछ steps इन्होंने solve कर रहा है, तो कोई बाद ने, proper sequence में चलते गए, हम लोगोरे पहले देखा कि क्या-क्या requirement है, उन requirement के according, उपर से जो भी है, वहाँ से हम लोगोरे डेटा निकाला, हमारी equation में रखा, बहुत सीने, डिरेक्टली आंसर आजाएगे, चले, next, if electro-negativities of hydrogen and chlorine are 2.1 and 4.0 respectively, then the percent ionic character linked HF bond on the basis of Ennian-Smith equation will be, inorganic equation है, वो percent ionic character हमसे पूछा है, Henne and Smith formula से, तो पहले हमें क्या चाहिए, हमें Henne and Smith equation ही लिख लेते हैं, क्या कहता है, कि भाईया, percent ionic character in a covalent bond, percent ionic character in a covalent bond, उसे निकालने का सीधा सा formula है, वो है, 16 into difference in electronegativity, ठीक है, कोई positive negative साथ नहीं देखना है, के वर difference in electronegativity, plus 3.5 into difference in electronegativity का square, तो सबसे पहले तो हम लोग यहाँ पे difference in electronegativity देखते हैं, delta en की value देखते हैं, कितना है, 4.0 minus 2.1, कितना आ जाएगा मेरे पास यहाँ पे 1.9 आ जाएगा, कितना calculate करो हो तो 1.9, रखो इसकी value, 16 into 1.9, प्लस 3.5 into 1.9 का square, जे calculate करो, overall तुम्हारे पास में value आएगी 43.035, ऐसा कुछ 5 यह 6 के आज़ पास ऐसे कुछ value आएगी, ठीक है, 5 नहीं जाए, जिसे में क्या लिख सकता हूँ, 43.04 भी लिख सकता हूँ, तो मेरा first answer आज़ेगा, ठीक है, direct formula में, direct formula में बस values रखनी थी हमें, बहुत ही simple सा question था, लेकिर उसके लिए hanae and smith formula जो है, hanae and smith equation जो है, वो हमें पता होनी चाहिए, और hanae and smith equation क्या बताती है हमें, covalent bond के अंदर percent ionic character कितना होता है, यही हम लोग dipole moment से भी calculate करते हैं, एक falling की equation वहां से भी हम लोग calculate करते हैं, और अगर मुझे ionic bond के अंदर covalent character चाहिए, ionic bond के अंदर covalent character चाहिए, तो हम लोग पजान सरूल से लिखता हैं, लेकिन हाँ, वहाँ पे मेरे पास exact value नहीं आती हैं, बस हम लोग compare कर सकते हैं, पजान सरूल से, चले हम लोग आके, हो गया यह, चलो, next, अब यह integer type के questions है, simple simple questions है, the possible number of stereo isomer that may be produced by the reaction of reacemic secondary butyl methyl ketone with ethyl magnesium bromide and subsequent hydrolysis, okay, पहले reaction देखते हैं, हम लोग हम से क्या कह रहा है, reacemic है secondary butyl methyl ketone, तो ketone है मेरे पास में, यह रहा, इससे एक तरफ attached है methyl, और एक तरफ attached है secondary butyl, क्या होगा secondary butyl, इधर यह CH3 लगा हुआ होगा, इधर CH2 CH3, यह है, और इसको देखूं, तो यह एक chiral carbon है मेरे पास, chiral carbon है, और already वो हमें बोल रहा है कि reacemic है, मतलब मेरे पास में R भी present है, अगर configuration देखूं, तो R configuration वाला भी इसमें present है, और S configuration वाला जो sub molecule है, जो ketone है वो भी उस solution में present है, तब ही मुझे रहसे में बोला है उन्होंने, कि दोनों present है, अब इसके reaction किसके साथ में करवानी है, Ethyl Magnesium Bromide, C2H5MgBr, और साथ में Subsequent Hydrolysis B, Hydrolysis B करवाना है, H2A, H2A positive लिख लिए हम लोगोंने, तो क्या होगा, इस carbonil पे attack होगा, carbonil पे attack होगा, तो क्या बना दूँ मैं, alcohol बन जाएगा, CH3, CH2, यह इदर CH के उपर, CH3, इस carbon के उपर, इदर तो बन गया, alcohol, एक मुझे CH3 दे रखा था, और इदर इससे, Ethyl overattach होगा, जिसने attack किया इसके उपर, यह attack करेगा, Ethyl carbon के उपर, यह oxygen उपर चाला, oxygen के लेगेटिव चार्ज होगा, हाँआपर हाइडोलिसे, हाइडोजन आ जाएगा, तो अभी देखो, यह, मेरे पास में, काइनल सेंटर था ही पहले, जिसपे R भी था, और S भी था दोनों मेरे पास solution में present लेगे, और अभी एक नया काइनल सेंटर और जनरेट हो गया, तो उस पे भी भाईया दोनों configuration possible है, R भी possible है, S भी possible है, दोनों ही possible है, R भी हो सकता है, और या फिर S भी हो सकता है तो देखो, हम लोग यह लिखते हैं, कि हम लोगों ने ketone कौन सा लिया इधर हम लोग देखते हैं, कि हमारे पास ने product जो भी है वो क्या-क्या बना अगर मैंने R configuration का ketone लिया, कौनसे configuration का R तो जो product है, product उसमें R यहाँ पे तो fix है, रख दिया मैंने R, और यहाँ पे attack हो है, तो यहाँ पे दोनों possibility भी है, R भी बन सकता है, इस position पे, S भी बन सकता है, तो मेरे पास R भी बन सकता है, मेरे पास इस से R, S भी बन सकता है, दो possible product बन सकता है, और ऐसे ही, अगर मैंने ketone जो है, S के उपर attack हुआ है, तो क्या बन सकता है, S के साथ R भी बन सकता है, S के साथ S भी बन सकता है, इसी position, अगर मैं उसको S fix मान लिया, तो इधार R भी हो सकता है, इधार S भी हो सकता है, तो कितने possibilities बन रही है, मेरे पास product की total 4 possibility बन रह है, क्योंकि यहां पर इसके stereo मुझे fix नहीं दे रखी थी, तो दोनों possibilities थी, ठीक है भी है, समझ में आगया, इसका answer, A-3-Z type है, क्या लिखोगे, 4, चले, next question को देखे, simple सी reaction थी, कितने product बन रहे है, वो हम नहीं नहीं देख थी, next one, given compound can exist in how many orientations, again stereo का question है, compound हमें direct है, और उसम मुझे इसके possible orientation, मतलब possible number of stereo, total number of stereo products, stereo isomers कितने बन सकते हैं, वो मुझे देख रहे है, तो लेखो, क्या molecule में कोई chiral center है, बिल्कुल, यहां पर एक chiral center present है, क्या molecule में कोई ऐसा double bond है, जो GI अगरे दे रहे है, बिल्कुल, यह double bond है, जो GI दे रहे है, and molecule is asymmetric, asymmetric molecule है, जहां से भ isomers generate कर सकता है, जो GI, वो भी stereo isomers होते है, यहां से optical chiral center है, यहां से भी वो stereo isomers generate कर सकता है, तो total number of stereo isomers हो जाते है, 2 की power n कहते हैं हम लोग, और क्योंकि molecule asymmetric है, तो n की value में यहां पर 2 लिख सकता हूं, answer आजाएगा, मेरे पास में 4, मतलब 0, 4 is the answer, आगी आगी आप लोग next question, in the following potential energy diagrams, in the following potential energy diagrams, total sum of transition states in the endothermic reactions, यह कुछ graphs दे रखे हैं मुझे, कुछ graphs दे रखे हैं, और उनमें मुझसे पूचा गया है, कि जो भी endothermic reactions है, उनमें total transition states किते बन गई हैं, उन सबका sum मुझे करना है, तो भया, सबसे पहले ध्यान देना, कि मुझे endothermic reactions देखनी है, कौन-कौन सी है, endothermic reaction, क्या यह है, बिल्कुल यह endothermic reaction है, यह नहीं, exothermic reaction है, यह exothermic reaction है, यह endothermic reaction है, और अब इनमें transition state कौन-कौन से, कितने हैं, यह उपार, यह एक transition state है, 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 नी पर जो बनता है वो ट्रांजिशन स्टेट बनता है तो कित्री ट्रांजिशन स्टेट है इसमें इसमें 3 है इसमें मेरे पास 2 ट्रांजिशन स्टेट है तो ट्रांजिशन स्टेट है तो ट्रांजिशन स्टेट किती हो गई मेरे पास 3 प्लस 2 जीरू पाइट चले हम लोग आगे बहुत सिंपल सा क्यूशन था बस गल्पी यही कर लेता है कि हम लोग पढ़ते ही हैं एंडो थर्मिक रिएक्शन हम लोग डैरेक्टी सभी में देखने लग जाते हैं यह कुछ ऐसी गल्पी कर देता है कि ट्रांजीशन स्टेट ना देखत हुए वह इंटर्वीटेट्स को कांट कर लेता है ठीक है चले हम लोग नेक्स्ट वन मोल्स अफ बॉटरिंग सेवंटी टू ग्राम बॉटर विल बहुत ही सिंपल सा क्यूशन दे दिया ठीक है कोई भी कर सकते हुआ थेक है अच्छी बात है मोल्स अफ बॉटरिंग बॉलर मास वाटर का 18 होता है आंसर कितना हो जाएगा 40 चले नेक्स्ट देखे हम लोग 40 का आंसर भाईया तो रेशियो अफ एनर्जी ऑफ पोटोल ऑफ 2000 एंग्स्ट्रॉम तो डैटा 4000 एंग्स्ट्रॉम एनर्जी के रेशियो से पूछा है तो मुझे सिंगल रेशियो पू लेकिन कन्प्यूज मत होना कि रेशियो पूछा है तो क्या करें कोई नहीं हम लोग एक सिंपल होल नंबर इंटीज एंग्स्ट्रॉम में हमें रेशियो निकालना है ठीक है सबसे पहले हम लोग डिक लेते हैं कि एनर्जी जो होता है फॉर्मूला क्या होता है एच सी बाई लेम्डा मतलब एनर्जी इस इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू वीवलेंड एवन अपान एटू की अगर मैं बात करो तो यह आएगा लेम्डा टू बाई लेम्डा की वैल्यू कित्ता है मेरे पास टू लेम्डा है तो लेम्डा टू लेम्डा की वैल्यू कित्तकी है मेरे बास यह हमारे सारे कुशेंस सॉल हुए हुप सो आप लोगों ने काफी त्यान से समझा होगा ठीक है चलो बैस्ट ओफ लग फूर आपके नेक्स्ट एग्जाम के लिए फिर मिलते हैं ठीक किया जैसी यल्सी अलो श्टुएंट्स बॉड मॉनिंग वेलकम टू ऑन्लाइन टीएस अभी आज आपका यह मैजर थी का कुश्टन का डिसक्शन करेंगे वन मैथ क्या ठीक है आपके से पहले दो मेजर हो चुके यह थर्ड मेजर है आपका ठीक है तो इसमें आपका मैज का फूल स्लेवर्स का टैस्ट हुआ है ठीक है तो शूरू करते हैं कुश्ट नमर बन से तो मैजर देवनर अकरवल एंड टीम मेज सीयर सीचर चलो वोष्ट नमर बन लुग मरन देखो क्या करा यह था फस्ट पूस्ट अपका इंटिट्रिशन अपने करना एक इसमें आपने को यह थो पता चलनी रहा है कि किसको टीपूट करें है न आप इसी कॉस को टीपूट क करते हैं अलग अलग कर लेते हैं तो आप जब इसको अलग लग करोगे तो कहें मिलेगा आपको को से स्केर एक्स कॉस्ट टुदी पावर ऊपर जाके माइनस 2016 x माइनस 2016 2016 कॉस्ट टुदी पावर माइनस 2016 x dx अब देखो चल के रहा है यहां पर अपने को एक पास तो हमें आ रहे ही कि Izhtत। स्वे Caesar कर्फिध का डेफरेंसियस फॉसीबलेटेटिकें तो अपन क्या करते हैìn इसमें लगा देखेंथ साइब कर दिया आपने और इसमें इसमें करद रलगा दिया मैंने आई इसमें विए पार्ट करा दिया यह थिकेो अ embro नत्रा इंटिरे C में कंटिर व्य फाग़ में big फ्स्ट इं bill कि इंटु इंटिरेडिशन का वड़ा उन Ig्या सका को सरा चरा कि संद स्यंड Sunshine कह वो कि वगे मैंब Mom गलाग कम हो जाएगी, तो माइनस 2017 हो जाएगी, अपन ये कह सकते है, इंटू कोई काड़ेशन क्या होगा, कि minus sign. माइनस सदीर हों कि सब्सक्राइब विपक्राइब प्लस. अब इसके बाद का अगरेंगे, अपने integration of second function, तो क्या हो जाएगा आपको, सब्सक्राइब्र मायं डूलब विंद अब देखो माइन इस pakai оф 206 और यह thoughts box 20 the power minus 2016 द्विन स्थिए फिक एलब एक काम करें फार थे एक हो क्या रहे है ये पॉटेक्स है वह क्या लोगिस फोट तो क्या होगा एक साइंश bedeutet जाएगा ठीक है Карण अमों की प्रिम की नाधर है यहांश तुना मैंक्स कर दगाば पर यहां पर नजर आने वाला है आपको 2016, cos to the power minus 2016 ने जाएगा, plus 1 करेंगे तो dx, और यहां पर क्या है cos to the power minus 2016, dx और यहां पर क्या है minus 2016 ने आगे, तो क्या हो जागा, यह part cancels out हो जागा, आपना final answer क्या जागा सीथे, cos to the power minus 2016, x, और cortex को जागो तो 10x चलो के उपरी टेजने तो, cortex, plus c, ठीक है न, plus c, तो क्या आगे अपना answer, cortex, अच्छा है, यह कहता माइनस काता न, तो माइनस और आएगा, तो क्या जाएगा अपना यह, यह आगे अपना, minus of cortex, cos to the power minus 2016, कौन सवाल आजाएगा option, option, option number, third, ठीक है ठीक है, ठीक है न, तो cortex upon cos to the power minus 2016 आगया, ठीक है, चलो, next question, question number, second देखते हैं, ठीक है, चलो देखो, question number second पर क्या के रहा है, let an, n belongs to n, be a matrix of order, 2n-1 by 2n-1, तो एक matrix है अपने पास, 2n-1 by 2n-1 order की, जिसमें aij क्या है, 0 है, जब i not equal to j है, और aij equal to n square plus i plus 1 minus 2 है, जब i equal to, क्या है, j, इसका हमला क्या होगा है, जो diagonal elements होगे, वहाँ पर क्या होता है, i equal to j होता है, तो वो सारे elements के आने वाले हैं, आपके ही आने वाले हैं, ठीक है, इसकी helps से आने वाले हैं, और जहाँ पर i not equal to j याने कि बाकी सारे elements क्या हो जाएंगे, वहाँ पर 0 हो जाएंगे, ठीक है, तो कुछ ऐसी मेड़ बनीगे, देखो matrix, देखो 2n minus 1, 2n minus 1, order क्या है matrix, तो यह सारे elements होंगे, side value क्या होंगे 0, और यहाँ पर element आएंगे, कहाँ पर diagonal में, diagonal राले elements होंगे सारे, non-zero होंगे न, वो इसके helps जाएंगे, तो शुरू करते हैं आपने क्या दे रखा है, aij के विन है अपने को, n square, इसको अच्छे से लिखे हो है, minus 2n plus 1 plus i, plus i, sorry, plus i, तो देखो, शुरू करें, तो i equal to j के लिए यह है, तो चलो, और tn equal to क्या करा है, अपने पास, tn is the, tn is equal to minus 1 to the power n into sum of all the elements of a n, तो चलो, देखो, सब सब बेले क्या करें हैं, अपन को पता है, कि सब का sum करना है, तो sigma aij, क्या होगा, sigma aij, जब i क्या है, not equal to j, plus sigma aij, कब, जब i equal to kya है, j, कर लाएं, तो देखो, क्या होगा, यहां से, i not equal to j, and i equals to j, तो देखो, सब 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 बेले क्या करोगा, आप बताओ, मिरेको, क्या कहना था हैं, आपसे, जब i equal to j है, जब i equal to j है, तब इसकी value यह है, और i not equal to j है, तो 0 है, तो i not equal to j में 0 है, तो यह तो क्या होगा, पुरा complete 0, क्या बचा आपने पास यह है, तो इसमें क्या होगा, sigma aok, क्या लिख होगा है, अपने पास, n square, minus 2n, plus 1, plus i, i equal to j, चलो, तो थोड़ा सा और solve कर लो, तो क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा, n minus 1 का whole square, plus i, और i की है, तो कहां से कहां तक लेनी है, अपने को, 1 से लेकर, 2n minus 1 तक लेनी है, सही है न, 2n minus 1 order का है, इसलिए, चलो, देखो, तो यहां पर क्या होगा, इसका सम करना है, तो इसको जब मैं i की जगा, 1, 2, 3, 4, अप्टो कहां तक रहूंगा, 2n minus 1 तक, तो यह कितनी बार आएगा, term मेरा, 2n minus 1 टाइमस आएगा, तो यह तो शीज़ दिख्या होगा, 2n minus 1 into n minus 1 का whole square plus, अब आई की जगे क्या हैगा, 1 plus 2 plus 3, अब तो कहां तक, 2n minus 1 तक, तो आप बताओ, 1 से लेकर, 2n minus 1 तक के natural numbers का sum करना है, तो sum of first natural numbers क्या होता है अपना, यह होता है, n into n plus 1 upon 2, लेकिन यहाँ पर numbers कितनी है, 2n minus 1 है, तो n into n plus 1, यहाँ कि 2n minus 1 plus 1 करेंगे, तो 1 से 1 कट जाएगा, अपन में क्या हैगा, 2, n into n plus 1 upon 2 होगया, तो इसको सोड़ा solve करें, तो क्या दिखाई दे रहा है मिरको, मिरको प्यारा सा दखाई रहा है, तो मैं कुछ ऐसा, 2 से n plus 1, लेकिन लो, 2n minus 1 into n square minus 2n plus 1 plus 2n square minus 2n, n यहाँ रहाएगा, 2n square minus n, ठीके, चलो आगे, तो इसको multiply करो, क्या रहा है दिखना, यहाँ आगे, 2n2, n square में क्या क्या रहेगा, minus 4n square और minus n square, तो minus है कितना हो गया, 5n हो गया, ठीके, और जागे चलो, minus 5n square हो गया, और आगे चलो, plus का 2n, और plus का 2n, तो plus का कितना हो गया, 4n हो गया, और minus का बनाएगा, plus का क्या है, यहाँ पर 2n square है, और minus का n पहले से, ठीके, चलो आगे, तो इसको solve करेंगे, तो क्या होगे, यह 2n q minus 3n square plus 3n minus 1, यहाँ ग को अलाग अलाग इस प्रिट कल गया n cube प्लस n cube में तो देखो यह कुछ ऐसा बन रहा है इसमें सब माइनस 3 एन कॉम लेलो आप तो अंदर क्या बचेगा एन माइनस 1 बचेगा और माइनस का 1 को लिखतो 1 का q तो देखो यह क्या बन रहा है aq-bq-3ab into a-b क्या बन गया n-1 का whole cube क्या बन गया n-1 का whole cube तो यह कुल मला कि बस यह जो step है न यह important step है यह आपको सम्ने आना चाहिए गया कि मैंने इसको क्या कर लिया इसको n cube और m-1 का whole cube में क्या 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 कर लिया ठीक है न expression को अब देखो क्या होगा अब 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 क्या करना था tn न निकाला था तो tn कि what was tn. tn था अपना мाइन स 1 to the power n और सबका सम यही सिगमा आइजे यह ही है न तो क्या हो जाएगा यहापर तो अब बताओ मेरे बोलती से अब ही बताओ मेरे बोलती से क्या बताओ कि माइनटकर अब यह बताओ कि सिगमा टीन तीन जगह मैं यह लिकतू प्लस एन माइनस वन का होल क्यूब जिसमें एन की वेल भी कहां से कहां तर देर गी है नोंने यहां से लेकि एक सोधो तर तो अपने पर जाए को अधर लेगी यहां से का लिए ना क्योंकि एन आ रहा है न उसमें इसलिए मैंने तो बताओ क्या होगा यहां से जब आप एंके लिए फ्री फॉर अप्टू टू तो रहोगे तो क्या वेल्यू आएगी इस छोटेस वाट को देखो सम्झो बातों क्या हो जाएगा माइनस वन की पावर एंजब पावर और और ऑडखी तो माइनस वन आएगा और जब आवर एवन मिल्टिप्राई उड़ा है इस में वी और पर दो और जोदर चलो एस माइनस की आएगा, भोगे सिलीए भी है लेकिन वो क्या है, माइनसे मॉंज़ा क क्या हो ईथा, इसमें भी नहीं ही, अधिक और आभी चलो, अब यहाँ पर क्या हो जाएगा. माइनसे क्या हो गया, अब र्कोर 2, 1 1 का Q, अब अगी वाइल प्रम कैसा हैंगे, तो होगा क्या, यहाँ पर आएगा, माइनस का 3 का Q, और यहाँ पर आएगा, माइनस का 2 का Q, चलते से दिलास्ट में क्या आएगा, 102 रखेंगे, तो 102 कैसा है, इवन नमबर है, तो कैसा हैंगे, प्लस का आएगा लास्ट ट्रम, 102 का Q, और यहाँ पर आएगा, प्लस का 101 का Q, बात आगी मेरी समने, बीच में क्या हो गया हैंगे, चलना हैं ट्रम कही सारे, तो अब देखो, ज्यान से देखो, हो क्या रहा है, माइनस 1 का Q, यहाँ प्लस 1 का Q, ऐसी माइनस 2 का Q आएगा, तो आपको पता है, जब सीरीज में टरम का कैंसलेशन करते हैंपन, तो जब कॉस्ट टरम बसता है, तो वहाँ पर क्या बसता है, लास्ट टरम, और जब लेकर बसता है, तो यहाँ पे यह वाले क्या आपना 102, तो बाकी सारे टरम गेंसर लाओट हो जाएगे, क्या होचेगा, सिर्फ 1.2 का Q बचेगा, तो यहाँ पर आपके बसताश्य का Q, कॉन सबका संद, और अपने पास TN के लिए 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 पाइव तू जीरो डू डॉबल जीरो और ऊपर क्या एगा वन देड़ टू कर क्यूड इसको आप सॉल कर ले असान से अच्छा इसमें यह धनगना कि आपको क्या है इसमें यह जो बॉक्स है यह क्या है घया घया जिए फैना तो क्या लोगों क्या आरह से तो कोई नसा option से हो ठीक है चलो next question देखते है question number 3 खोट सा length यह question लेकिन अच्छा question था ठीक है यह क्या करा है if x1, x2, x3, x4 are 4 positive real numbers such that x1 plus 1 upon x2 कितना देखा है अपने को 4 x2 plus 1 upon x3 क्या देखा है 1 ठीक है तो यह condition अपने को दे रखी है तो आप कह रहा है कि बताओ इन में से कौन सा relation ठीक है चलो और x3 plus 1 upon x3 कितना है 4 1 x3 plus 1 upon x4 क्या है 4 अच्छा यह दोने equal है और यह दोने equal है आपस में देखा आप ध्यान से ठीक है तो ऐसा कर सपाँगे मैं x1 plus 1 upon x2 equal हो जाएगा x3 plus 1 upon x4 के हो जाएगा ठीक है दूसरी बाद इधर आ जाओ x2 plus 1 upon x3 equal हो जाएगा x4 plus 1 upon x4 x1 के यह भी अब एक बाद बताओ इसको में धर लिखाम तो यह क्या हो जाएगा x1 minus x3 equal to 1 upon x4 minus 1 upon x2 इदर क्या रहा होगा x2 minus x4 आजाएगा और उदर क्या चलाएगा 1 upon x1 to पहले से है माइनस का 1 अपॉन X3 ठीक है तो X2 माइनस X4 इककोल हो गया X3 माइनस X1 अपॉन में X1 X3 यह आ गया ठीक है अब एक काम करो आपके आपके अपॉन दो इक्विशन है तो उसमें क्या है X1 मेंस X3 की डेली जो यहां पर रखी हुई है क्या रखी हुई है X2 माइनस X4 अपॉन X2 X4 इसको ठाके का रख दो आप X3 माइनस X1 में रख दो ठीक है तो क्या मिल जाएगा आपको देखो यहां सी दरा मेरे को मिल जाएगा इसको डाल दो चलो बाद में देख लिएगे ना तो क्या हो जाएगा X2 माइनस X4 बात आ रही है समय है X1 माइनस X3 की जो वैल्यू है वो ठाके मैं कहा रहा हूँ निमेटर में उपर तो माइनस में आई की वैल्यू तो यह आजाएगे मेरे कहल से माइनस का X2 माइनस X4 और नीचा है जाएगा X1, X2, X3 और X4 तो इसको solve कल दो आप तो X2 माइनस X4 यह भी है यह भी है इसको वाँ ले जाना और फिर कॉमन ले ले लेना तो क्या हो जाएगा X2 माइनस X4 हो भी कॉमन ले लिया बनने अंदर क्या बचा होगा अंदर बचा होगा 1 प्लस 1 अपॉन में X1, X2, X3 और X4 बचा होगा अब यह तो सारी कहा है 4 पर 4 पॉजिटिव VL नंबर से है लिखा होगा है पॉजिटिव VL नंबर से है तो इसको वाँ ले जाएगे 0 पर तो LCM लेकर तो दो value निकल क्या रही है यहां से एक तो आ रहा है X2 एक्वल टू X4 दूसरा आ रहा है X1, X2, X3 और X4 एक्वल टू-1 ठीक है ना तो यह तो possible नहीं है माइनस वन होजाए चाहब प्रोड़क्ट के आप क्यों क्योंकि वो कहें 4 पॉजिटिव VL नंबर से है तो एक प्रमिशन तो यह निकल क्या आगी पॉसिबल होगा X1, X2, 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 X यहां समझारे है न क्यों क्यों जब यहां सुटा कि आप यहां रहोगे तो क्या होगा माइनस में X1, Mाइनस X3 अक्वान में X1, X2, X3, X4 तो वहां ले जाओगे फिर वही कौम मना जाएगा तो बाकी एक चो पार्ट आएगा नीचे डिनोर्मेटर रोक के आएगा X1, X2, X3, X4 तो उसकी वेल्यू माइनस में उसको लेना नहीं है अपने को तो कि पॉसिबल नहीं है तो अपने पास दो रिलेशन निकल के आगए एक तो X1 बराबर X3 है और X2 बराबर X4 है ठीके, अब चलो आगे अब चलो आगे अब देखो X2 बराबर X4 के तो मैं कहा कि इसका हूँ यहां से X2 इक्पोल है X4 के इसका मादा X1 प्लस X1 X4 इक्पोल तो 4 लिख सका हूँ X2 के बराबर X4 को X2 किसके क्पोल आए X4 के तो माँ में पूट कर दिया X4 और दूसरी बार अपने पास क्या कर दे रहे है यहां से देखो X4 प्लस 1 अपॉन X1 कितना है 1 तो ऐसे दो नंबर्स जिनका दो नंबर्स एक नंबर और उसका रेसिको के कर दिया फिर उसका रेसिको के कर दिया और दूसर नंबर निमेंटर में उनका सम बना रहा है तो आप इनको चेक करोगे तो क्या रहा है यह एक तो 2 आ रहा है और एक हाफ आ रहा है जैसे X1 को क्या मानलूम है 2 तो 2 मानता हूं तो यहां पर 1 upon 2 कल लों तो 2 का हुल्टा क्या मज़ागा? 1 upon 2 का reciprocal लेंगे तो क्या जागा? 2, तो 2 plus 2, 4 तो यानि कि यह किसकी value आ रही है? x4 की तो अपनी यह कह सकते हैं कि x1 आ रहा है 2 तो x4 कितना आएगा? half आएगा तो verify करो, आ रहा है कि नहीं आ रहा? x4 की value रखनी है half और x1 की value रखनी है half, और x1 की value रखनी है 2 तो 1 upon 2 plus 1 upon 2 कितना आ आ गया? 1 आ गया तो उसका मतलब क्या है? x1 की value तो आगी आपकी 2 x4 की value रखनी हाफ, ऐसे क्या करवागा? आप x1 और x3 में ही चेक कर लो, वो कहां चेक कर होगी आप? इसमें चेक कर लो, इसको equation को ले लो और इस equation को ले लो, solve कर लोगे, तो x1 की value मिल गई, x2 की value मिल देगी, x3 की, x4 की value मिल देगी, तो आप अरांज अप्शन चेक कर सकते होगी, x1, x2, x2, x3 को ले ले ला, तो आप अरांज चेक करके कर लोगे, option टेक कर लोगे, चलो, next question करें, question number 4, question number 4, let c be the circle of radius unity centered at the origin, if two positive numbers x1 and x2 are such that the line passing through x1, minus 1 and x2, 1 is tangent to c, x2, देखो कैसे करेंगे, सबसे पहली बार, डॉनों के डॉनों कैसे है, positive members है, ठीक है न, कौन-कौन x1 और x2, और एक circle देखा है, जिसका radius कितना है, अपना unity, यानिकी 1, तो देखो, diagram बनाते हैं में छोटा सा प्यारा सा, यह बन गया और दूसरा कहा है, x2, plus 1, एसे माल लेते हैं, rough लीक माल लेते हैं, कोई भी है, ऐसे माल लेते हैं, ठीक है, यह होगी line माल लो, दूसरी बात, अब यह line आ रही माल लो, और इसको character यह touch कर रही हैं आपर, तो यह pin-pin points से बास कर रही है, इस 2 points से बास कर रही है, इतना, x1, minus 1, and, दूसरा point है, x2, 1, x2, 1, कर लो फ़र आपर से हैं, दो point को join करने वाई लेंगी, question आप निकाल सकते हो, 2 point form से आरांग से, क्या हो जाएगी, y-y1, equal to x-x1, किसी को ले लो है, x-y1, इसको माल लो कोई रिकत नहीं है, लो, plus 1 कर दिया, और इसको माल लो, चलो खुश, तो अब क्या हो जाएगा, y2-y1, upon x2-x1, यह मिल गया, इसको तो और simplify कर लो, तो क्या हो जाएगा, यहां से, यहां से आजाएगा, पहले equal to, पो solve कर लेता हूं, तो यह आगे at 2x, और minus हो जाएगा at 2x1, अब इसको इसको माल ले जाओ, तो क्या हो जाएगा, x2-x x1 हो जाएगा, x1-x2 हो जाएगा, x1-x2 हो जाएगा, into y, और इसमें multiply हो जाएगा, तो क्या बन जाएगा, x1-x2, ठीक है, equal to, मैं क्या बचिया, 0, सही है, अब देखो क्या आ रहा है है, simply देखर हो जोड़ा सा, तो यह आ रहा है, 2x plus x1-x2 into y, और minus 2x1 और plus x1, तो क्या हो जाएगा, minus x1-x2, minus 1, common area, ठीक न, equal to 0, तो यह line के क्रिशन हागी, अब यह क्या है, इसके tangent है, तो सेंटर से जो distance है, इसका perpendicular distance हो, क्या होगा, radius के एकपल होगा, और radius के इतना है अपने पास, 1 है, तो कल लोगोट आपट से, 1 equal to magnitude of modulus of, इसमें रखो, आप 0, 0, origin से distance निकाल ल इनके square का sum, तो 2 का square, plus x1-x2 का whole square, सही है, तो इसको solve कलनो यहां से, solve करो तो क्या होगा, आपके पास x1-x2 में relation हाजाएगा, चलो, करते तहूं, चलो, मैं 4, plus x1-x2 का whole square, बराबर, इसका लोगो whole square कलनो जाएगा, x1-x2 का whole square, ठीक है, चलो, आखों यहांखों में कलने, solve आखों में, तो x1-x2, cancel out हो गया, तो यहां पर आएगा, minus 2x1-x2, यहां आएगा, plus 2x1-x2, तो minus 2x1-x2, वहां जाके क्या हो जाएगा, plus 2x1-x2, तो यहां पर कुल में लगा है, आपके सामने क्याने वाला है, 4 बराबर 4, x1-x2 आगया, ठीक है, 4-4 cancel out हो गया, तो x1-x2 क क्या हो गया, तो x1-x2 क्या रहा होगा, plus 1 रहा होगा, question number next, fourth, fifth question, क्या कह रहा है, if f double dash x greater than 0 है, ठीक है, और क्या है, f dash 3, 0 है, ठीक है, अच्छा, f double dash x, 0 को उसे बड़ा है, for all x belongs to r, और f dash 3 की बेली क्या दरीक है, अपने को 0, तो कह रहा है कि, gx यह यह है, function अपने पास, बीच में x अपना, then gx कि इस interval में increase करेगा, अच्छा, इसका मतलब यह हो गया, कि अपने वो function तो दिरखा, f dash x की बात कर रहा है, बस अब यह कह रहा है, जिसमें वो क्या कर रहा है, increase कर रहा है, increasing है, जिसमें gx हमारा, तो gx की increasing कब होगा, gx increasing तब होगा, जब g dash x कैसा पॉजिटिव, g dash x slope positive होगा, तो increase, और यही slope negative होगा, तो decreasing, तो एक काम करते है, पुछ छोटा सा पहले, gx अपने को दे रखा है, यहाँ, दे रखा है, तो gx के बारे में बात करते हैं, च्छोटी सी, तो gx हो जाएगा अपना f of, यह लिखा हुआ है, 10 square x minus 2 10 x, तो देखत का 3, समझा की बाद, minus 1 का square क्या हो जागा, plus 1 हो जाएगा, plus 1 plus 3 क्या होगा, plus 4, ऐसे सो चलो, है न, कैसे भी सो सकते हो आप, चलो आगे, तो यह gx को निकाल गी ला, मैंने, खुछ तरीके से क्या, f of 10 x minus 1 का whole square plus 3, अब आगे बास सुनो, अब अब आपने को कह रहा है, कि gx क center होताना है, तो क्या करोगे, इसको आप differentiate करोगे, तो differentiate किया, मैंने, तो g dash x आगया, g dash x क्या जागा, f dash, अंदर वाला function, जो भी है, 10 x minus 1 का, whole square plus 3, into, क्या हैगा, अंदर वाले का differentiation, तो अंदर वाले के derivative क्या हैगा, जिखो, इसका, 3 का तो 0 हो गया, इसका क्या हो जाएगा, 2, 10 x minus 1, into, 10 x से differentiation क्या होगा, सेक स्क्वार x, ठीक है न, आ गया, कुछ लोग सुच रहेंगे, 1 minus 10 x लिखो से, वो भी लेख सकते हो, आप 1 minus 10 x, वहाँ पर क्या हैगा, फिर minus का सेक स्क्वार x आएगा, ठीक है, चलो आगे, अब आगे बात करते हैं, यह आ गया, g dash x, अब g dash 3 कितना है, 0, f double x, क्या है, projective, इसका मतलब 3 पे value कैसी रही होगी, उसकी projective, तो आपको पता है कि, first derivative tip पे जो points आ रहे, इस पे इदी f double x, greater than 0 है, तो उसका मतलब क्या बन रहा होगा, that will be the point of minimum, minimum बन रहा होगा, तो कुछ ऐसे रहा होगा, 3 पे क्या बन रहा होगा, minimum बन रहा होगा, तो 3 से जश्ट बड़ी value के लिए, क्या होगा, f dash x, positive, सही है, 3 के आगे मैं देखूंग, तो f dash x क्या सारा होगा, positive, और 3 से पहले क्या सारा होगा, negative, चलो, आगे चलते हैं, तो ये 3 की बात हो रही है, अब में पो एक बात रहा हो, इसमें, g dash x, तो इसमें, ये value 0 होगी, क्योंकि f dash 3 की बात हम सोच रहा हूँ, तो f dash 3 की बात हम सोचने के लिए, मैं ने सोचा, कि 10 x minus 1 का क्या है, whole square है, तो ये quantity हमेशे क्या होगी, greater than equal to 0 होगी, और greater than equal to 0 होगी, इसका मालब इसको जब इसमें 3 में add रहोगी, तो ये value जा होगी, complete होगी, greater than equal to 3 आईगी, f f dash के अंदर वली value, और greater than equal to 3 आईगी, तो f dash x से आएगा, positive आईगा, positive आईगा, या x की value ये पाइट 4 होगी, तो क्या ये पाइट 4 होगी, तो ये positive, और पाइट 4 से छोटी होगी, तो negative, और आगे चलो, say square x तो क्या होगा, even function है, तो हमेशा क्या रहेगा, positive, उसके लिए सो अब आजाओ याँ पर, तो अपने बाइटर वली का दे रहें, 0 से 5 by 4, 5 by 6 से 5 by 3, 0 से 5 by 3, तो अपना 5 by 4 पर क्या हो रहे है, function भूम रहे है, तो 5 by 4 पर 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 पहले तो क्या आ रहा था ये value, 5 by 4 से पहले value क्या आ रहे है, अपने को increasing देखना है न, कोई बात नहीं, तो 5 by 5 by 4 से पहले value क्या है, negative आ रहे है, positive तो 3 से बड़ी value आएगी, 3 से बड़ी value आएगी, और 3 से बड़ी value के लिए F-X क्या आएगा, इसका positive, तो ये quantity क्या है, अब यहाँ आ जाओ, 5 by 4 से पहले ये कैसा होगा, less than 1, less than 1 होगा तो ये कैसा आएगा, negative, तो G-X कैसा आएगा, negative, लेकिन 5 by 4 के बाद की बाद करो गया, यानि की क्या हो गया, X belonging to greater than 5 by 4 है न, 5 by 4 से बड़े के लिए बाद कर लूँ मैं, तो 5 by 4 से just बड़े के लिए देखो आप, ये तो कैसा होगा, positive आएगा, positive आएगा, इसको देखो आप, ये भी कैसा आ रहा है, greater than 0, और ये तो hey greater than 0 इस X is greater than 5 by 4 होगा, 5 by 4 से 5 by 2 में कैसा होगा, ये function अपना increasing होगा है, वो option अपना इस नहीं है, तो क्या होगा, नगा नगा, चलो next question नमर 6 करते है, the area bounded by the curves, mod y equal to root x and x equal to mod y plus 2, ये अपने graphs में पढ़ाया है क्या, कि y equal to fx का graph बनता है न, और mod y equal to fx का graph बनता है न, तो mod y क्या अपने हो क्या करना है, mirror image ले लेते हैं इसके अब अब हो, x x के बनता है न, तो जो शुरू करते हैं, अपने हो क्या करब देते हैं, y equal to root x, तो mod y गढ़ाब हो root x है, तो अपन इसमें simply क्या करें क्या क्या करें है, पेले, y equal to root x अगरा आप ड्रो करना है, ये आ जाएगा, y y equal to x minus 2, तो y equal to x minus 2 को ग्राफ बनाओ, क्या बनेगा, y बराबर x minus 2 को ग्राफ बनाओ, तो x की वेल्यू 2 पर y की वेल्यू क्या आएगी 0, तो ये point आ गया, तो एक lines पर, ये आगी line, इसी की mirror image लेलो आप, तो ये हो जाए कि ने हो जाएगी, ठीक है, चलो आगे, तो इस वाले area को निकल लूँ, पर वाले को a1 बोल दिया, इसको a2 बोल दिया, अब a1 equal to a2 है, तो required area क्या हो जाएगा, integration of, यहां से लेकर, ये पूरा area, ठीक है न, तो इसका twice कर दूँ मैं, तो क्या जाएगा अपने पास, twice of, क्या हो जाएगा, इसको o, इसको a, इसको b, बो, twice of area of o, a, b, o, कह सकते हैं अपन, ठीक है, चलो आगे, अभी मैंने क्या है, थोड़ा सा, आराम से करते हैं इसको, तो twice of, अब मेरे को भी बताओ, ये area को निकालना है, तो दो तरीके हैं, या तो आप vertical step ले लो, या oriental step ले लो, तो होगा क्या, जब आप इसमें देपो में, मैं जब इसमें vertical step लोंगा, तो जैसे ही मैं नीचे से, इस point of cross करूँगा, तो क्या होगा, vertical step के लिए, curve change होगा है, नीचे वाला, जब तक ये x axis चल लाइए, जब तक कोई दिक्कत नहीं थी, y equal to 0, ले ले लोड़े प्यार से आप, लेकिन जैसी इसके बात change करोगा, तो क् पार्ट में इसको split करना पड़ेगा, तो मैंने क्या किया, अपनी सुविदा के लिए क्या किया, मैंने, मैं split पहुंसी का लिए हुदाओ, ये horizontal, ठीक है न, तो horizontal के लोगे तो एक बार में answer आजएगा, horizontal क्या होगी, यहां से लेकर, और contact जाएगी, बीतर, तो क्या हो ये आएगी, ये आएगी, y प्लस 2, माइनस, लेफ्ट में को ने पने पास, ये पेराबुला जो, half पेराबुल लगा, तो पेराबुला में क्या आएगा, y स्कुए, चलो, dy, अब y के वेल्यू कहां से का तर जाएगी, आप देखो, इस टिप कहां से का तक move कर रही है, यहा दौनों का intersection point, तो दौनों का intersection point निकाल लो क्या आपर हम से, 0 से निकाल दूँ, वे निकाल दूँ, चलो, तो ऊपर के हैं दौनों positive है, तो x बराबर y प्लस 2, और y इक्वल टू रूट x को solve कर लो आप, तो y के वेल्यू है जाएगी, x y इक्वल टू, x इक्वल टू क्या थ तो y के वेल्यू आगी 2, और क्या है कि यह प्लस का 1, यानिकी माइनस का 1, तो 2 और माइनस होना जाएगी, तो एक बात बताओ, मेरको 2 और माइनस 1 आएगी, तो यह वेल्यू क्या रही होगी, 2 रही होगी, 2 रही होगी y के वेल्यू है ना, तो y के वेल्यू क्या रही होगी नेक्स्ट कोष्टमर 6 में देखो क्या कर रहा है ती वैल्यों की फॉलॉइंग पर टू इसकी वैल्यों निकाल नहीं अपने को तो क्या अगे आपने बाइने बाइने पॉश्टमर पॉश्टमर को अपन पहली बाद फोड़ सा याद कर लेते हैं ना 1 प्लस x की पावर n लिख स्कुर्ट कर दूसरे वाली मुल्टा भाएगा चैस्ट क्या हो जाएगा सीजी रोट एक्सट की पावर n माइनस मर्ण और सी एक सी पावर जीरो जाए गीतिелियों व्याफेड़ी तो अब देखो मेरी बास सुनो इंड़ अमरी बास सुनो मैं कुए अपर एक्सकुर आज बिक हो biss अंजो ऐसे नीचे़ जिए था है नड़ा तो जैसे मेरो चिए क्या क्या स्कुर्ण कर टाक दाक तो ऐसे पुश्चिन प्रपन क्या करते हैं nc0 इसको क्या लखने हैं अपन nc0 और फिर उस nc0 को प्रपन ncr इसके खुरता है ncn-r के तो उसको प्रपन क्या ले सकते हैं ncn तो अपन क्या लखने हैं वहांसे ये देखते हैं कि नीचे वाले lower index जो है उनका sum कितना आ रहा है तो वहां प्रपन क्या करते हैं एक्स की जो पावर आएगी उसको कोफिटेंट अफन ले ले लेते हैं तो यहां पर ही कुछ ऐसा ये स्टन क्या करोगे आप सिंपल सा nc इसको multiply करोगे इससे तो x पावर n आ जाएगी 100c0 का square 100c2 का square 100c4 का square तो देखो यहां से देखोगे तो यह क्या लिखा हुआ है 100c0 into 100c यह जी लिखा हुआ है 100c0 का square इसको मैं यह लिखा हुआ हूँ 100c0 into 100c100 क्योंकि ncr किसके एक पल जागा ncn-rb प्लस दूसरा क्या जाएगा 100c2 into क्या जाएगा 100c98 अगला क्या जाएगा 100c4 into 100c96 लास्ट रिलेवेंसी वेफन 100c100 into 100c दूसरा क्योंकि मैं 0 n-r कर दिया तो अब देखो लोर इंडेक्स का सम है न वह मिशा क्या रहे रहा है तो अब यहां पर देखो जो साम है न वह 100 है लेकिन क्या है बीच मिसिंग है कौन मिसिंग है 1 99 3 97 5 95 and then last 99 1 वह मिसिंग है और मिसिंग है तो पर क्या करना पड़ेगा आपने को थोड़ा सा और सोचना पड़ेगा कि इसके बारे में जो और दो वाले बाइनोंके लिखना प्लस 100C1 100C99 प्लस 100C2 100C98 और का पर जाएगी का नहीं 100C100 100C0 तो इसमें तुम क्या करोगे सीजिग है इसको लिख लेते हैं अपन 1- – coefficient of x100 in किसमें बताओ 1 प्लस x100 into 1 प्लस x100 तक है ना फिर उसका रिवर्स वाटर में लिखा होगा तो NCR को पने nC n-स आई तो 100C, 0 की जगे रिखे लिख दिए, आपने 100C, 100, into XC, 0, और उसको multiply किया किसे, 100C, 1, और XC, 99, तो उसे corresponding time को multiply किरोगे, तो XC, 100 होगी, उसके जो coefficients आएंगे, उनका सम कहाएगा, यह आजाएगा, तो इसका में लगे होगे, यह इसका coefficient समय, अब तो इसको देखो जान से, तो 18C, 100C, 100, तो यह तो इसकी value आ गई, अब ऐसी, आपने को, क्या नहीं चाहिए, इसमें अपने मीर को, इसमें मीर को नहीं चाहिए, क्या नहीं चाहिए, कि 1, 99 नीच यह लोवर इंडेक्स में, 3, 97 नीच यह लोवर इंडेक्स में, स्काम लगया हो गया, कि मैं 1 प्लस X को, अगला ट्रॉम क्या है मेरा, coefficient of, coefficient of XC100 in 1 प्लस XC100 into 1- XC100, समझ रहे बात को, इसमें मिल जाएगा मेरा coefficient, तो क्या हो जाएगे लिए हम से अब जाएगा, यह मिल जाएगा मेरेको, 100C0, XC0, XC1, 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 तो इसको में सीज़े, 100C0, को मिल्टिप्लाई करेंगे से, पन 100C, 100 से, अगला अगला ट्रम क्याएगा, अगला ट्रम, 100C0, 100C1, और यहां पर जाएगा, 100C100, यह कैसा आएगा, और यहां पर जाएगा, 100C0, क्लिए रहे बात, अब आप कुछ नमत करो, अब आप यह देखो, कि यहां पर यह क्या है, क्या है, कोपिशियंट ओफ एक सीपवर 100 लिया है, लिया है मैंने, तो यहां पर क्या है गया है, प्रकिशियंट ओफ एक सीपवर 50, मिरुप यह पर इसकी पावर क्या चाहिए, प्रिफ्टी सॉरी मेरों कॉपिशन से एक्स थी पावर हंडेड़ का तो यहां पर पावर कितनी होने चीए स्क्वेड़ कितनी जागी 50 तो मैं सिंपल सी है किसे कहता हूं हंडेड़ सी 50 जो रहा होगा वह कोफिशन होगा किसका यहां पर क्या जागा सी कितना तो इसमें जो पॉफिशन आ रहा है तो जो जो इवन लोर इंडेक्स वाले टरम में वह तो क्या हो जाएंगे और बाकि जो ओड़ वाले पर क्या हो जाएंगे आपस में कैंसल हो जाएंगे सारे सारे ठीक है ना इससे पहले बाला अजसे तो फुल मुला के में पर जो अंसर आएगा और क्या जाएगा देखो ज्यान से आप लोग किया आगे है मेरे पास 200C 100 प्लस 100C50 इकोल्स तू कितना जाएगा ट्वाइस ओप 100C0 100C100 प्लस 100C2 100C कितना जाएगा 98 लास्ट में के जाएगा 100C100 और 100C0 यह आएगा नहीं आएगा ठीक है चलो आगी तो आप देखो यह तो बंगे आपने पास रिक्वाइड अपने पास तू को सी लेगी नीच लेगी दिलिया तो कॉंस अप्शन सी जाएगा देख लो 200C100 100C50 अप्वाण 2 को अप्शन अमों 3 से होगा है ना तो में बख लिए कि इसमें आपको बस यह सम में आना चाहिए इसका कोफिशेंट लेना है अपने को ठीक है ना तो जब ल नहीं चीजिए तो मैंने माइनस वाल लेकर उसको उसके साथ एड़ कर गिया बस काम खुच्छा करना है कि बार नहीं आई समीन पूछन है ना चलो नेक्स्ट कुछन नमर इट इट सैविंध आएगा है ना तो देखो सैविंध हो गया पूछन नमर इट क्या करा है इस सॉल हो उसस्लियुन लेलो गोन जाए यह माइनस वनम्युन जाएगा यह का माइनस माइनस वाइस स्कुर का होल स्कुर हो और इन सब माइनस वाइन सख्का हो है ना डी büy फे Upalth because एक सिधियुन आकवर स्ग़िए अब क्या पर दियुक्त से पूल उर्लैव तो यहां पर 1-y² है जाएगा का whole square यहां पर 1-y² है जाएगा का whole square और यहां पर 1-y² का whole square ठीक है ना तो एक बात देखो यह तो बन हो गया वान तो यहां पर मैं कहता प्रम इसको LDE यानिके Linear Differential Equation की फॉर्म में chain करने जा रहो है एक्स xq और रहा रहा है तो एक ताम करो xq से भी divide करतो साथ में xq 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 equal to g बचल रहा है ठीक है अब देखो तो क्या आगया कुल में लागे ऐसा कुशन जाल आ रहा है अपने को 2y upon 1- y² का whole square dy by dx plus यहां क्या बचेगा 1 upon x बचेगा और साथ में y² बचेगा बिल्कुल y² बचेगा plus यहां क्या बचेगा 1 upon 1 xq अचा नीचे whole square था एक बचेगा क्या बचेगा 1- y² बचेगा single अब कुछ नहीं करना आप क्या करो इसको अपन chain करने वाले है दूसरे variable के respect में तो कैसे करेंगे देखो y² upon में क्या है 1- y² इसको क्या रखते हुआ आप t put कर दो तो y² upon में 1- y² को रखा मैंने t तो यहां से क्या आजाएगा derivative निकल लोगे इसके आराम से differentiate करके तो यह आजाएगा 2y upon में 1- y² का whole square into dy upon dx equal to dt dt upon dx सही है ना 2y into denominator numerator minus denominator differentiation into numerator तो cancel out हो जाएगा बाकी सब है ना तो यह complete यही बनके आजएगा क्या आजएगा यही तो क्या आगया क्या आगया solve करके आपका यह आगया solve करके रखो है value क्या आएगी dt upon dx plus 1 upon x into t minus equal to minus 1 upon x आप सही है तो यह आगया है तो एक्ताम करते हैं बना यह minus था क्या यह minus था तो फिर तो यह भी minus आएगा minus यह minus आएगा तो यह minus यह plus का हो जाएगा वाजा के ठीक है चलो कोई बात नी तो यह बत सम्गा भी तो आपको किनीए differential equation तो अपन इसको test solve करते हैं यहाब है integrating factor में का लेगी पहले तो क्या हो जाएगा e2 कि पावर integration of 1 upon x dx क्या हो गया यह lnx lnx से e से e घाए लगा तो क्या बचे लासे था x तो इंटेक्रेटिंग्रेटिंग्रेटर गेगा t into integrating vector equals to integration of integrating vector into qx और QX के काम कौन कर रहा है, 1 upon X cube DX, तो क्या आगे हैं मेरे सामने, T की value लो क्या हैईगी, T की value हैईगी, क्या पूर किया था, आपने Y square X upon 1 minus Y square X, X तो लिखिया, equals to, इसका क्या होगा, 1 upon X square हो जाएगा, तो 1 upon X square के इंट्रीश हो जाएगा, minus 1 upon X, X, तो minus 1 upon X plus C, तो कुल मुला के, आपके सामने क्या जाएगा जाएगा, कर लो कि इसको solve, चलो, next, चले होगे, कर लो भी न, क्या जाएगा, CX minus 1, यह जाएगा, और X को वहाँ लिजाना, तो क्या जाएगा, X square Y square, equal to CX minus 1, into में यह चले जाएगा, जाएगा, तो क्या जाएगा, 1 minus Y square, तो कल लिए न, जो भी आएगा, चलो, देखो, X square Y square, CX minus 1, into 1 minus Y square, थाड़ वाला जाएगा, ठीकिना, चलो, next, question number 9, question 9 ते लो, क्या कहे रहाएगा, अपने को integration करना है, mod of sin X plus cos X, ठीक है, और limit देती है, A minus Y square, तो कैसे करेंगे, ज्यान से, सबसे value है, तो जब भी आपको, trigonometric में, आपने काफी पड़ा हुआई है, sin X plus cos X, A sin X plus B cos X, को open change करते थे, किसमें sin A plus B cos E minus B, की form में कैसे करते थे, under root of, A square plus B square, multiply, divide करके, ठीकिए, तो आपको भिख गया है, तो क्या बन जाएगा, यहांसे, यह बन जाएगा, आपका integration of sin A plus B, यानि की X plus 5 by 4, D X, किसमें है, यह भी mod में है, limit किया है, अपनी minus 5 by 4 से, N pi minus 5 by 4, सही है, अब देखो, X plus 5 by 4 को और और सुन्दर बना लो, इसको क्या कर दो, T put कर दो, तो इसको T put करोगे, तो X plus 5 by 4 को T put करोगे, तो इसका derivative क्या हैगा, D X equal to D T आ जागा, सीधे सीधे, तो अपने इसको यहांसे क्या लिश्क कर दो है, sin T, D T, limit change करो, जब आपने X plus 5 by 4 को T put किया था, तो X की जगा minus 5 by 4 रहोगे, तो उपर लिमिट क्या जागी, N pi, सही है, यहां से उपर लिश्क भी वाली बाद, आगे कोन चलना है, दरूट टू चलना है, अपना चिंटू साँ, तो अब mod of sin T, इसका period क्या होगा, यह सोचो आप, तो आपको पता है, sin X का period क्या होता है, 2 pi होता है, और mod sin X से क्या होता है, अपना pi, तो उसका period क्या है, pi है, तो 0 से N pi है, तो क्या लिश्कितने इसको पनाराग से, N तो आ गया जाएगा, तो 0 से pi sin T dt, लिख दिया, यहां देना, तो अब क्या हो जाएगा, root 2 N, अब आप देखो, 0 से pi interval में, sin positive होगा, की negative होगा, 1st औ 2nd part न कैसा होता है, positive होता है, तो कैसा हो लेगा, mod positive हो जाएगा, तो mod की tension हतम हो, क्या regular limit 0 से pi, तो sin क्या होता है, minus cos, तो minus cos में limit क्या लगानी है, अपने को, 0 से pi लगानी है, PIA, क्या लगानी है, 0 से यह आगी काम तुम खुट से कर सकते हो आपको यह आपको यह आपको इस अपको इसको पॉपर्टि लगा लिया अपने तो इसका क्या खेंगा और दूसरी बाद में ने क्या बता है आपको मोडुलस का उपन करना है ना यह दो बात आपको जहानत नहीं है चलो next portion number 10 दिखते हैं एंक तक subtended by common tangents of two ellipses this and this at origin ठीक है तो पहले एक बात बताओ मेरे को आप यह आपको पता होना चाहिए कि x square upon a square plus y square upon b square equal to 1 में a major axis होती है तो क्या बनता है अपना horizontal ellipse और यह दी major axis भी होती है याने कि तो वह क्या सा बनता है अपना ellipse vertical तो एक बात बताओ इसको में change गरूँ तो क्या लिक्सता हो में इसको x minus 4 का whole square upon 4 तो कितना रहे है 25 है जाएगा स्थिक है प्लस y square के नीचे के आएगा 4 equal to 0 तो इसमें major axis कौन है यह x axis है तो क्या हो जाएगा इसका मितलब इसका जो center है वो है 4,0 पर ठीक है और a की value कितनी आ रहे है 5 और b की value minor axis कितना रहे है 2 ठीक है तो देखो semi major axis आ रहे है 5 यह है 4,0 और वो आ रहे है 5 तो 5 यानिकी minus 1 से pass करेगा ठीक है न तो एक vertex को यहाँ पर आ गया और दूसरा वहाँ चला जाएगा कहीं ठीक है यह आ गया अब दूसरी बात अपन कैसी कर लेते है दूसरी वाले एक vertex की अच्छा इसकी major axis की length कितनी है 10 मतलब यहां से यहां तक की length कितनी है total 10 और यह length कितनी है 4 तो यह क्या हो गया 4,2 और यह क्या हो गया 4,2 आगे चले आप देखो दूसरा वाले एक अपने पास यह है इसको भी प्यार तो यहां बना जाएगा और यहां Y square point में क्या जाएगा 4 तो यह कैसा ellipse आपको दखाई जे रहा है vertical ellipse सही है vertical ellipse में center कहा पर है minus 1,0 पर यहां से यह पास हो रहा है जहां पर इसका vertex था है तो वहीं पर इसका क्या है center है तो यह तो हो गया minus 1,0 और इसका center और क्या कह रहा है यह आगे इसकी 1, A की value आगी 1 और B की value आगी 2 तो कुछ ऐसा रहा होगा इसका मतलब सही है ना समझे मांगी बाद ठीक है ना यह vertical ellipse हो गया और यह horizontal ellipse हो गया लेकिन इसकी vertical ellipse में यह जो axis है इसकी length कितनी है 2 तो यह जो point आएगा वो क्या आएगा minus 1,2 आएगा यह जो उसक करती है center पर ही बताना है आपको तो एक काम करूँ में छोटा सा पहले common tangent दो करूँ तो देहां से आप देखो ना common tangent जो है पहले इसके इसमें parallel to x-axis आ रही है क्यों क्यों क्योंकि जो vertex है जो यह अपना point हो क्या है common है यह 4,2 है और यह minus 1,2 है तो एक line आएगी horizontal line आएगी ठी पर center पर तो यह दो निकाल लो गया प्ता आप से इजी को कहा कोश्चन यह अगल निकला आपको यह एवाला अगल निकला ना है तो क्या करोगे इस वाले एंगल को निकलने के लिए बताओ यह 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 क्या है 00 तो इसका slope निकल लो इसका slope निकल लो angle between two lines निकल सकते है a triangle APQ is inscribed in the triangle OAB, O is the origin with right angle at Q, ठीक है, P and Q lie respectively on OV and AV, if the area of the triangle APQ is divided at times of the area of triangle OAB, then AQ upon BQ is equal to, ठीक है, तो सबस्वे ले ले दो क्या करेंगे, देखो, कोश्चन में ने को कुछ ऐसा कह रहा है ठीक है, एक line है x plus y equal to P, तो जिए अब यह x equal to, x plus y equal to P है तो इसकी length निकल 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 निकल, थीक है, अब यह क्या रहा है कि अपने क्या किया, यह point a है, और यह point b है तो A से अब अपने क्या कि ये ट्रैंगल नाया है A P Q सच देट कि P जो है वो तो किस पर है O V पर और Q किस पर है A V पर और एक ये बात पता है अपने को कि जो ट्रैंगल है वो कैसा है रैटेंगल ट्रैंगल है और रैटेंगल काँ पर है Q पर तो अपने से पोई यह बूश रहे हैं आपसे कि बताओ AQ upon BQ क्या होगा AQ upon BQ क्या होगा है ना AQ upon BQ क्या होगा और एक चीज गीवेन है अपने हों क्या गीवेन है area of triangle APQ is 3 by 8 times of the triangle area कितना OAB का तो इसका मलत क्या होगया OAB बड़ा ड्रेंगल होगया राइट अपने ड्रेंगल एक छोटा बाला APQ इसका area तो इनका जो रेशिय होगा है 3 to 8 का है मतलब क्या है area of APQ upon area of OAB छोटा बाला अपन बड़ा बाला area क्या है 2 by 8 उल्टा लिखो कि तो क्या होगया 8 by 3 है ना चलो आगे चलते हैं तो इसमें तो को समझो ध्यान से क्या करेंगे इसको आप क्या करो कुछ point माल लो इसको है न क्या क्या किया मैंने इसको लिख लिख लिया क्या बताए alpha इस length मैंने माल लिया alpha यहां से लेके यहां तक कि length माल लिया alpha तो यह कितनी बचेगी कोई बताएगा यह length कितनी है PP तो त यह क्या होग की सब्सक्राओंट रहा होगा तो यह कितनी मीश्ए पb accord यह siitä तो मैं इक बात भी मुझा सब्सक्राओं तुम्हाँ कि ट्राइंगल मुझाना है तो मैं चैड़ बिश्यों में तो कोई अंगल कॉमन नहीं आ रा है ना, तो मैंने उपड़ा वाला राइटिंगल ट्रांगल लिया तो उपड़ा राइटिंगल कौन सा पी क्या इसके similar होगा बिल्कुल होगा similar क्यों क्योंकि दोनों में एक एंगल common है और एक एक एंगल 90 डिगरी का रहे तो जोरों सेंगे इस सिमिलर होंगे लेकिन नाम कैसे लोग हो इसका O A B इस सिमिलर टू अब O मैंने कले लिया है न तो इसका मतलब क्यू कले लिए पड़ेगा Q P B Q P B यह लिख लिए बिने है न तो अब्दाव क्या हो जागे अब लिए ते क्या जागे रिष्यो O A अपॉन P Q बराबर O B अपॉन B Q बराबर A B अपॉन B P यह P B, A की बात है न क्या करते है अफन, this upon this अगला वाल फिर next अला है तो क्या हो जो क्या हो गया है पता नहीं है, PQ, पता यह क्या, PQ, नहीं पता, एक्वल टू, O, B के लेंद कितनी है, P, BQ नहीं पता, A, B के लेंद कितनी है, नहीं पता, B, P के लेंद, नहीं पता, पता तो है, P-5 यह सकते हैं, P-5 यह न, लेकिन देखो, यहां से conclusion निपला क्या, लेंग्ल के बंग्या इसका मझे डिया तो इसका मतलग आव गया यह मैंक अलफा पॉल्फा अपं प कुछ नहीं आपको यह P मैंस α alphapa क्रूट 2 आगया बस यहीज से बानी शुल हो जाती ही अपने फिराफट से देखो आप यह A Alphapa यह P है तो यह कितने है गी लेनता पी यह लेनता गई अडरूट आप पर्पेंडिक्री स्क्वाएर प्लस भी स्क्वाइर आ गया है अब यह बार सुना है अलफा स्क्वाइर प्लस प्लस पी स्क्वाइर अप फ्र सेको यह देखोगे कि इगाँ कि इसका क्टा दो किसमें से सब्सक्राइब चाकर ne 2 equal to Aq का square आने बाला है तो देखो twice हो जाएगा इसका minus करेंगे तो क्या बचिए का सिर्फ alpha square plus P square minus का plus हो जाएगा क्या? yes plus हो जाएगा 2P alpha upon 2 equal to Aq का square यह आगा मेरे खाल से alpha plus P का square यह P plus alpha यह प्लस alpha लिख जेते है P plus alpha का whole square upon में क्या है 2 तो Aq कितना जाएगा यहांसे? Aq जाएगा इसका under root तो क्या जाएगा यह? P plus alpha upon root 2 यह कोन आ गया? Aq अब Aq आगया मेरे पास तो मेरे क्या निकाला है Aq upon Bq तो हो गया question खताम क्या करो गया Aq upon Bq कितना आ गया? Aq कितना निकाला है मैंने भी P plus alpha upon root 2 और वो क्या है Dq P minus alpha upon root 2 तो root 2 से बढ़ जाएगा P plus alpha upon P minus alpha अब पहरे लोगा अब आप एरिया ले लो एरिया क्या है? A1 upon it 2 क्या है? तो A1 कितना आएगा? छोटे वाले का एरिया कितना आएगा? Half base into height तो half base into height लोगा तो कितना हो जागा यह? हाँ? यहाँ लिखूंगा पहले? लिखूंगा? लिख दे ताम चलो ठीक है? यह लिखूंगा यह लिखूंगा यह लिखूंगा देखो A1 upon A2 बराबर TYA यहाँ से क्या मिल गया? A1 कितना हो जागा? Half base into height यानि कि under P plus alpha upon root 2 into height into height किया जेगी P minus alpha upon root 2 ठीक है? equal to में कितना है? 3 upon A और नीचे इस क्या आएगा? Half P square इसको solve कल लो यह कट गया root 2 into root 2 कितना हो जाए? 2 1 solve कल लो तो क्या आए? P square minus alpha square upon P square 3 by 4 1 minus alpha square upon P square 3 by 4 alpha square upon P square आ रहा है आपका 1 by 4 बचेगा तो अब देखो यहान से अपने पास P plus alpha upon E and T minus alpha P plus alpha upon Q minus alpha क्या है? यह है और यह है यह आप यह आ रहा है तो इसकी value क्या जेगी P upon alpha की P upon alpha की value जेगी 2 2 इसमें लगा दो आप component to divi इसका 2 plus 1 upon 2 minus 1 इसके बाद तो इसके बाद तो इसके बाद तो इसके बाद तो पुछ नहीं किया यह alpha है यह P minus alpha यह दोनों क्या होगे इसके? पाइथा के रस्थेरों नगाली में यह बढ़ी है ना आपको याद होगा कि यह कोई भी spare होता है तो इसके डाइगनों निकालते ना पन यह A है यह A है तो यह कितना होता है A root 2 तो यदि A A root 2 है तो यह कितना हो जागा A A है ना उल्टा हो जागा root 2 से duet कर देंगे तो वही मैंने किया P minus alpha upon root 2 P minus alpha upon root 2 उसके अतिया किया area का ratio लिया है ना चलो next question number 12 question 12 में लिगो क्या कह रहा है consider fx equal to this जब x value क्या नहीं है 5 by 2 तो कह रहा है 4x belongs to 0 n f of 5 by 2 कितना है 3 तो where this denotes greatest integer function ठीक है यह GIF है ना चलो और आपके करा है f is continuous and differentiable at x power by 2 अच्छा मनला 5 by 2 कर पने को क्या चेक करने है continuity और differentiability तो continuity differentiability चेक करने के पहले में कहा करूं 5 by 2 रखते रहो आप इसमें 5 by 2 रखते रहे तो क्या हो रहा है यह बच रहा है f x equal to क्या बन जाएगा देखो जाएगा gif of 2 into sin 1 minus sin square और 1 minus sin square क्या होता है cos square तो क्या हो जाएगा sin into cos square आगे चलो plus modulus of modulus के अंदर क्या हैगा sin x क्या है 1 minus sin square 1 minus sin square अगे cos square तो यह हो जाएगा mod of sin cos square नीचे same आएगा बीच में बस minus sin है ना same है ना हाँ same है 2 sin cos minus का यह होगा sin cos square है ना mod अब देखो क्या क्या रहा है x लाही कर रहा है 0 से πाई में x लाही कर रहा है 0 से πाई में positive होगा positive तो open कर देएगा modulus को plus sin के साथ f x equal to sin cos square sin cos square 3 sin cos square और नीचे क्या हो जाएगा सिर्फ sin cos square ना 0 से phi interval ना इसलिए क्या होगा positive open कर दिया उसको मैंने यह आ गया यह value आगी अगी आपका solve करके f x सीथी 3 r i solve करके इसका मलब भी पैसा function है constant function है continuous differentiable होते है आपका f x is continuous at x equal to 5 by 2 and angular point of a cube of edge a from the diagonal which does not pass through the angular point अच्छा यह है आपसे कह रहा है कि एक कोई cube है और उसकी length edge की length है क्या है a है तो मैंने इस cube को length edge माल लिया a इसको अपन माल लेते है origin 0 0 0 तो यह point क्या जागा इसको माल लेते हैं लिए x इसको माल लेते हैं y और उसको माल लेते हैं z है ना कोई रिक्तर भी है कुछ है ना माल लो अब दूसरी लात आओ मेरे को एक बाद आओ x y z तो एक बाद आओ मेरे को आओ छोटी जी इसके coordinate क्या आओ a 0 0 y के क्या आओ 0 a 0 और इसके आओ 0 0 a तो मेरे को इस बाद आओ question में क्या क्या रहा है question में क्या रहा है आपको किसी भी point से किसी भी corner से क्या है length निकालनी है मलब है question में यह है किसी भी corner से आओ length निकालनी है इसकी उस diagonal की जिससे वह angular point पास नहीं हो रहा है तो मैं क्या करूं इसको जाइन कर दूं और इस पर पर्पेंट्र प्लालूंगा मैं तो यह angle के ताइ इस पर पर दो निकालनी है चेकर Draug तो मैं एक काम तो मैं एक काम करूं किसी प्टेंट से प्रपेंट्र दिरिश्टय निकालनी है पर फेले तो लाइन की लैंदं की Equation अलम की Equation क्या बनेगी दो Point यह जो Point यह प्लेंट किस प्लेन में आहा है य। पॉइंट आ रहा है य, जेड पेल में, तो इसका x कोडिनेट क्या रहा होगा, 0, x कोडिनेट 0 होगा, तो 0, a, a लिख सकता हूं में इसको आराम से, सही आदा आवी समगे, दूसरी बाब, equation of line passing through two points, क्या होती है, x-x1, x1 इसको ले लो, x-x1 अपॉन, x2-x1, minus a, y-y1, 0 हो गया, अपॉन में क्या जागा, y2-y1, तो यह कितना आ गया, a-0, a, z-z1, तो फिर से z-0, अपॉन में क्या जागा, z2-z1, तो कितना आ गया, a, यह आ गया, यह equation of line आ गई, अब इस line में क्या करना है मेरेको, इस distance में कहलना है, perpendicular distance को, तो क्या तरीका होता है अबना, कि मैं क्या करूँ इसको, lambda माले लो, lambda मानकि यह general point आ जागा, p, तो इसका dot product क्या होगा, 0 किसके साथ, op vector, और इसके direction ratio का dot product क्या होगा, 0 होगा, क्यों, क्योंकि यह यह जो vector है और यह जो vector क्या होगा, perpendicular होगा है तो निकाल लोगी से फ्रापट से, क्या जाएगा, point p, point p आजाएगा, minus a lambda plus a, a lambda, a lambda, a lambda, यह आगया, अब मैं op vector निकाले जाना हूँ, तो op vector क्या होगा, वो तो क्या है, origin माना आ जाने, तो सीटे यह आ जागा, सीटे सीटे, सी a lambda, plus a, i cap, plus a lambda, j cap, plus a lambda, k cap, आरी बसलने, अब इसके बाद चलो, op vector का dot product इसके साथ, मैं a vector मान लेता हूँ, और a का मतलब क्या है अपर, a का c vector, चलो, d vector मान लेता है, d vector, और d vector क्या है, direction issue क्या है, direction issue क्या होगा, this into minus a, तो minus a into, minus a lambda plus a, plus a lambda into a, plus a lambda into a, ये क्या ना चाहिए, ये dot product 0 आना चाहिए, तो एक का मतलो, यहां से lambda की value निकल लोगा, a, a, a common आगया, तो a square, a square, a square, क्या होगा, cancel out to be 0 होगया, क्या बच्चिका सिर्फ, lambda minus 1, plus lambda, plus lambda, equal to क्या आगया, 0, तो lambda की value कितनी आ रही है, से 1 upon 3 आगई, तो lambda की value 1 upon 3 आगई है, तो lambda की value 1 upon 3 यहां रख देना, तो ये क्या जागा, point आजागा, point की क्या, origin से distance, निकाल लोगा आराम से distance फ़रूले से, ठीक है, तो ये इसका हो जागा, आराम से, ठीक है, चलो next question number 14, 14 में देखो, क्या कर रहा है, अब 3 by 4 रहोगे, तो 3 by 4 पर, 10 3 by 4 कितना होगा, minus of 1, तो minus 1 का cube root minus 1, तो 1 minus 1 0, और नीचे भी क्या हो रहा है, minus का 1 upon 1 root 2 का square, plus 1 upon 2, plus 1 upon 2 into 2, minus 1, minus 1 plus 1 0, तो 0 ये 0 की form बन रही है, 0 ये 0 की form बन रही है, या तो इसको अपन rationalize करें, या तो अपन इसको rationalize करें, rationalize का मतलब यह नहीं हो था, कि मतलब इ इसे नहीं, rationalize का मतलब क्या करना चाहरा हूं, कि जिस टर्म की वज़े से, ये 0 is 0 की form create होई है, उसको महा से guide करना, तो यहां से क्या करोगा, आप 1 को लिखोगे, 1 की power, 1 upon 3, तो इसको आप क्या करो, multiply, divide कर दो है, और इसको क्या बना दो, आप AQ plus BQ, AQ plus BQ की form में लेकी जा जाएगा, 1 का differentiation 0, इसका differentiation क्या हो जाएगा, 1 upon 3, 10x की power, minus 2 upon 3, 10x क्या होगा, second square x, upon में क्या हो जाएगा, 0 minus 2, ये क्या होगा, 2 cos x into, वैसे तो सीड़ी सी देखो, क्या है, minus cos 2x है, minus cos 2x का differentiation क्या होगा, sin 2x into 2 हो जाएगा, sin 2x into 2, cos 2x है ये minus sign common लेना पढ़ेगा, तो cos 2x का differentiation क्या होगा, minus 2 sign 2x, तो मैनस मैनस प्लस हो जाएगा, अब इस max की value क्या होगा, limit क्या है अपनी, limit है extending to 3, 5, 4, तो x ही जगा 3, 5, 4 रखोंगे तो अपना answer आजागा है, चलो next question number, 15, let ABCD be a tetrahydron such that edges AB, AC and AD are mutually perpendicular, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, अब जो क्या है question में, एक tetrahydron नाल होगा पहले, जिसमें क्या है, तीन उसकी जो edges होगे है, they are mutually perpendicular to each other है, एसे है, अब लो, यह इसके perpendicular है, और यह इसके भी perpendicular है, इन आपसे perpendicular है, इसको O मानलो, इसको, O नहीं मानलो, यह दिर खाए, क्या है यह, A, B, A, C, और A, D, तो इसको A, E मानना पढ़ेगा, यह, A, B, A, C, और A, D, यहीं मानना पढ़ेगा आपको, ठीक है, लेकिन कुछ कह रहा था, इसमें, क्या कह रहा था, 3, 4, 5, S की, क्या है, area, area of triangle, A, B, C, यानि की, जो base है, triangle का है, वो कहा है, 3, base हो, चाहिए, कुछ भी होए, मनला, एक जो base है, उसका area है, 3, दूसरे एक कॉन 5, 5 है न, हा, 5, unit says, area of triangle, B, C, D, अच्छा, एक फिस बचिया, उस right वाला, तो उसका area निकलना है, अपने को, तो देखो, ज्यान से क्या करेंगे, है न, एक यह वाला, यह हो गया 3, यह हो गया 4, यह हो गया 5, तो यह जो रह गया उपर वाला है, इसका निकालना है, तो एक का X BD, यह तो पता है न, B C X BD, जैसे निकालना है इसका, तो B C X BD में क्या हो जाएगा, बताओ, B C X BD का मितला हो गया आपका, देखो, B C X BD, B C, तो एक काम करो, इसके कुछ वाला हो, पॉइंट्स है न, तो एक काम करेंगे, पर पहले, क्या कर सकते मताओ, ठीक है, एक का करो, इसको कुछ माल लेते हैं, इसको कुछ माल लेते हैं, इसको कुछ माल लेते हैं, इसको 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 माल लेते है तो इसका इरिया कितना दे रखाए अपने को 4 दे रखाए तो वो क्या वजागा है हाफ बेस का कामद बॉण कर रहा है यह हाइट का यह मन लो तो क्या वजागा है यहां से बी इंटू सी हाफ इसके लेंट इसके लेंट के रहेंगे जिरो बी जिरो बी जिरो बी जिरो और इसको जीरो यह प्रहम इसे बी एक्सिंगना दो क्या हो गया जीरो जीरो सी हैरिया ना झालोत चलो तो बताएः अब क्या गेषरNत निकालोगे आप बींजरों पिद्ध्य अहयागर्स अन्ध telling परत्ते में तो पनाफर화 मांध्निचिट आप हाँ, इसका कर लो आप I, J, K, B, C, B, C, तो 0-A, minus A, B-0, B, और तीसरा क्या होगा है, 0-0, अब आजाओ, BD वेक्टर, तो BD वेक्टर क्या बजाएगा, अब आजाएगा, this minus this, तो minus A, 0, और C, सही है न, चेक्ट कर लें, 0-A, minus A, C, सही है न, इसको क्या में टिकल करो, इसका area, क्या हो जाएगा, half of, देखो, I के साथ क्याएगा, B, C, minus 0, B, C आजाएगा, B, C, I के, J के साथ क्याएगा, minus का AC, तो plus का AC हो जाएगा, और K किसाएगा यह 0, और यह minus का, minus plus, तो AB आगया, AB इंटू के क्या है, क्लोगे बागे, साथ, इसका main application क्या हो गया, under root of, क्या होता है, A, I, E, plus B, J, plus C, का under root of, A, square, plus B, square, plus C, square, तो क्या जाएगा, A, square, B, square, plus B, square, plus C, square, plus C, square, A, square, तो वो AB, B, C, C, आपको पता है, कलोगे बागे, next, question number, question number, question number, next, 16, 15 हो गया, 16, statement मताना है, क्या होगा यह, तो इसके लिए आप कुछ नहीं, टॉलोजी, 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 '' marca पे संवुचन हम A? कि इसका में चलना होता है ''and। मhנ्ण समुचनह क्या है कांष्ट होными सबख्ड क्या है काَ आगा ही है and यहां पे क्या होगा ? तो फॉल्स हागा है और Swift आया…। फॉल्स हागा यह पेले यह रह्ले हो पर दोवं ऑ फोल्स हां है तो तो देखां पूलस का निगशन को यहां आगा है था पर जो ऐलेदा था दोपर shipment in तो इंटसें, बोल दो यूनियन हो है ऐसे भी करते हैं पॉल्स और ट्रू अब अब आगा रोगे हमसे तो क्या आएगा, क्या आएगा फॉल्स याएगा इस चारव ना तो फॉल्स आरे एइस ने चारव हो गया, ए यह क्या है, क्या है फॉल्स हो गया, जालो next question सब्सक्राइब करें, तो पताओ, रेलेशनार क्या होगा, तीनों बताने हैं, अपने को मनलब, रेप्लेक्सिव, ट्रांजेटिव, होगा की नहीं होगा, चलो, शुरू करते हैं, सबसे पढ़ा लेते हैं, ए रेलेटेड भी है, कैसे, A-B क्या है, इसक्यू स्मेट्रिक्स है, चलो, शुरू करो, तो देखो, एक बाइप्लाव मेरे को, A related to B है अपना, कि A-B is, A-B is, isqueue symmetric matrix है, इसक्यू symmetric matrix है, चलो, तो देखो, A-B भी isqueue symmetric matrix है, इसका मनलब क्या हो गया, कि A-B का यहीं में transpose लेलू, तो lot के क्या हैगा, minus of A-B आएगा lot के, इसका मतलब, तो आपन क्या कहेंगे, कि A खुद से related है की नहीं है, तो आप बताओ, A related to A, होगा की नहीं होगा, अरे, A में से A को गटाओगे, A-A क्या आजाएगा, 0 matrix आजाएगा, और A-A यह भी 0 matrix है, इसका मतलब क्या हो गया, कि A 0 matrix तो हमें से क्या होती है, इसका symmetric होती है, तो यह flexive है, अब पन चलते हैं, कहाँ पर transitive पर, तो transitive के लिए बाद कलो, यह transitive के लिए symmetric के लिए है, symmetric, symmetric की बाद कलेते हैं, तो symmetric में क्या होगा, बताओ, symmetric के लिए क्या होना चाहिए, यदि A B से related है, if A is related to B, then B must be related to A, तब यह पन क्या कहेंगे, जो matrix यह अपना relation है, हो क्या है, symmetric है, चलो, तो A related to B का मतलब क्या ह हो गया, कि यह क्या होता है, आपने को, A minus B क्या है, इसकी symmetric matrix है, यानि कि A minus B का transpose क्या आ रहा है, A minus B आ रहा है, minus of A minus B आ रहा है, तो B related to A होगा की नहीं होगा, जो सिंपल सी बात है, होगा, आप सोचो, कि A related to B है, मतलब A minus B यह दिए symmetric matrix आ रही है, तो इसका मतलब B minus A भी तो 0, 0, 3, 4, यहाँ पर ले लिया, यह A मल लिया और यह B मल लो एक, मैंने 2 वेटी वाटर की लिया है, महाँ पर 3 वेटी वाटर है ना, तो जाने के रिवस, यह मैंने ले लिए B matrix एक, क्या ले ले है, 4 और 3, सही है ना, कुछ भी ले लो है, 5 ले लो, तो यहाँ पर क्या हो जा तो आजागा है ना, इसकी symmetric है, तो आप यही दी B minus A करोगे, B minus A करोगे, तो इसकी symmetric आएगी ना, आएगी, आएगी मिल्कुल, 6 में साहँ गे तो plus 1, बट 3 minus 4 क्या होगा, minus 1, तो क्या होगा, तो क्या होगा, तो क्या होगा, यहाँ तो मतलब कि, if A related to B है, तो B related to A होगा ही ह होगा, तो इसका मतलब यह symmetric भी है, चेक भीकल लिए, अगरो इसी है, ना, नॉर्मल, लास्ट क्या है अपना, ट्रांजेटिव, तो ट्रांजेटिव के लिए क्या check करेंगे, बता होगा, ट्रांजेटिव के लिए अपन ऐसे है, कर सकते हैं, यदी, ट्रांजेटिव के मिल् अपना, reflexive भी है, और symmetric भी है, इसको clear कर रहा हूँ, चलो, अब मैं बात कर रहा हूँ कि इसकी, ट्रांजेटिव के केसमे क्या होगा, देखो, यदी, A related है, B से, और B related है, C से, तो उसके गाद अपने क्या प्रूप बनना है कि A related होगा, C से, टेक है, देखो, A related है, B से, इस C का जो transpose होगा, क्या होगा, B minus C के negative के equal होगा, अच्छा, इसका होगा होगा, कि A related to C होने के लिए, क्या चाहिए, अपने को, कि A minus C का जो transpose है, whole equal to किसके आजाना चाहिए, minus of A minus C के, तो कर ले दिल, check, तो A minus C के transpose को, क्या मैं ऐसे ले सकता हूँ, फोड़ी देखो, A minus B plus B minus C, C, दो matrix सुना लिए, मैंने अंदर, चिंटू-चिंटू जी है न, सुन जाने के लिए, A minus B plus B minus C, तो A plus A minus B और B minus C बना लिए, अब A minus B, बना तो लिए, अब आपको बता हूँ अच्छी, कि A plus B का जो transpose है, तो अपने इसको कैसे लिए सकते हैं, A का transpose plus B का transpose, तो इस transpose को अलग minus of A minus B आजाएगा, और यहां पर B minus C का transpose क्या हो जाएगा, B minus of B minus C, इसको आप simplify करो, तो क्या हो गया, B से B cancel out, क्या बचेगा है यहां, C minus A बचेगा, और you can write minus of A minus C, आरे मेरी बस हमें, तो A minus C का क्या हो गया, इसका मतलब मैं यह कह सकता हूँ, कि A minus C का transpose को इसके को ला रहा यहां, कि function is also transitive, तो तिये नो है, transitive भी है, symmetric भी है और reflexive है, इसका मतलब किया है, the function is equivalence relation, it is an equivalence relation, कि के टीनो है, चलो, next question, question number 18. 18 विजने दो क्या कह रहा है, a vertical pole is fixed to the ground, is divided in the ratio 1 is to 9 by a mark on it, with a lower part shorter than the upper part, if the two parts sub-trend equal angle at a place on the ground, 50 meter away, 15 meter दूर है कहां से, उसके pole के base से, what is the height of the pole, वे हो, कुछ ऐसे गह रहा है, कि एक पोई भी क्या है, पोल है, अब पोल का क्या कह रहा है, पोल का ही कह रहा है, आप से, दो पार्टों ड्राइड है, पोल, 1 is to 9 के इसी हो, कहां से, बेस से, ठीक है, यानि कि इसको आपन पोल माल लेते हैं, A, B, और नीचे से, 1 is to 9, यानि कि ये पार्ट 1, X, तो ये कितना हो जागा, 9X, और ये क्या कर रहा है, एक किसी उस पे, ground पे, 15 meter दूर, पोईंट है, इसको माल लेते हैं, C, तो इस पे क्या कर रहा है, तो इक को लेकल सक्टेंट कर रहा है, ये अलफा है, तो बताओ, height of, क्या नहीं, pole, what is the height of pole, ठीक है, चलो, शुरू करते हैं, तो कुछ नहीं करना है, इसको आप खुचे कर सकते हैं, बड़े अराम से हैं, एक बाल छोटरा ट्रेंगल लेलो, triangle, इसको नाम देतो, D, triangle लेले में, A, D, C, या D, A, C, एक ही बाते हैं, CAD, CAD, C, A, D, CAD, triangle, A, D, C, 10, alpha, x upon 15 हो गया, दूसरा, 10, 2, alpha क्या बाताओ, triangle, C, A, B में, CAD, triangle, C, A, B में, क्या बाताओ, 10, 2, alpha बाताओ, 9, 1, 10, x, और नीचे को इतने बाताओ, 15, सही है, रेशियो को चेंज कर लेते हैं, हमेशा ऐसे multiply करें, किसी constant से, ठीक है, चलो, तो यहां से 10, alpha केतना है, x 15, अपने को क्या निकालना है, इसमें x निकालना है, तो 10, 2, alpha का formula क्या बाता है, 2, 10, alpha, 1, minus, 10, square, alpha, इसको खुद से solve करना है, वाबको, 10, x upon 15, तो 10, alpha के लिए लिए, x upon 15 हो रख देना, आजा का सालो के, चलो, next, question number, 19, देखो, क्या कह रहा है, इफ, alpha, beta, other roots of the equation, this, and gamma, delta, other roots of the equation, this, then, such that alpha, beta, जो में, प्लॉंग करता है, s को, then the interval in which a lie, a का interval थाना है, अपने को है, तो यह कुछ condition है, इसी बनकी, देखो, दोनों का coefficient कैसा है, positive है, दोनों का coefficient कैसा है, positive, तो यह मैंने मालगी, second value equation का graph है, तो यह gamma और यह delta, तो उनके जो alpha, beta है, वो इसी बनाई कर रहे हैं, gamma से, delta के बीच में, यानि कि, alpha और, कुछ ऐसे रहा होगा, ऐसे, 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 हैना, कुछ भी होगता है, alpha, beta, एक पर होगे, तो क्या हो जागा, touch करेगा, लेकिन, root से हम बहुत अलग अलग है, तो क्या हो जागा, cut करेगा, प्रोपर उसको है, लेकिन, alpha और beta होगे, क्या है, series में, यानि कि, alpha पे जो value हैईगी, और beta पे जो value हैईगी, किस में है, इस वाले function में है, वो कैसी हैईगी, negative हैईगी, यह मिरों पदल गया, यानि कि, क्या कह सकते हैं, बनाराम से, यह इस functional में क्या पूट कर दूँ, alpha, तो यह negative आएगा, इस functional में क्या पूट कर दूँ में, beta, तो भी वो negative आएगा, ठीक है, चलो, शुरू करते हैं, पर इसको है, तो क्या कह रहा है, देखो, x square, minus 2x, minus का, a square, plus 1, equal to 0, 2x, ठीक है, 2x ने, ठीक है, तो देखो, एक काम करें, पर छोटा सा, factorize कर लो इसको, 2x है, 2x है, 2x है, ठीक है, तो इसको मैं रहे दूँ क्या, 1 minus, a, x, इसको रुपर factorize कर ले पे हैं, क्या हो जागा, यह यह जागा, plus का, 1 minus a square, तो 1 minus a into 1 plus a, तो आगे न, 1 plus 1, 2 हो जाएगा, सही है, तो मैं इसको कहल लुप, 1 minus a into x, minus 1 plus a into x, और क्या हैगा, plus का, 1 minus a square, तो equal to 0 है, आ रहे न, यह जा रहे चेक कर ले, न, क्या रहे है, 1 minus a, तो minus का 1, minus 1, minus 2, और यह plus का a, वो minus a, ऑटेक है, ठीक है और दूसरा 1 प्लस A आगया ठीक है ना तो दोनों को add करेंगे तो कितना हो जागा 2 तो 2 आ रहा है sum of roots, product of roots 1-a square, yes 1-a square ठीक है चलो तो दोन roots आगे, एक इन में से alpha आए और A बीट आए तो कुछ मत करो आप, आपको जो equation देर की लिए ना दूसरी वाली उसको gx मालो इकमट के लिए gx तो gx क्या हो जागा अपना x square minus 2 into a plus 1 into x plus a into a minus 1 तो आप कुछ मत करो, यह जो equation अपने gx मानी है, इसमें क्या करो आप पहले इसकी value निकाल लोग इसकी alpha की और फिर beta की और आपको जनके है का! कि कंडिशन कुछ ऐसा लिए कि पहले वाला पना फिर उला तहला यहां हो दूसर वाल यह इसके रूट है, वह यह जो ऐसे मानगा अंधर हो होते होते हैं क्वालिटिक लेस दिन जीरो है और उसमें जो वेरी वाले वो रियल है तो उसके किसमपन के लिए लेते हैं डी लेस दिन जीरो तो यह ना और सो कोफिशेंट अब एक स्क्वार क्या है कैसा है पॉजर्टिर तब ठीक है ना तो यह तुम्हें एक बड़ा से ध्यान रखना है चलो नेक्स्ट कोश्चन मार नैंटीन हो गया है फ्रेंटी फाइंट पॉइंट पॉइंट ऑन दा लाइन टू एस प्लस वाई रिवाए प्लस वानिक्ट जीरो सच डेट पीए माइनस पीवी इस मेक्जिमम कीके यह बहुत अच्छे कोश्चन है ना ऑप्टिमाईजाशन क प्लस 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 टीवाए प्लस डूए प्लस एको अपने को रहा है अपने को पीए मैनस पीवी के मॉद्यल निकाल दीए तो इसमें क्या होता है अप देखो पी ए माइनस पी वी की maximum value के लिए, sorry, पी ए माइनस पी वी को maximum हो, तो वो point पी भेंट करना है इस line के उपर, यह नहीं किसे माल लो, यह P point है यहाँ पर, तो यह P point कहां पर हो, कि जो पी ए माइनस पी वी करें, तो क्या यह maximum आए, तो देखो क्या होगा, मैंने इसको join कर दिया, इस angle को ले les money theta, तो इस triangle में cosine formula लगा, तो क्या होगा, 재ж inspections equals, così equals to, स्के हाँ आउए, square plus square equal to minus square square, अप उन में कहाईगा, 2 times of this into this, यह यहाँ, तो एक काम करो, इसको माल ले लेसे है,after क्या, A, इसको माले थे B, तो क्या हो जाएगा, A square plus B square minus AB का square, अपवान में क्या जाएगा, अपवान में आजाएगा, 2AB, जए हैंना, जहनों, a left माले यह होगी, cos theta तो क्या होगे, यहांसे ही आगया, A square plus B square, यह क्या से लाजाएगा, और minus का क्या बचाहेगा, आपे ab square एकपोल तुम क्या गया 2ab cos theta तो द्धान से देखो इसको मैं ऐसे लिख दूँगा a square प्रस b square minus 2ab cos theta या एक काम करो ह्दवा सा समझो पहले कि मेरे को यह दाओ और cos theta की range क्या होती है minus 1-7 तो इसकी value वह में एकपोल तो इसकी value वही थी less than or equal to 1 रहेगी इसकी value क्या रहेगी less than or equal to 2ab रहेगी हमेशा ठीक है ना तो यहीं पे मैं पहले change ही कर देखा हूं पहले less than equal to kya होगा main square-based square means a evil square means qada a AGख क्या होगा मेशा a-b को होली square से जधा होगाYes पस्वान लभन कहा है कि सकते हैं A Minus B. यानि क्योंके यह A कोनेशन में? A कोनेशन में? P V. B कोनेशन में? P A. सेही है ना? यहसे में मोड लगा तो हुए ना? वैसे तो बोले स्कोर नो कोई दिखत नी है लेकिं मोड लगा रही है यह में इसे कहा है रहेगा? तो आपन क्या कह सकते हैं कि mod of PA-PB is always less than equal to AB से सही है ना तो AB की जो length आएगी वो क्या होगी इसका उप्लब maximum length होगी कि PA-PB की यानि PA-PB की maximum length निकाली है value निकाली है तो क्या है वो AB आसकती है यानि कि यह जो line है यह पून दे रही है maximum length area यानि PA-PB की मैक्सिम होगा कब जब अपन कहलेंगे PA-PB maximum होगा कब जब AB के along लेंगे इस distance को पनके इसके AB के along यानि क्या हो गया यही मैं AB की equation निकाली हूँ तो यह जहां भी देखो तो यह line आप क्या दे रही है 2x plus 3y plus 1 equal to 0 यह point है आपका 2,0 और एक और point है आपका 0,2 तो इनको join कनने व लेंगे यह line होगी वो जहां इसको काटेगी है ना line को वो क्या है अपना required point हो जाएगा तो आप कुछ मत करो A दे रहा है B दे रहा है अब AB की equation निकाल लो AB की equation क्या बजाएगी बताऊ जब दी से मेरको equation और AB क्या जाएगी y minus y1 equal to x minus x1 into slope, slope क्या बजाएगा 2 minus 0,2 0 minus 2 कितना बजाएगा 2 minus 2, तो कितना आगया minus का 1, तो y बराबर आगया minus का x प्लस का 2, प्लस का बनाए 2, तो क्या होगा यहां से x plus y बराबर 2 आगया, तो x plus y बराबर 2 को आप solve कर लो इसके साथ, इस लाइन के साथ, तो क्या मिल जाएगा आपको xy point मिल जाएगा, ठीके, चालो, next question number 21, इसका मनुलाब अपन करते हम section D हैना, section D में कैसे है integer type questions है आपक आपका अपन करते हैं, omega की कवर 10 इकल टू 1, यादा रहा है, q root of unity, q root of unity, लखते हैं, omega q एकल टू 1, यादा रहा है, तो अपन क्या है, omega की वर 10 इक वेल्या होगा, जिसमें से omega की 1 आपकी एक value, तो क्या होगी, और बाकी, जो 9 गशी value हो, क्या होगी, omega 1, omega 2, omega, omega, omega 1, omega square, omega square, ना 9 तक आरे वा समने चलो आगे हम मेरे को इक बग आओ एक बग हो इसको मैं इसमें कुम द्हान से को यह जो एक्वेशन लिखी विए आपके सामने को मेंगा की तक इसमें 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 हा तो इसमें समोerd प्रूट्स सुखरो उन प्लस सु में क्या होगा जात को सबसर ना निगा तो इसमें कौंद मिस अपने पास नाइन भी तो कि ऩिर्फ में आईंगों तक सम उप्रूट्स हो गए सम आ दो सम ऩछी में सकते लिए से में एक मिलन को गोगनाओ एक थैए थी क्लिसरा य conservative देहाँ से लोग ऑ sigue मिलने को ना ढ़ीक है लोग मिलने की इतना है ब्श्री बीने के इतना रहे किός द्रूड स्के 29 लखेंट के अंदर किमने थे एक अधर तो स्वाव जोटे यह से लेकर नाइन तरका संथ्च दो क्या हो गया जीडिव क्या हो गया बचा कि आपने पास माइनस का हुअ चीओ वहोडा है किता हो स्फ़ेट किवा भाह्युंह तो अब इसको ऐसी मुर्णलें ना चैना कशा हो होन्हें प्लस ओमेगा कि पावर ना है प्लस और मैंने अब बताओ इसको में यह मिरीजी दलब टू बर नगे बड़ी यहौ एक टैन ओवेगों के टो लॉट रॉइज प्लस होंगे तो टू हो गया विज तो टू होगक ऐसका तो अठाएं कि अगा तो लॉट पूड उड़कर रहाएं तो लॉट नगए अंसर के एकाइगा एकत्व हाएं इसके बाद 2nd question के गए रहा है, the number of solution of this, क्या हो जाएगा ठेपो, क्या लेक्स एचे को बन, x plus, क्यो डिफरेंट, integriate क्लो, यह इसको माल लो 1st function, इसको माल लो 2nd function बन पो, तो क्या हो जाएगा, 1st function into integration of second, तो यहां पर लिमिट के लगा होगे आप जीरो से एक्स एक्स अब यहां पर चलना है अपना एक्स प्लस रखो तो यह क्या है एक्स एले नेक्स आ जाएगा और बाकिव तो क्या होगे जीरो माइनस अपने को बताना है कि यह अपने को नमर आप स्लूशन निकालना है तो याद करो अपन क्या करते हैं जब भी अपने यह इसा में नहीं ना है यह ना यह बना लिए यह यह बना लिए यह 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 तो बन पर यह जीए तो वन पर यह जीए जीरो हो जाएगा और यह बन पर यह बना लिए इसकी वन ठीक है चलो आगे अब देखो वाई इपल टू एक्स अपॉन थी का ग्राफ कैसे बनेगा तो स्लूट कैसा वन से काम है तो यह कुछ प्रवाइगा यह कुछ ऐसे बना हो देखो वन पर वैल्ली की आगी इसकी वन अपॉन ठीक हो जारा यह बन्रेख विए तो यह यह को आप था यहां पर यहां पर यह यहां पर एक बनार ऑन ऐक हो बाट कर यह तो यह लाइन ऐसे बनेगी कुछ ठीक है ना और दूसरा यह कितने पॉइंट पर अगट करनेगी यह चेक करना है आप यहां पर यह क्या है लाइन की जो वैल्यू वह कम है किससे एलनेक्स से आपके वैल्यू रख लो कोई भी किसमें एलनेक्स में रख लो एक्स ब्राबर एक लेकिन मैं बात करूं किसकी एक्स अपान थी की तो एक्स अपन थी में वैल्यू बहुत बढ़ी आएगी कितने आएगी काफी बढ़ी आएगी तो यह ग्राफ का उपर चला जाएगा कहां से बीच में यह जाएगा गरीब 6 के आसपास जाएगा इना 5-6 के आसपास क्या लो ऊसलों देखो इसमें से आख सुमान ले ईसमें से सट कॉमन ले एब्सक्राइगा वाई इस पासफ्रमें टोर listeners कॉध् संट बाई ही यहा जाएगा रजाएคए यह जैए Z Square. यहां पे कितना आगए? बताओ दीजिए मेरको. यहांपे क्या हो जए nurs si, यहांपे क्या हो जएक 18 यहांपे क्या हो जएक, y2 plus 1 upon y. और यहांपे क्या जएक z2. चलो, यहां जाओ ज़ेड कामन लो तो x2 y2 z2 plus 1 upon z यहां गएा. अब एक काम करूँ इसमें R1, R2, R3 में तो यह जो 1 upon X आया है, हो वहाँ से गया हो जाएगा और यह बहुत ही सुन्तर सा form नजल आएगी आपको जैसे कि X का multiply करो R1 में तो क्या होगा यह XQ प्लस 1 यहाँ पर XQ यहाँ पर XQ यहाँ पर क्या हो जाएगा? YQ यहाँ पर YQ प्लस 1 यहाँ पर ZQ प्लस 1 समझा रहा हो, क्या कर रहा है न? YQ ZQ, ठीक है न? यह आगया अब इसको क्या करो, आप कुछ मत करो simplify करना है आपको तो simplify करने के लिए छोटा सा कम करना है XQ, YQ, ZQ तो आप क्या करो? R1 को चेंज कर लो क्या कर दो? R1 प्लस R2 प्लस R2 तो उससे क्या होगा? आपका determinant कुछ ऐसा नजर आएगा इसमें भी पहली क्या आजाएगा? XQ प्लस YQ प्लस ZQ प्लस 1 XQ प्लस YQ प्लस 1 XQ प्लस YQ प्लस 1 तो यहाँ से बाहर आजागा क्या? बाहर क्मन आजागा XQ प्लस YQ प्लस ZQ प्लस 1 अजर वाँ मन भाहर? सही है न? और अंदर क्या बचेगा? 1, 1, 1 नीचे क्या बचेगा? YQ, YQ प्लस 1 YQ यहाँ पर क्या बचेगा? ZQ, ZQ, ZQ प्लस 1 सही है? अब आपको कुछ नहीं करना अब इसमें खुब से मैनत करनी है C1 को चेंद कर लेना C1-C2 और C2 को चेंद कर देना बाद में फिर C2-C3 पहले C1 में से C2 घटा दो उसके बाद फिर C2 में से C2 घटा देना तो यहाँ पर क्या जाएगा? 0, 0 यहाँ पर क्या जाएगा? –1 यहाँ पर क्या जाएगा? –1 और यहाँ पर क्या बचएगा? 1 1 Y2 और यहाँ पर क्या बचएगा? Z2 प्लस 1 सही है, न? आगे वसमें, ये काम कलोगे na C1 में से से पहले C2 घटा दो फिर घटने के बाद क्या करो कर दो? आप c2 में से c2 घटा देना अब इसके लिए x-pin कर दो आप तो क्या हो जागा माइनस माइनस प्लस प्लस का बन आगया तो कुल मला कि यह से क्या वैल्यू आ पास यहां से अपने पास बाहर कॉन बेटा हुआ है इसके यह तो क्या बचा आपने पास यहां लिखो में फोड़ा है how can अव्वोप्ष में क्या करता इसे पासे अपने को नम्वर ऑप पोजटिव इंही these आपने पोर अनुश्य हैं जही तो क्या हो जाएगा वन प्लस फिर एक वार टू वन वन आ रही मेरी वार संद में तो क्या क्या पॉसिमिल्टीज है वन वन टू फिल ले ले लेना 121 तो सही है नहीं कितने answer आएंगे solution आएंगे से तीन आएंगे तीन सोलिशन ना तो देर आ पॉसीब थी सोलिशन थीक है चलो लोग इसके बाद नेक्स्ट अपन देखते हैं question number fourth क्या कहे रहा है यह two balls are drawn from a bag containing three white four black and three five red balls where balls of same color are also distinct then the number of ways in which two balls of different colors are drawn हो ठीक है तो एक खेल में तीन तो लिख लेके बन पहले ना इतनी है सफेद काली और लाल है ना तीन white है four black है and five red है तो अपने से कह रहा है कि दो पॉल निकाली और वह तो डिफरेंट कलर की हो और जो सेम कलर की वोले हैं वह भी क्या है इन डिफरेंट इन डिस्टिंक क्या लग लगए ना तो अपने से कह रहा है कि बताओ कि पर मेरी किसर बन यह आलग हम कर सकते हैं तो कुछ नहीं है total number of required total number of required which क्या हो जाएगा अपने n एन हो जाएगा अपना number of ways इसा हो सबता है कि एक बॉल रेली, एक बलेक लेली, तो क्या हो जाएगा? 3C1 into 4C1. Plus, दूसरा का सिस्क्ता है? 1 रेली, 1 रेली, 3C1 into 5C1. एक क्या हो सबता है? एक बलेक और एक रेली, 4C1 into 5C1. हो गया? तो कसम खानी, कितना हो गया? 3, 412, 5C1, 15, 5C20. तो कितना आगे है लेवो, 12, 17, 27, 47 अगया, प्रोटाल नुमर उप्वेस कितना आगे, 47 एक है, यह भी जो सकते हैं, दोनो अला अला कलर के होने के है ना, और तो कुछ होगा ने, चलो, next, question number, last, आपका 5, question 5 में देवो क्या करना है, a man firing at a distance, distant target, has 20% chance of hitting the target in one shoot, मतलब कोई भी एक तरगेटर को सूट करने का है ना, एक बार मतलब उसकी chances कितनी है, उसकी probability कितनी है, 0.2, 20% probability है, ना, chance of hitting the target in one shot, है ना, if P be the probability of hitting the target in N attempts, P जो probability है वो N attempts में हिट कर पाए इस target को, मतलब मैंने क्या, पहली वर shoot किया, नहीं हुआ, अगली वर किया हो गया, दो बार में हो गया, अब ऐसी कितने N attempts में दिये, कि तू ले shoot कर ले है, तो क्या होगा, पहले इसमें हिट किया, नहीं हुआ, दूसरा किया, नहीं हुआ, तो इसका मतलब क्या हो गया, तो इसका मतलब क्या हो गया, वो उसकी probability कितनी है, P, अब यह कह रहा है, बताओ, यदि inequality आपको दिरखिये, 20P square minus 13P plus 2 less than equal to 0, तो possible value of P क्या होगी, तो समझो मेरी बात को देहां से, अच्छा question है, क्या करेंगे, सबसे पहली बात, अपने से कह रहा है, कि मानलो, P क्या है probability of hitting the target है in end attempts, तो पहले को मेरी बाताओ, probability P किसके equal होगी, हो सकता है, कि उस shooter ने पहली बार में hit कर दिया हो, तो पहली बार में hit कर जाए, एक बार में hit करने की chances कि कितनी है, 20% यानि कि 1 upon 20,100 कितना हो या, 1 upon 5, सहिए लेकिन ऐसा भी उसकता है, दूसरा case, पहली बार में hit ने किया, दूसरी बार में hit कर गया, तो पहली बार में hit कर गया, सहिए, last case क्या हो सकता है, कि n-1 times सा तो hit ने किया, और last value में shoot कर दिया, must victim से, तो क्या होनेगा, 4 upon 50 power n-1 into 1 upon 5, अब इन समय से 1 upon 5 तो कहमन आ रहा है, तो 1 upon 5 कहमन लेलो, बाकी देखो, अब एक GP, GP तो पहले ही बन रही है, बट थोड़ा easy करने कि लिए है, 4 upon 5 to square, और last न किया जाएगा, 4 upon 50 power n-1, या आगे, तो क्या हो जाएगा, निकाल लो ग्रापट यहाँ पावर 0 है, वहाँ पावर n-1 है, अब आपनों 1-R, तो क्या हो यहाँ से वेल्यू पीकी देखो जाएगा, चेक रहो, पीकी वेल्यू आजएगी, 1 upon 5, 1 minus 4 upon 5 कि पावर n, और नीची क्या होगा, 1 upon 5 अबलो, 1 upon, इसे कर दूंँ में, तो 1 upon 5 यह है, 1 upon 5 यह है, 1 upon 5 यह यहाँ की, 1 minus 4 upon 5 कि पावर n, अब इनेक्पिलिटी का दिर्गी है दिर्गी है अपने को देखो, यह दिर्गी है, इनेक्पिलिटी, 20p square minus 13p, 20p square minus 13p plus 2, less than equal to 0, तो देखो, इसको सुल करना है ना, तो कर लो, 20p square minus 13p less than equal to 0, तो p की वेल्यंज की आएगी है, यहाँ से, कौट क्या जाएगा, 8p minus 1 into 5p minus 2, less than equal to 0 है, तो क्या answer आएगा, छोटे से बढ़ा, तो छोटे से बढ़ा है, छोटे से बढ़ू क्या हो जाएगा, p belongs to, छोटे कौन, छोटे से बढ़ू से में, 1 upon 8, बढ़ू कौन 2 upon 5, सही गोला है, कल भी गोला है, प्याट्टर सही किये ना, यह इना से कमन आएगा, 8 कमन आएगा, 4 तू जाएगा, 4 कमन आएगा, 4p, 4p minus 1, तो 1 upon 4 आएगा, तो 1 upon 4 क्या होता है, अपना, चलो, हटाई देखे हैं, कोई बाद में, 4p minus 1 into क्या हो जाएगा, 5p minus 2, less than equal to 0, तो छोटे से बढ़ा, छोटे से बढ़ा, चोटा क्या होता है, प् 0.4, और 1 upon 4 कितना हुआ, 0.25, है ना, 1 upon 4 से 2 upon 5, तो यह हो जाएगा, अब कुछ नहीं है, p की range आगई है, तो p कितना है था अपना, 1 minus 4 upon 5 ती पावर, n, greater than equal to कितना हो गया, 1 upon 4, और less than equal to कितना है, 2 upon 5, तो देख लो, simple है, सोचना, minus 1 कर तो हो जाएगा, minus 3 upon 4, यहां करो, minus 1 to कितना हो जाएगा, minus 3 upon 5, तो खतम दानी इसकी, क्या हो जाएगा यह, minus 4 upon 5 कि पावर, n हो गया, तो minus 4 upon 5 कि पावर, n है, सोचना हो गया, simple solve कर लोगे इसको बार हम से, कितना हो जाएगा, minus 0.75, और यह कितना है, minus 0.6, तो अब इसकी वैल भीजानी है अपनी को, तो ऐसा करो माइनस से मल्टिप्लाई कर तो पहले तो है ना तो मैनस से मल्टिप्लाई कर तो मैंने क्या जाएगा 0.75 से चोटा और 0.6 से बढ़ा ठीक है ना 4.5 कितना होता है 0.2 0.800 0.8 का पावर एंड तो एंड के लूग कितनी है निकाल लो तो देखो 0.8 अभी तो रॉंग है ना है एंड को तो गलत है तो रखो तो क्या एगा 0.64 आ जाएगा तो 0.6 से ज्यादा है या 0.75 से कम है तो एंड के लिए इतनी होगी तो कर लेगा चाहिए किस तरीके थे ना ठीक है तो यह था आपका किसका मेजर डीटीएस आपके ऑनलाइन फॉर जीडीएस का सॉलुशन नंबर मेजर डीटीएस ठीका सॉलुशन में इसका ठीक है तो आई हो आपको यहां तक समझागे होगी बात अधीन नहीं आई है तो आप उसमें डाउट जो हमारी चलती है अपनी CLC की उसे बेश सकते हैं और पेपने डाउट पूस सकते हैं ठीक है ओके थैंक्यू